तो लास्ट क्लास हम लोगों ने बेसिक्स देखा। मेनली यह है कि करेंसीज किस कंट्री का कौन कौन सी करेंसीज है, कौन सी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, कौन सी वीक है, इन सब चीज़ों की छोटी छोटी बातें हम लोगों ने देखा था मॉनेटरी पॉलिसीज वगैरह। तो अगर मैं क्विक रिवीजन करूँ, हम लोग हमेशा जब भी क्लास में आएंगे तो लास्ट क्लास का थोड़ा सा क्विक रिवीजन करेंगे, then हम लोग आगे बढ़ेंगे। देखा जाए तो वर्ल्ड के strongest currency K W D, Kuwait का दिनार, ठीक है, जिसका अप्रॉक्सीमेटली हम कह सकते हैं टू सेवेंटी के अराउंड आज के डेट पे रेट चल रहा है। उसके बाद की जो हमारे करेंसी है वो G B P, Great Britain pound, जिसका रेट अगर देखा जाए तो रुपीज़ हंड्रेड का अराउंड है। इसका जो फ्रैक्शनल यूनिट है सेंट है, सी को अगर इस तरीके से कट कर दिया जाए तो भी चलेगा। ये सॉरी पेनी बिल्कुल सही है, यानी कि ये जो है हंड्रेड पेनी, इसको किस कोई सिंबल नहीं है पेनी का। उसके बाद की जो करेंसी है फटाफट यूरो, आईएसओ कोड बोलेंगे ई यू आर, जिसके रेट आज के रेट पे अप्रॉक्सीमेटली नाइन्टी के अराउंड है। इसका जो फ्रैक्शनल यूनिट है वो हमारे लिए सेंट है, जो कि हंड्रेड के आसपास, मतलब इस हंड्रेड सेंट में डिवाइडेड है ये। उसके बाद की करेंसी सी एच एफ, ठीक है, सी एच एफ वैसे देखा जाए तो सी एच एफ और यूरो आज के डेट पे पैरेलल है, बट आप देखोगे पास्ट हिस्ट्री को तो यूरो से वीकर और डॉलर से स्ट्रॉन्गर आपको नजर आएगा। उसके बाद की जो करेंसी है वो U S D, U S D आपका कितने का अराउंड एटी, और ये है आपके बीच में एटी फाइव के अराउंड। इसका जो है सी एच एफ के, सी एच एफ का फ्रैक्शनल यूनिट, खैर उसे ज़रूरत नहीं है, नहीं भी याद रखेंगे तो चलेगा, वैसे रैपन है। यू एस डी का जो है वो हमारे लिए जो मेजर है उसके लिए हम याद रख लेंगे, काम चल जाएगा। डॉलर के बाद वैसे दो डॉलर है, ऑस्ट्रेलियन डॉलर, कैनेडियन डॉलर। देखा जाए तो आज के रेट पे कौन सी ऑस्ट्रेलियन डॉलर जो है आपका ऊपर है और कैनेड सॉरी नहीं कैनेडियन डॉलर ही है, सी ए डी ऊपर है, ये कोई बात नहीं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उतना हमें स्ट्रेंथ की जरूरत, दोनों को आप सिमिलर रख लीजिए। सी ए डी और क्या कहते हैं ए यू डी, दोनों अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी के अराउंड है, ऐसे आप जानेंगे तो भी चलेगा, दोनों पैरेलल ही है। उसके बाद की currency Malaysian ringgit M Y R, उसके बाद की currency Chinese yuan C N Y, उसके बाद की currency Indian currency I N R. Strength बस आप थोड़ा सा याद रख लीजिए, बस काफ़ी है। उसके बाद हमारा जापानीज येन और फिर लास्ट में जो है Nepalese rupees N P R, ठीक है। बाकी अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी के अराउंड, मलेशियन रिंगिट फिफ्टीन के around, C N Y rupees ten के अराउंड, I N R तो आपका वन के हो ही गया, ये पॉइंट सिक्स फोर के अराउंड और ये पॉइंट सिक्स टू फाइव, ठीक है, इतना है, इतना काफ़ी है हमारे लिए। इसमें से आपको फ्रैक्शनल यूनिट किसी की जानने की ज़रूरत नहीं है, रुपी का हमारे पैसा है ही, बाकी हो गया। हाँ, इसका जो है किसी की ज़रूरत नहीं, इसका भी सेन है, उसका भी सेन है, कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद कुछ सेंट्रल बैंक वगैरह देखा, फिर हमने मॉनेटरी पॉलिसी से ये देखा कि हमारा जो इन्फ्लेशन है, इन्फ्लेशन जब ज़्यादा होता है तो जो सेंट्रल बैंक होते हैं इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की कोशिश करता है। इंटरेस्ट रेट बढ़ने से क्या होता है, लिक्विडिटी मार्केट में कम हो जाता है क्योंकि बैंकिंग सेक्टर में पैसे ज़्यादा आ जाते हैं। लिक्विडिटी कम होने की वजह से लोगों की परचेजिंग पावर यानी कि जो स्पेंड करने की जो क्षमता है वो कम हो जाता है। तो लोग अगर डिमांड अगर डिफर करेंगे तो ऑटोमेटिकली सामान सस्ता हो जाएगा, तो जो आ, क्या कहते हैं इन्फ्लेशन कम हो जाएगा। लेकिन जैसे ही इन्फ्लेशन बढ़ाने के लिए इंटरेस्ट रेट बढ़ाते हैं तो लिक्विडिटी कम होने की वजह से जीडीपी भी रिड्यूस हो जाता है। तो ये दोनों को बैलेंस करना हमेशा जो गवर्नमेंट होते हैं मॉनेटरी पॉलिसी में बार बार मॉनिटर करके इसी चीज़ों को कंट्रोल करने की कोशिश करता है। अब जब हम इन्फ्लेशन की बात कर रहे थे तो इन्फ्लेशन से जो हमारा वो लिंकेज है, क्या कहते हैं करेंसी की जो फ्लक्चुएशन लिंकेज है, हम सिंपली ये कह सकते हैं अगर इन्फ्लेशन ज़्यादा होगा तो करेंसी ज़्यादा छापने पड़ जाते हैं, करेंसी ज़्यादा पब्लिश करने पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से करेंसी आपका डेप्रिसिएट होता है और वो आपको दिखेगा भी। अगर मान लीजिए इंडिया में, चलो तो परचेजिंग पावर पैरिटी में हम बताएंगे भी आपको, फिर हमने एक्सचेंज, अगर इन्फ्लेशन लो होगा तो वो करेंसी जो होगा वो एप्रिसिएट हो जाता है दूसरे के कंपैरिजन में, ओके। फिर उसके बाद हम लोगों ने देखा कि एक्सचेंज रेट कैसे डिसाइड होता है, तो हमने बोला दो करेंसी की क्वांटिटी की जो रिलेशनशिप है वो एक्सचेंज रेट है और ये डिसाइड होता है परचेजिंग पावर से। एक सामान का प्राइस जो होते हैं किसी भी कंट्री में चले जाओ आपको इक्वल दिखेंगे इक्विवेलेंट टर्म में, लेकिन उसमें से हमने हटाया क्या है ट्रांजैक्शन कॉस्ट और ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, ये दोनों हटा दिया जाए तो आपका इक्वल हो जाता है, ये आपका एक्सचेंज रेट। और एक्सचेंज रेट में देखा जाए तो स्ट्रॉन्गर करेंसी जो है पर यूनिट के टर्म में आपको कोट किया जाएगा, जिसको हम लोग बेस करेंसी भी बोलेंगे। याद रखेंगे जब भी एक्सचेंज रेट लिखा जाएगा तो मान लीजिए हमने लिखा यहाँ पे pound one equal to rupee hundred. एक और भी डाउट रहता है हमेशा बच्चों को कि सर हम करेंसी ने स्टार्टिंग में लिखना भूल जाते तो क्या हम इसके बाद लिख सकते हैं, जैसे हंड्रेड लिख के क्या हम यहाँ पे रुपी लिख सकते? थोड़ा सा बढ़िया नहीं दिखता है वैसे, कोई मुझे नहीं लगता है कि इससे आपको मार्क्स कट हो जाएगा, याद रखिए। बट आप अगर अभी से ही आदत डालोगे तो मुझे नहीं लगता कोई परेशानी आएगा। स्टार्टिंग में मेरे साथ भी होता था, जब मैं पढ़ रहे थे तो हमेशा हंड्रेड पहले लिख लेते थे, बाद में अब याद आते थे तो रुपीज़ लिखते थे। और ये डाउट जो होते हैं ना हमेशा बच्चों का रहता है कि सर स्टार्टिंग में याद नहीं रहता है, वो अभी से प्रैक्टिस करोगे तो हो जाएगा। जैसे आज के रेट पे मेरे से होता ही नहीं, हमेशा पहले करेंसी का सिंबल लिखते देन उसके बाद क्वान्टिटी लिखते। इसको हम लोग बेस करेंसी बोलते हैं। और ये जो प्राइस है ना ये पाउंड की है, याद रखिएगा। ये जो रेट मैंने लिखा है ये पाउंड का प्राइस है, पाउंड का प्राइस है, तो हम इसको बोलते हैं प्राइस करेंसी, इसको बोलेंगे बेस करेंसी, या पर यूनिट कौन सी करेंसीज है, है ना। तो इंडिया में जो कोट किया जाएगा पाउंड, डॉलर जितने भी है या चाहे आपका यूरो, ये सारे वन यूनिट में कोट होंगे। और जो वीकर करेंसी होते हैं ना उसको हंड्रेड यूनिट में कोट किया जाता है। जैसे एन वीकर करेंसी है तो एन हंड्रेड का समथिंग आपका रुपी बन जाता है। इस तरीके से रेट कोट किया जाएगा। बस इतना ही देखा था। फिर अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। एक्सचेंज रेट परचेजिंग पावर से डिसाइड होते हैं। इसके बाद हम लोग अब नया कॉन्सेप्ट देख रहे हैं, एप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन की बात करते हैं, ठीक है। आइए अब बात करते हैं हम लोग अगला कॉन्सेप्ट। चाहो तो आप रफली लिख सकते हैं आप लोग एप्रिसिएशन एंड Depreciation of a currency. आप लोगों के जो प्रिंट आउट है Hand Written Notes की, वो आपका ब्लैक एंड वाइट में है, तो टॉपिक वगैरह को चाहो तो आप हाईलाइट कर सकते हो, आप खुद से कलर बना सकते हो, क्योंकि ताकि पढ़ते हुए टाइम क्या होगा, आपको एकदम से हाईलाइट हो जाएगी कि क्या चीज़ हमारे सामने है, क्योंकि उससे क्या होता है एग्जामिनेशन टाइम में बहुत टाइम सेव होता है। याद रखिए स्टार्टिंग में अगर अच्छे से आपने रजिस्टर बनाया हुआ है तो एग्जामिनेशन टाइम में जो चीज़ जब ढूंढना चाहोगे इमीडिएट से आपके सामने आ जाती है, उससे टाइम बहुत सेव होता है। ओके, तो आप लोग कोशिश करेंगे कि जहाँ जहाँ हेडिंग है उसको आप हाईलाइट कर लेंगे तो चलेगा। लाइव वाले सब ज़्यादा शांत रहेंगे तो काम नहीं चलेगा। आप लोगों के पास Hand Written Notes नहीं पहुंचा होगा, एक दो दिन में पहुंच जाएगा, तब तक आप यहां से काम चला लेंगे जो आप लोग अभी देख रहे हो, क्योंकि कुरियर करने में डिले हुआ था और डिले मेरे पार्ट पे ही था, इन लोगों के पार्ट पे नहीं था, क्योंकि मैं फाइनल करके देता तब ये लोग कुरियर करते। मेनली बुक्स तो रेडी थे, सिर्फ Hand Written Notes की वजह से लेट हो गया था आप लोगों का कुरियर जाना। चलिए वापस आते हैं। एप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है, फटाफट बोलेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। एप्रिसिएशन क्या होता है बताइए जल्दी से। वैल्यू में इंक्रीज होना, ये बड़ी दिक्कत है, वैल्यू और स्ट्रेंथ जो होती है ना, जस्ट अ मिनट। एप्रिसिएशन की बात करें, महंगा होना बोले, एप्रिसिएट कर रहा है कोई चीज़ मतलब वो महंगा हो रहा है, डेप्रिसिएट करना मतलब सस्ता होना। ओके, ये इतना आसान सा टॉपिक है, लेकिन सबसे ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं स्टूडेंट इस पार्ट पे आके। मुझे नहीं पता क्यों ऐसे कंफ्यूज रहते हैं या कुछ क्यों, मुझे नहीं मालूम। यहाँ होता क्या है कि दोनों तरफ करेंसी होने की वजह से स्टूडेंट इसी में कंफ्यूज रहते हैं कि किसकी क्वांटिटी बढ़ाना है, किसकी क्वांटिटी घटाना है, इसी के दलदल में फंसे रहते हैं और इतनी छोटी सी चीज़, इतना आसान सी चीज़ों को भी डिफ़िकल्ट बना लेते हैं। और आपको समझ बता दूं, अगर एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन में भी अगर आपने कंफ्यूजन और मिस्टेक कर लिए तो आपको मार्क्स आएगा जीरो। इसका रीज़न ये है क्योंकि बड़े से क्वेश्चन के अंदर इत्तू सा पार्ट होगा ये, और स्टार्टिंग में अगर मिस्टेक कर लिया तो चेन में आपके सारे के सारे मिस्टेक्स कंटिन्यू होते रहेंगे और लास्ट में जाके स्टेप मार्किंग जो होते हो मैं आपको दिखाऊंगा। स्टेप मार्किंग का मतलब ये नहीं कि फार्मूला सही लिख दिया तो मार्क्स मिल जाएगा। आपको क्या करना है, मान लीजिए एक क्वेश्चन के अंदर पांच कैलकुलेशंस इन्वॉल्व है, मान लीजिए उसमें उनको लगता है पांच कैलकुलेशंस इन्वॉल्व है। पहला कैलकुलेशन के जो लिंक है सेकंड कैलकुलेशन में बनता है, सेकंड कैलकुलेशन का लिंक थर्ड में बन गया। मान लीजिए पहला ही कैलकुलेशन अगर मिस्टेक हो गया आपका, उसको फॉर्मूला से मतलब नहीं, इंस्टीट्यूट को फॉर्मूला लिखो ना लिखो, रिजल्ट जो है ना पहला पार्ट का, पहला पार्ट का जो उसने देखा उसका रिजल्ट सही होना चाहिए, उसका वैल्यू सही आ गया तो मार्क्स मिल जाएगा, अदरवाइज मार्क्स नहीं मिलेगा। आगे जब क्वेश्चन पे हम पहुंचेंगे तो आपको मैं दिखा दूंगा किस तरीके से मार्किंग करता है, स्टेप मार्किंग का क्या मतलब होता है।
इसका मतलब ये हो गया कि स्टार्टिंग में ही एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन गलत कर लिया तो चेन में सारे कैलकुलेशन गलत जाएगा और लास्ट में मिलेगा जीरो। और आप देखोगे क्या कि मजे की बात ये होता है कि स्टूडेंट को सब कुछ आ रहा होता है, सब कुछ सही किया होता है, एक कैलकुलेशन मिस्टेक यहाँ पे कर लेने की वजह से सारे के सारे मार्क्स हो जाता है जीरो। और बच्चे कहते हैं सर इतना तो बेदर्दी नहीं होना चाहिए इंस्टीट्यूट को, है ही ऐसा ही, क्या कर सकते हो सर, कुछ तो देना चाहिए। वो नहीं कहते, वो कहते हैं हमारे को कुछ से मतलब नहीं है, आपका अगर फाइनल रिजल्ट हर एक स्टेप का अगर सही है तो मार्क्स मिलेंगे, अदरवाइज नहीं मिलेंगे, बस सिंपल। चलिए वापस आइए। अप्रिसिएट करने का मतलब है कोई चीज़ क्या होना, महंगा होना, ठीक है। अगर कॉस्टलियर हो जाए तो महंगा हो गया तो हम कह सकते हैं अप्रिसिएट हुआ। अब चलो एक काम करते हैं, वैसे कॉमोडिटी का महंगा होना बहुत जल्दी समझ आ जाता है। हम कहते हैं एप्पल महंगा हो रहा है तो ठीक है जी, मान लीजिए एक के जी एप्पल, एक के जी एप्पल अगर हंड्रेड रुपीज़ का मिल रहा है, ठीक है, वन के जी एप्पल हंड्रेड रुपीज़ का मिल रहा है, अगर यही वन के जी एप्पल अगर हंड्रेड टेन का हो जाए तो हम क्या बोलते हैं, महंगा हुआ। क्या क्या याद रखिएगा, फॉरेन एक्सचेंज के अंदर करेंसी आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज यही बेसिक छोटी सी बात से आपको ये बड़ा डिफिकल्ट बन जाएगा पूरे चैप्टर आपका। आप हमेशा याद रखिएगा करेंसी को हमेशा आइडेंटिफाई करो। मैंने बोला है महंगा हुआ है, बच्चे यहाँ कंफ्यूज रहते हैं क्या महंगा हुआ है, बताओ क्या महंगा हुआ है, रूपी। ध्यान से सुनो, क्या महंगा हुआ है, एप्पल महंगा हुआ है, ना कि रूपी महंगा हुआ है। कुछ लोग बोलते हैं रूपी सस्ता हुआ है, अरे रूपी सस्ता हुआ है दिख रहा है हमें, क्यों दिख रहा है, क्योंकि देखो क्वांटिटी बढ़ा है। मान लीजिए अभी हम एक काम करते हैं, कोई सामान हम खरीदने जाते हैं, हम उस सामान के लिए कहते हैं कि चलो कैसे करें कैसे करें, मान लीजिए कोई करेंसी है, ठीक है, ये रहा मेरे सामने कुछ करेंसीज आ गए, ठीक है जी, मान लीजिए ये करेंसी है, अभी आपके सामान एक हम खरीदने जा रहे हैं, ठीक है, अभी हम दे रहे हैं, मान लीजिए इसमें से कुछ हम कागज़ के टुकड़े, ये हंड्रेड है मेरे पास, मान लो अभी ये कितना है, हंड्रेड है, ठीक है, हंड्रेड कागज़ के टुकड़े मैंने दिया किसी को एक सामान खरीदने के लिए। थोड़ा देर के बाद जाते हैं इसी सेम सामान को खरीदने के लिए, इसमें कुछ क्वांटिटी ऐड करना पड़ रहा है मुझे, इसका मतलब एक का वैल्यू क्या हुआ है, डिक्रीज हुआ है। अगर किसी की क्वांटिटी बढ़ाना पड़ रहा है मतलब इसकी वर्थ कम हुई है, मतलब ये वैल्यू डिक्रीज हुई है, डेप्रिसिएट किया है, तभी इसकी क्वांटिटी बढ़ाना पड़ रहा है। हमें विजिबल तो है, क्या विजिबल है कि यहाँ पे रूपी की क्वांटिटी बढ़ रही है, इसका मतलब ये जो रूपी वाले जो कागज के टुकड़े हैं ना, इसकी वर्थ घटा है, तभी तो क्वांटिटी बढ़ाना पड़ा है, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं रूपी डेप्रिसिएट किया है, लेकिन मैं आपसे पूछूं कि रूपी कितना से डेप्रिसिएट किया है, आप नहीं बता पाओगे। पहले ये बात समझो, बहुत छोटा सा बात है, लेकिन ये दिमाग में घुस जाने में बहुत टाइम लग जाता है। मैंने क्या बोला, एप्पल, चलो एक काम करते हैं, एप्पल को हमने इस तरीके से डिनोट कर दिया, कोई दिक्कत किसी को?
दिक्कत हो जाएगी। एप्पल को हमने इस तरीके से डिनोट कर दिया, ठीक है। इसको लिखने में भी कुछ लोग को दिक्कत होता है, बाद में जाके यूरो एंड पाउंड दोनों एक जैसे लिखने लग जाते हैं, इसको ऐसे घुमाने की जगह ऐसे करने लग जाते हैं और फिर वो बन जाते हैं वो यूरो, ठीक है। वो नहीं करना है, याद रखिएगा। मैंने बहुत बार जब पहले आंसर शीट सब रजिस्टर सब चेक करते थे क्लास में, तो मुझे दिखता था वो पाउंड लिख रहा है, यूरो लिख रहा है, पता ही नहीं चल रहा है। तो अगर ऐसा दिक्कत है, क्योंकि आप देखो हैंड राइटिंग तो यहाँ पे आके आप सुधार नहीं सकते, जो है उसी में थोड़ा सा क्लियर करके विजिबल बनाना है कि सामने वाले को समझ आ जाए, ठीक है। अदरवाइज आप देखोगे, जब आप देखोगे तो आपको समझ आएगा कि हैंड राइटिंग से तो मार्क्स पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप लोगों ने देखा है 95 मार्क्स वाले का सर्टिफाइड कॉपी हमने डाला है कभी? नहीं देखा होगा, उतना तो टाइम कहाँ होता है यूट्यूब पे, बाकी चीज़ देखने का बहुत टाइम होता है, ये काम की चीज़ें देखने का। ये सर्टिफाइड कॉपी तो दूसरा वाले है 95 मार्क्स वाले का, इसमें दिखेगा क्या होगा कहीं तो, इसमें नहीं होगा, भी नहीं होगा। चलो ज़रूरत पड़ेंगे तो उस टाइम पे आ जाएंगे, और मेरे सिस्टम पे तो होगा, बट सिस्टम आपका प्रोजेक्शन पे नहीं है ना, दिक्कत है। तो उस पर देखोगे तो आप हैरान हो जाओगे, 95 मार्क्स वाले के आपके जो हैंडराइटिंग देखोगे एक एक वर्ड नहीं पढ़ पाओगे, 95 मार्क्स आए हुए। इसीलिए मैं कहता हूँ कि हैंडराइटिंग से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इंस्टीट्यूट ने एक बार नोटिफिकेशन भी निकाला था, आप लोगों ने पढ़ा था या नहीं पढ़ा था? कुछ लोग कहते थे कि हैंडराइटिंग से भी मार्क्स डिडक्ट होती है, तो इंस्टीट्यूट ने नोटिफिकेशन दिया था कि हम कभी हैंडराइटिंग पे ध्यान देते ही नहीं है, क्योंकि एक लेवल पे जाने के बाद सब कुछ आप क्या करते हो, सिस्टम पे करते हो, आपको हैंडराइटिंग पे ध्यान क्या देता है। और सिग्नेचर की बात है तो सिग्नेचर तो कैसे भी चलता है, है ना। तो इसीलिए आप ये सब चीज़ हैंड राइटिंग तो नहीं सुधार सकते, लेकिन हाँ एटलीस्ट जब पाउंड की लिखते हो ना तो आपको दिक्कत होती है तो इस तरीके से कर्व करो, एल तो लिख ही सकते हो ना, थोड़ा टेढ़ा करके एल लिख लो, हो गया। ऐसे लिखने लग जाओगे तो अपने आप हो जाएगा, ठीक है। एल जो लिखने तो आता ही है, थोड़ा सा तिरछा करके एल लिखो, ऊपर कर्व करना है और बस हो गया, काम खत्म। नीचे कर्व करने की जरूरत ही नहीं, नहीं भी करोगे तो चलेगा, समझ में आ जाएगा, लेकिन एटलीस्ट यूरो को और, और पाउंड को मिक्स मत करना है आप लोग। चलो वापस आते हैं, पाउंड हमने बोला हंड्रेड, और मैं कहते हो कि कुछ दिन के बाद पाउंड हो जाता है हमारा हंड्रेड टेन। क्या महंगा हुआ? एप्पल महंगा हुआ, दिस इज द एप्पल. एक के जी एप्पल हंड्रेड का, एक के जी एप्पल हंड्रेड टेन का, मतलब यहाँ पे एप्पल महंगा हो रहा है। और यहाँ बोलना भी आसान है, एप्पल महंगा हो रहा है कितने रुपी से? एप्पल महंगा तो हो रहा है कितने रुपी से? टेन रुपी से। देखो एक चीज याद रखिएगा, कोई भी चीज अगर आपका महंगा होगा ना तो वो अपने प्राइस में महंगा होगा, ये चीज याद रखिएगा, प्राइस में महंगा होता है। एप्पल कभी अपने एप्पल की क्वांटिटी में महंगा सस्ता नहीं होता है। यही अभी मैंने थोड़ा देर पहले बोला था कि ये आप नहीं बता पाओगे कि रूपी कितना से सस्ता हो रहा है। रूपी डेप्रिसिएट कर रहा है, इसमें कोई डाउट है? क्योंकि रूपी की क्वांटिटी बढ़ी है। अगर रूपी की क्वांटिटी बढ़ी है तो रूपी डिस्काउंट पे गया है, कितने डिस्काउंट पे गया है, कितना सस्ता हुआ है, मैं अगर ये पूछूं और आप बोलो कि दस रुपये सस्ता हुआ है, तो एक बार सोच के देखना, रूपी सस्ता हुआ है दस रूपी से, मतलब एप्पल सस्ता हुआ है दस एप्पल से। कैसे लग रहा है सुनने में?
कितना बेसिक चीज़ है। और उसके बावजूद मैं बताऊं मोर देन 50% स्टूडेंट यहाँ कंफ्यूज रहते हैं। मैं पास्ट हिस्ट्री के बेसिस पे बोल रहा हूँ, पास्ट हिस्ट्री के बेसिस पे अभी भी जो, जो, जो रिकॉर्डेड लेक्चर लेते हैं उसके क्वेरी जब आता है उसके बेसिस पे मैं बोल रहा हूँ कि सर यहीं पे कंफ्यूज हो जाते हैं, कौन सस्ता हो रहा है कौन महंगा। और मैं कहता हूँ अरे बहुत सिंपल से तरीके से समझो ना, आपको इस करेंसी के लिए सोचना ही नहीं है, क्योंकि ये प्राइस है ही नहीं ना। प्राइस किसका है? रुपी का प्राइस नहीं है ये, ये प्राइस किसका है? एप्पल का प्राइस है। तो एप्पल को महंगा सस्ता करो ना, कितना आसान है बताओ। आ, इतना ध्यान नहीं रख पाते हैं तो मुश्किल आपका बढ़ जाता है। मैं कहता हूं अगर यही चीज करेंसी ना हो कि एप्पल होता तो कभी भी रुपी पे ध्यान जाता क्या आपका? आपका ध्यान किस पे रहता? एप्पल पे। तो अभी भी एप्पल पे ध्यान रखो ना, एप्पल कौन है जिसके साथ पर यूनिट अटैच है, जो बेस करेंसी है। बेस करेंसी हमारे लिए कौन है? जो वन है, पाउंड करेंसी है, उस पर ध्यान रखो ना आप। पाउंड महंगा हो रहा है टेन रुपी से, ये हमें दिख रहा है। मैं पूछूं कि रूपी सस्ता हो रहा है कितने से बताओ, तो नहीं बता सकते, क्योंकि रूपी की प्राइस रूपी नहीं हो सकता है। बात समझ में आ गई? यही चीज हमने यहां पे लिखा होगा, ध्यान से देखिए। करेंसी अप्रिसिएट करता है जब price of that currency increases. जब प्राइस बढ़ता है तो वो करेंसी अप्रिसिएट करता है। और प्राइस जो होते हैं ना, हमेशा ये करेंसी होता है, ये, ये बढ़ना मतलब ये अप्रिसिएट करना। ये चीज जितना जल्दी दिमाग में सेट करेंगे उतना आसान हो जाएगा। मैं बोल तो रहा हूँ बहुत आसान है, इसको बस एक सिस्टमेटिक वे में आपको समझने की कोशिश करना है। देखो फ्यूचर के रेट क्या हो जाता है, रेट आफ्टर वन ईयर, एक साल के बाद अगर एक केजी एप्पल अगर रुपी एटी का हो जाता है, मतलब कितने से महंगा हो गया बताइए? फाइव रुपी से। फाइव रुपी से क्या महंगा हुआ? डॉलर। तो यही मैंने बोला है कि देखिए डॉलर एप्रिसिएट कर रहा है पांच रुपये से। अब यहां देखिए कुछ लोग हमेशा उल्टा सोचने की आदत है, उनको सीधा सीधा सोचने ही नहीं आता। हाँ जी पूछिए, कुछ पूछ रहे थे? ओके नहीं। Similarly we can say rupee currency depreciate, depreciate तो हो रहा है, ये इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि क्वांटिटी इसकी बढ़ी है तो डिप्रेसिएट तो हुई है, but we can't quantify depreciation amount unless we convert above rate in terms of rupee one. जब तक मैं इसको एप्पल ना बना दूं, एप्पल का मतलब समझ जाइए जिसके साथ वन अटैच है, जो बेस करेंसी है, जो पर यूनिट के टर्म में, पर यूनिट मतलब जिसके साथ वन है। तो मैं कह रहा हूं कि जब तक पर, अ, रुपीज वन ना हो जाए तब तक आप इसको क्वांटिफाई नहीं कर पाओगे। क्योंकि आप जैसे सोचिए अगर हम जाते हैं यूएस में, यूएस में किसको कोट किया जाएगा? रुपी। पहले ही बोला था कल ही, यूएस में डॉलर जो होगा ना प्राइस होगा। यूएस में जैसे इंडिया में हर चीज़ों में प्राइस क्या होता है रुपी, वैसे यूएस में जाओगे तो सारे के सारे प्राइस जो होंगे ना वो आपको डॉलर करेंसी, यहाँ प्राइस करेंसी बनेगी। तो जब आप मुझे बताइए कोई बोलता है रुपी कितना से सस्ता हुआ महंगा हुआ, तो मैं रुपी का पहले प्राइस बताओ, और रुपी का प्राइस का मतलब क्या हो गया, रुपी हमारा होना चाहिए पर यूनिट के टर्म में। तो इस टर्म में अगर निकालना है तो चलो एक काम करते हैं, थोड़ा देर के लिए अगर निकाल के देखते हैं, ठीक है, रफली कर रहे हैं, आप लोग रजिस्टर पे नहीं लिखेंगे, ओके, आप लोग रफली अगर लिखना चाहते हो तो उस पर तो लिख सकते हो। आइएगा यहाँ, मैं कह रहा हूँ कि हमने ये कितना रेट हो गया बताइए, वो वन रुपी का, अगर मैं रुपी वन का रेट ले लूँ तो बताएंगे कोई डॉलर के टर्म में कितना आया, One divided by seventy five, ये आ रहा होगा मेरे हिसाब से zero point zero one three three, सही है। अगला हम देखते हैं कि ये, ये याद रखना आज हो रहा है, ये, ये आज चल रहा है इसे स्पॉट रेट, स्पॉट मतलब आज के रेट पे, तो ये हमारा आज का रेट है। आज एप्पल इतने का चल रहा है फिलहाल हमारे लिए एप्पल दिस वन, ओके। अब आगे बढ़े, अब मुझे बताइए यहाँ पे आ जाता है रूपी वन, ये हो गया डॉलर समथिंग, बताइए कितना हो गया, eighty divided by sorry one divided by eighty, ये बन रहा होगा आपका zero point zero one two five. अब ध्यान से देखिए, यहाँ दिख रहा होगा, क्लियरली दिख रहा है कि ये प्राइस जो है, प्राइस है ये किसका, एप्पल का। जो एप्पल अभी डॉलर इतने का चल रहा था वो एप्पल डॉलर इतने का हो रहा है। देखो सस्ता होते हुए दिख रहा है, पॉइंट जीरो वन थ्री से पॉइंट जीरो वन टू पे जा रहा है, पॉइंट जीरो वन थ्री से पॉइंट जीरो वन टू पे जा रहा है, मतलब इसका प्राइस क्या हो रहा है, कम हो रहा है। प्राइस किसका कम हो रहा है, एप्पल का। एप्पल कौन है यहाँ पे, रूपी। तो रूपी यहाँ सस्ता हो रहा है। और याद रखना जब भी कभी मैं बोलूंगा कि रूपी सस्ता हो रहा है ना, तो रूपी का प्राइस कम होगा, और रूपी का प्राइस कभी रूपी नहीं हो सकता है। इसका प्राइस क्या होगा बताइए, डॉलर। तो मैं अगर ये पूछूं कि बताओ रूपी कितना से सस्ता हो रहा है, तो क्या बोलोगे, point zero one three three minus point zero one two five, ये देखा जाए तो पॉइंट जीरो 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 एट। तो हम ये कह सकते हैं कि रूपी सस्ता हो रहा है कितने डॉलर से, पॉइंट जीरो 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 एट से, यानी कि ट्रिपल जीरो एट के टर्म्स में यहाँ पे रूपी सस्ता हो रहा है। तो आप मुझे बताइए, रूपी सस्ता है बोलना ये आसान था या डॉलर महंगा है बोलना ये आसान था? डॉलर महंगा है ये आसान था। और इतना ही नहीं, देखो ना इसमें प्रॉब्लम कहाँ से शुरू होती है। जो डॉलर जितना से, यानी कि जो एप्पल जितना से आपका महंगा हो रहा था ना, और जो रूपी जितना से सस्ता हो रहा था वो सेम नहीं है। मतलब क्या हुआ, ध्यान से देखिए, सुनिए यहाँ से मैं कह रहा हूं कि ये कोई प्राइस है, थोड़ा देर के लिए एप्पल है, जो एप्पल अभी सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर केजी का था वो होने वाला है एटी रुपीज़ पर केजी। मैं परसेंटेज टर्म में आपसे पूछता हूं कि बताइए एप्पल कितने से महंगा हुआ। आप क्या बोलोगे बताइए कि सर पाँच रुपये से महंगा हो रहा है, ठीक है पाँच रुपये, परसेंटेज में कन्वर्ट कर दो मुझे, five divided by five divided by seventy five, seventy five multiply by one hundred, कितना परसेंट हो रहा है, six point six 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 जा रहा है। याद रखना इसमें राउंडिंग ऑफ की भी हम डिफरेंसेस की नहीं हम कंसीडर कर रहे हैं, हम ये बोल रहे हैं कि अच्छा चलो ठीक है, कहाँ थे हम लोग, हाँ जी, ये कह रहे हैं कि अच्छा चलो ठीक है, ये हमारा six point six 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 इतने परसेंट से क्या हो रहा है यहाँ पे, महंगा हो रहा है। अभी आपने बोला था कि रुपी क्या हो रहा है यहाँ पे, सस्ता हो रहा है, ठीक है। मैं पूछूं कितने से सस्ता हो रहा है, तो आपको तो कितना सस्ता हुआ है वो तो दिख रहा है ना यहाँ पे, हमें दिख रहा है ना मैं। अच्छा बताइए कितने से सस्ता हो रहा था, ये भी मैं लिख लेता हूँ एक बार। वो हमने लिखा था point zero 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 eight से सस्ता हो रहा है। हम इसको परसेंटेज टर्म में बोले कि कितना सस्ता हो रहा है, तो हम ये बोलेंगे point triple zero eight divided by, क्या डिवाइड करूं, पॉइंट जीरो वन थ्री थ्री ना, divided by point zero one three three multiply by one hundred, ये देखो six point zero one percent आ रहा है। यानी कि एक करेंसी जितना महंगा हो रहा है दूसरा करेंसी उतना सस्ता नहीं हो रहा है। इसका तो बहुत सिंपल सा लॉजिक है, बहुत सिंपल लॉजिक है। क्या बताइए कि कोई भी चीज़ जब सस्ता होता है ना, सस्ता जब होता है तो ऊपर वाले बेस से सस्ता होता है, सस्ता होता है, और जब कोई चीज़ महंगा होता है तो नीचे के प्राइस से ऊपर जाता है। जब हम कोई चीज़ों को महंगा वाले परसेंटेज निकालते हैं ना, कहते हैं महंगा हो रहा है तो महंगा का जब परसेंटेज निकालते हैं तो बेस में डालते हैं क्या हम लोग? नीचे वाले प्राइस, छोटा प्राइस जब महंगा हो रहा होता है तो। जब कोई चीज़ सस्ता हो रहा होता है तो ऊपर से सस्ता होता है, तो जब उसका परसेंटेज डेप्रेशन निकालते हैं तो उसके ऊपर यानी कि जो परसेंटेज निकालते हैं वो हायर वैल्यू को बेस में डालते हैं, बड़े वाले प्राइस को। तो जब आपका बेस परसेंटेज निकालने का बेस बदल जाएगा तो क्या परसेंटेज जो चेंज है वो आपका चेंज होगा नहीं होगा? वह होना ही है, कंफर्म है। तो जैसे आप ऐसे भी निकाल सकते हो, तो सीधा देखो आप 75 और 80 के बीच में कितने का गैप है? चलो इस पर हम आगे तो डिस्कशन करेंगे, ठीक है, कैलकुलेशन करने वाले काम हम आगे कर लेंगे क्योंकि इस पर हमें अच्छा खासा टाइम और लगेगा जब हम परसेंटेज निकाल रहे होंगे तब। बस मैंने अभी माइंड में ये डाल दिया कि एक करेंसी जितना परसेंट महंगा होता है यानी कि अप्रिसिएट करता है, दूसरा करेंसी उतना ही परसेंट डिप्रिसिएट नहीं करता। ये दूसरी बात है कि अप्रॉक्सीमेटली सेम होता है। ये सिक्स पॉइंट समथिंग परसेंट है, वो सिक्स पॉइंट जीरो वन परसेंट था, ये सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स है, सिक्स पॉइंट जीरो वन है, है ना। चलिए तो वापस आते हैं, यानी कि इतना माइंड में सेट कर लेना, एक करेंसी जब महंगा हो रहा होता है दूसरा करेंसी सस्ता होना कंफर्म है, लेकिन जितना परसेंट से वो महंगा होता है उतना परसेंट से दूसरा सस्ता नहीं होता है। और हमेशा ये ज़्यादा आसान है उस करेंसी के लिए सोचना जो आपका बेस करेंसी है। Base currency is that currency which is attach to one, यानी कि which is quoted in per unit term. तो पर यूनिट वाले करेंसी महंगा सस्ता होना ये बहुत आसान है बोलना, तो हम हमेशा बोलेंगे डॉलर यहाँ पे महंगा हो रहा है, ये मत बोलो कि यहाँ पे रुपी जो है वो सस्ता हो रहा है क्योंकि रुपी की क्वांटिटी बढ़ रहा है, क्योंकि उसकी क्वांटिफाई करना दिक्कत हो जाएगा, उसका परसेंटेज निकालना भी दिक्कत हो जाएगा। चलिए डिप्रेशन भी की हम बात करते हैं। जब करेंसी कोई जिसका प्राइस घट जाए तो हम उसको बोलते हैं डिप्रिसिएट कर रहा है, depreciation of a currency. A currency depreciates when price of that currency decreases. अब प्राइस कैसे घट रहा है? बहुत आसान, ये देखो 75 से अगर 72 पे चल गया तो हमें दिख रहा है कि घट रहा है। ये देखो क्वांटिटी घट रहा है इसको, लेकिन इसके लिए मत सोचना, इसके लिए मत सोचना क्योंकि सस्ता क्या हो रहा है, ये सस्ता ये हो रहा है। हमेशा एक के जी एप्पल 75 का चल रहा था, एक के जी एप्पल 72 का हो रहा है, तो एप्पल यहाँ पे सस्ता हो रहा है तीन रुपये से, थ्री रुपी से एप्पल सस्ता हो रहा है। तो यही बोल रहे हैं कि डेप्रिसिएट कर रहा है थ्री रुपी से। ये मत बोलना कि रुपी हमारा एप्रिसिएट कर रहा है, क्योंकि इसको क्वांटिफाई करना आपके लिए डिफिकल्ट है। ठीक है, क्वांटिफाई तो कर सकते हो लेकिन क्वांटिफाई कैसे करोगे, जब पर यूनिट के टर्म में लेके जाओगे तब आपका आएगा। कंक्लूजन हमने ये किया है, when a currency appreciates price of that currency increases. क्या बोला मैंने, ध्यान से सुनिएगा। जब करेंसी अप्रिसिएट करता है तो प्राइस बढ़ता है, और प्राइस कौन सी होता है बताइए, quantity of other currency increases. Other currency हम इसको बोलते हैं, याद रखिएगा। ये है अदर करेंसी, ये है हमारा बेस करेंसी, या इसको हम लोग प्राइस करेंसी भी बोल सकते हैं। चलो एक काम कर लो, इस अदर करेंसी को कहाँ गए, यहाँ गया, ये अदर करेंसी जो हमने लिखा है ना, अदर करेंसी को आप ऐसे भी लिख सकते हो, ये है हमारा प्राइस करेंसी। अदर करेंसी को ऐसे एरो लगा के लिख लो, ये है हमारा प्राइस करेंसी, जिसमें प्राइस लिखा गया है वो है हमारा प्राइस करेंसी, ठीक है। तो प्राइस करेंसी की क्वांटिटी बढ़ाना है, जब जो करेंसी आपका अप्रिसिएट करता है उसकी क्वांटिटी पे कोई इंपैक्ट मत डालो। बहुत सिंपल सी रूल, जिस करेंसी पे जो करेंसी अप्रिसिएट करता है उस पे कोई इंपैक्ट नहीं डालना है, उसके प्राइस को बढ़ाना है, ठीक है। Similarly when a currency depreciates, जब करेंसी हमारा डेप्रिसिएट करेगा तो प्राइस घटेगा, और प्राइस जो होता है वो कौन सी करेंसी जिसकी क्वांटिटी ज़्यादा है, वो अदर देन वन वाले हैं। तो decreases when quantity of other currency decreases, other currency मतलब यहाँ पे प्राइस करेंसी। लाइव वाले को कोई क्वेरी पूछना है तो आप मोबाइल पे कम्युनिकेट करोगे, आपके स्क्रीन पे जो चैट बॉक्स दिख रहा होगा, मैं चैट बॉक्स ओपन नहीं करता हूँ क्योंकि मुझे बार-बार स्क्रीन इधर देखना होता है, उधर देखना होता है, टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है और मैं टाइम वेस्ट करना नहीं चाहता हूँ। इसीलिए आप लोग नाइन एट वन वन, ये मेरा आप लोग भी सेव कर लीजिएगा, nine eight one one four six five four seven four, इसी पे कम्युनिकेट करेंगे। कल के डेट पे कुछ क्वेरी होगा तब भी इसी पे कम्युनिकेट करेंगे। व्हाट्सअप करोगे, अगर रिप्लाई नहीं आता है बाद में तो कॉल कर लेंगे, कॉल का रिप्लाई आएगा ही आएगा, ठीक है। अभी भी अगर मान लीजिए क्वेरी पूछते हो कोई लाइव वाले आपको मैं नहीं देख पाता हूँ तो आप इस पर कॉल करेंगे, मिस कॉल आ जाएगा अपने आप, मेरे को यहाँ पे आइडेंटिफाई कर लूँ कि हाँ आप कुछ कहना चाह रहे हो। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। हाँ जी, तो ये तो क्लियर हो गए, जो करेंसी महंगा सस्ता होगा उसकी क्वांटिटी पे कोई इम्पैक्ट नहीं डालना है, उसके प्राइस पे डालना है। कितना आसान लग रहा होगा ना। और अभी आप देखिएगा ना, चार पाँच दिन के बाद फिर से मिस्टेक कहाँ करोगे आप, वहीं पे जाके। चलिए आगे बढ़ते, रीज़न बिहाइंड अप्रिसिएशन डेप्रेशन। पीछे भी पिछले क्लास में भी हमने बहुत सारे डिस्कशन किया था, क्या डिस्कशन किया था बताइए, चलो एक एक करके आते हैं। और हमारा जो अगला टॉपिक है वो है रीज़न बिहाइंड एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन। जब तक मैं इधर लिख रहा होता हूँ हेडिंग, तब तक आप लोग उसको हाईलाइट कर लो, कलरफुल अपना रजिस्टर बना लो। विजिबल है ना, हैंडराइटिंग पढ़ने में आ जा रहा है ना, एक दो दिन में आ जाएगा, क्योंकि थोड़ा थोड़ा सा उसमें आर वी फिर वो कुछ सब में थोड़ा सा कन्फ्यूजन आप लोग को स्टार्टिंग में हो सकता है, बट फिर ठीक हो जाएगा।
चलिए देखिए करेंसी क्यों अप्रिसिएट होता है, क्यों डिप्रिसिएट होता है, उसका बहुत सारे रीजन होता है, बहुत सारे रीजन होते हैं, ठीक है। उसमें से कुछ रीजंस जो है वो हम सिंपली ऐसे कह सकते हैं कि एक रीजन तो आपका डिमांड सप्लाई है। और आपको बता दूं डिमांड सप्लाई जो होते हैं वो कहाँ से आता है, डिमांड एंड सप्लाई। आप सोचो कोई करेंसी महंगा हो रहा है तो भाई क्यों महंगा हो रहा है, क्योंकि ज़्यादा लोग खरीदना चाह रहे हैं, बोली लगती है। एक चीज़ याद रखिएगा, मार्केट में जब भी देखोगे किसी चीज़ का तो बोली लगा के यहाँ पे ट्रेड होता है, ठीक है। कहीं पे भी जाइए आपको ये दिख जाएगा। जैसे मान लीजिए हम थोड़ा देर के लिए एनएससी पे चले जाते हैं, ठीक है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे चले गए, ये क्या हो गया, हाँ जी आ गए, यहाँ पे जाते हैं और कुछ भी आप लिख दो, चलो ठीक है लिख दिया मैंने U S D I N R, आ जाएगा क्या, ये आगे देखिए U S D I N R आपके सामने आ जाता है। और यहाँ पे देखिए कुछ दिख रहा होगा, यहाँ पे ऑर्डर बुक दिख रही है कुछ। ये जो मार्केट में अभी कितना बज रहा है अभी, सिक्स फोर्टी हो चुका है, पाँच बजे तक यहाँ पे ट्रेड होता है, पाँच बजे तक, ठीक है। इसमें तो आप देखोगे इसमें तो ये कुछ दिख रहा होगा आपको, इधर आस्क दिख रहा है और उधर बिड। मार्केट के लैंग्वेज में अभी भी हम पढ़ेंगे बिड और आस्क। बिड मतलब खरीदने का रेट, आस्क मतलब बेचने का रेट। आस्क बेचने का रेट, इसी को ऑफर रेट भी बोला जाता है। तो देखिए इधर आपको जो दिख रहा है वो आपका क्या है, आस्क रेट, उधर जो दिख रहा है बिड रेट है, और क्वांटिटी ये खरीदने वाले का, ये बोली लग रहा होता है यहाँ पे। अब बोली कैसे लगता है यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये जो है ये एक बायर है, इसमें बहुत सारे लोग होंगे। देखो इसमें 155 क्वांटिटी जो दिख रही है ना आपको, ये 155 नहीं है, इस पर ट्रिपल जीरो डाल दो, ये इतना क्वांटिटी है। बोलोगे ये कैसे पता, वो जब आप मार्केट में जाते हो तो आपको समझ आ जाता है। यहाँ पे वन का मतलब वन थाउजेंड होता है, तो यहाँ पे वन थाउजेंड डॉलर होते हैं, ये डॉलर का रेट है। आपको जो मैंने अभी निकाला है, मैंने यूएसडी को टच किया था तो यूएसडी वाला रेट है ये। खरीदने वाले कहते हैं कि देखो मैं eighty one rupees eighty one point eight two five zero पे हम खरीदना चाहते हैं। दूसरा कहते हैं मैं eighty one point eight two पे खरीदना चाहता हूँ। ध्यान से देखिएगा, जो सस्ता खरीदना चाहता है उनका नंबर बाद में आ रहा है, दिख रहा है आपको। अगर ये मार्केट अभी ओपन होता तो ये आपको रियल टाइम में फ्लक्चुएट होते हुए दिखता, ये इमीडिएट बदलता, इधर बदलता, इधर बदलते, इधर बदलते, बदलते रहते हैं मार्केट जब ओपन होते हैं तब। ये बोली लग रहा है, ऐसे समझ जाओ कि नीलामी हो रही है किस चीज़ों का, डॉलर का। बट आपने जो मूवी में देखा होगा ना, वहां पे क्या होता है, वन साइडेड होता है, बेचने वाले एक होते हैं, खरीदने वाले बहुत सारे होते हैं। यहाँ क्या होता है, बेचने वाले भी बहुत सारे होते हैं, खरीदने वाले भी बहुत सारे होते हैं। अब जैसे यहाँ पे देखो, ये, ये इतने सारे बायर्स है, इतना ही नहीं है अभी तो ये थोड़ा सा मुझे ये जो है ना, ये आपको थोड़ा जूम करा हुआ है, नीचे देखो टोटल क्वांटिटी आपको दिख रहा होगा। इधर आपको 99,000 क्वांटिटी दिख रही है, इस पर ट्रिपल जीरो लगा दो आप, आपको समझ आ जाएगी कितना क्वांटिटी है ये।
इस पर अगर आप ट्रिपल जीरो लगा दीजिए तो आप देखिए, क्योंकि एक का मतलब वन थाउजेंड है, तो देखो आप इतने क्वांटिटी का बायर सेलर बैठा हुआ, बायर बैठा हुआ है, जबकि यहाँ से काउंट करोगे तो इतना ही दिख रहा है आपको। क्योंकि होता क्या है, एनएससी जो होता है टॉप फाइव बायर्स को दिखाता है अपने स्क्रीन पे, और इधर देखोगे तो टॉप फाइव सेलर्स को दिखाता है। टॉप फाइव सेलर्स, जो सस्ता बेचना चाहता है उसका नंबर सबसे पहले होगा। देखो आप मूवी वगैरह में जो देखा होगा वहाँ बायर एक होता है, खरीदने वाले बहुत सारे होते हैं। यहाँ क्या होते हैं, बेचने वाले भी बहुत सारे हैं, खरीदने वाले भी बहुत सारे हैं। तो अब मुझे बताइए नंबर किसका पहले दिया जाएगा, किसका प्रायोरिटी पहले? आप सोचो, पांच लोग आए डॉलर बेचने, पहले किसका बिकेगा? जो सस्ता बेचेगा। तो ये देखो यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, ये सस्ता बेचने वाला है, देखो आप सबसे सस्ता वाला यही होगा, दिख रहा है। उससे थोड़ा महंगा ये होगा, उससे थोड़ा महंगा ये होगा, उससे थोड़ा महंगा ये होगा, दिख रहा है आपको। और ये देखिएगा दोनों के बीच में जो गैप है ना point zero zero two five का, दिख रहा है आपको? क्योंकि यहाँ एक्सचेंज में क्या है, point zero zero two five के गैप पे ही बोली डाल सकते हैं। कोई बोली लगाना चाहते हैं ना, तो कोई कहते नहीं मैं eighty one rupees eighty three eight three five one पे बोली डालना चाहता हूँ, बोली नहीं डाल सकता है वो, क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी फाइव पिप का टिक साइज चलता है मार्केट के अंदर। पिप ये जो है ना, ये ट्वेंटी फाइव पिप है, क्योंकि point zero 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 one को फॉरेन एक्सचेंज के मार्केट के लैंग्वेज में इसको बोला जाता है one pip, price index point बोला जाता है वन पिप, ये मार्केट की लैंग्वेज में बोला जाता है, ये वन पिप है। तो point zero zero two five कितना हो गया आपका, ट्वेंटी फाइव पिप। तो ट्वेंटी फाइव पिप का टिक साइज चलते हैं मार्केट के अंदर, ठीक है। चलो कोई नहीं, वो आगे देखेंगे हम और भी चीज़। तो इतना हम अभी आपको बताना चाह रहे थे कि देखो जब बायर को जब ज़्यादा जल्दी होता है, सेलर अगर कम हो जाए, ध्यान से सुनिएगा, सेलर अगर बेचना ना चाहे, सेलर अगर बेचना ना चाहे लेकिन बायर को तो खरीदना ही खरीदना है, तो कैसे होगा बताइए, आप थोड़ा ध्यान से सोच के बताइए जल्दी से। मैं क्या, अच्छा ये जो है ना ये सारे पेंडिंग है सब, ये जितने भी चीज़ आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ना, ये ऑर्डर अभी इन लोगों का ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हुआ है, खरीदना चाह रहा है, बेचना चाह रहा है, लेकिन खरीदा बेचा नहीं गया है। पहले ये बातों को समझो आप। जैसे देखते हो बिल्डिंग का नीलामी हो रहा होता है, नीलामी ही बोलते हैं ना जी, थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन अगर गलत हो रहा है तो ठीक है एडजस्ट कर लीजिएगा। वापस आइए, मान लीजिए बिल्डिंग का क्या कहते हैं ऑक्शन हो रहा है, उस केस में बहुत सारे लोग बाई का बोली लगाते हैं, सबको मिल जाता है क्या? किसको मिलता है? जो हाईएस्ट बोली लगाते हैं, ठीक है, तो वहाँ तो एक सेलर होता है। अब सेलर भी बहुत सारे हो जाए और बायर भी बहुत सारे हो जाए तो किसका बिकेगा सोचो। जहां पे सबसे सस्ता बेचने वाले और सबसे महंगा खरीदने वाले, जब इन दोनों की बोली जब मैच होगी तभी तो ऑर्डर एग्जीक्यूट होगी ना। सिर्फ बोली लगाना तो ऑर्डर के एग्जीक्यूट करना नहीं हुआ। तो यही चीज़ यहाँ पे हो रहा है, ध्यान से देखिए। यहाँ पे कह रहे हैं सेलर की मैं इतने में बेचूंगा, ध्यान से देखते रहो, सेलर कह रहे मैं इतने में बेचूंगा और बायर कह रहे मैं इतने में खरीदूंगा। देखो अभी भी ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हुआ इन लोगों का, क्योंकि बायर जितना में महंगा से महंगा बायर जो है वो भी सस्ता है बेचने वाले से।
दिख रहा है? अब क्या होगा देखो, या तो सेलर को जल्दी होगा तो वो बोली अपना इस ऑर्डर को या अपने बोली जो है ना उसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। वो चेंज उंज कैसे होता है बाद में देखेंगे। ये क्या कर सकते हैं, इस बोली को घटाएगा, घटाएगा कहाँ पे लाएगा, इस पे, तब जाके इसका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। मान लीजिए ये क्वांटिटी पाँच है, पाँच क्वांटिटी का ऑर्डर इसने अपना घटा के और इसने कर दिया eighty one point eight two five zero, तो क्या होगा पता है, यहाँ से पाँच क्वांटिटी हट जाएगा और ये आ जाएगा फिफ्टी, ये पाँच क्वांटिटी यहाँ से हट जाएगा और ये, ये लाइन से ही हट जाएगा। ये बोलता है कि चलो हमें मिल गया, इसने बेच दिया और इसने खरीद लिया पाँच, यहाँ से गायब हो जाएंगे। अब यहाँ पे वन फिफ्टी क्वांटिटी इतने रेट से बैठा रहेगा और ये आ जाएगा टॉप पे। अब बात समझ में आ गई। तो हमने यहाँ पे क्या देखा कि अगर सेलर को ज़्यादा जल्दी होगा तो वो सस्ते रेट पे बेचना शुरू करेगा, अपना बोली घटाएगा तभी उसका बिकेगा। अगर बायर को ज़्यादा जल्दी है, अब जल्दी का मतलब क्या हुआ, उनको ये लगता है थोड़ा देर बाद, अभी तो ये बेचने वाले, देखो ध्यान से, अभी तो ये बेचने वाले बैठा हुआ है, कौन, अभी तो ये सेलर है भी, ये सेलर तो अभी मुझे दिख भी रहा है, ये वाले। अगर मैं अभी ध्यान से रखिएगा, इसको मूड चेंज होने में सेकंड लगता है, इनका मूड बदलने में सेकंड लगेगा। बायर को क्या लग रहा है, अरे इतना तो सेलर अभी ये मिल भी रहा है मुझे, थोड़ा देर के बाद तो ये भी अपना गायब हो जाएगा, ये भी गायब हो जाएगा, मुझे फिर इतने में खरीदना पड़ सकता है। बात समझ में आ गया? तो बायर को लगता है कहीं ऐसा ना हो जाए कि ये सब का मूड बदल जाए, बायर को ज़्यादा जल्दी है तो फटाफट ये, ये ना पहुंच जाए, इसीलिए इस रेट पे भी खरीदने को तैयार हो जाता है, इस पे भी खरीदने को तैयार हो जाता है। यानी कि बायर को ज़्यादा जल्दी होगा तो महंगा खरीदना चाहेगा, तभी उसको ऑर्डर जल्दी से मिलेगा। तो प्राइस क्या हो जाएगा बताइए, ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है, क्योंकि 81 से क्या हो जाएगा, ऊपर जाएगा, प्राइस ऊपर जाएगा, लेकिन किसका, किसका, किस करेंसी का, किस करेंसी का, डॉलर का। याद रखना 81 से 82 जाता है, क्या महंगा हो रहा है, डॉलर, क्योंकि ये डॉलर का प्राइस है, ओके। और अगर सेलर को जल्दी होगा तो बेचना चाहेगा, क्योंकि उसके मान लीजिए किसी के पास डॉलर है, वो कहते हैं मुझे बेचना है, अब उसको ज़्यादा जल्दी है, लग रहा है कि अरे अभी तो बायर मिल रहा है, थोड़ा देर के बाद मुझे ये भी बायर नहीं मिलेगा किसी रीजन से। मान लीजिए उसको लगता है कोई न्यूज़ है बाहर, कोई न्यूज़ ऐसा है कि मैं डॉलर बेचने जाऊंगा, बायर को खरीदने कोई तैयार नहीं होगा, अरे अभी तो कम से कम मिल रहा है ना, फटाफट बेचो। तो अगर बायर सेलर को ज़्यादा जल्दी होगा तो क्या करेगा, जल्दी बताओ, सेलर को अगर ज़्यादा जल्दी होगा तो क्या करेगा, वो सस्ता बेचना चाहेगा, सस्ता बेचना चाहेगा, ये बोली अपना क्या करेंगे, रिवाइज करेंगे, ये ये बोली रिवाइज करके कम करके इस पे बेच देगा वो, तो मतलब देखो इस पे प्राइस आ जाएगा, थोड़ा सा और सस्ता करेगा फिर इस पे बिक जाएगा, यानी कि प्राइस कम होना शुरू हो जाएगा। तो सप्लाई जब बढ़ते हैं तो प्राइस घटता है, डिमांड जब बढ़ते हैं तो प्राइस बढ़ता है। और अभी जो जितने भी मार्केट में जो रेट डिसाइड होते हैं ना, वो इसी डिमांड सप्लाई से डिसाइड होता है। अब देखो क्या होता है, ये ट्रेडिंग नौ बजे से शुरू हो जाती है, करेंसी के ट्रेडिंग नाइन टू फाइव चलता है इंडिया में, करेंसी का ट्रेडिंग नाइन टू फाइव होती है। नौ बजे से लेके बारह बजे तक जो आपका मार्केट में ट्रेड होते हैं ना, वो ट्रेड को नज़र रखते हैं सेंट्रल बैंक आरबीआई की, लोगों ने कितने पे ट्रेड किया, और वो जो रेट होते हैं उसको एवरेज करके और तब आपको आरबीआई क्या करते हैं, अपना रेट जो होते हैं वो डिक्लेयर करते हैं एक बजे दिन में। <coughs> डेली देखना जो आरबीआई का रेट आपके सामने आएंगे ना वो कितने बजे आएगा? आरबीआई का रेट आपके सामने एक बजे आएगा। ये देखो नीचे आपको स्क्रीन जो दिखेगा ना, हर दिन एक बजे नया रेट आता है आपका, डेढ़ बजे कर दिया शायद अब, ये देख रहे हो नीचे आपको one thirty I S T, I S T मतलब इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, तो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से डेढ़ बजे रेट आता है। तो आपको बैंक में देख-, देखने जाओगे ना, अगर डेढ़ बजे से पहले जो रेट आपको मिलेगा और उसके बाद जो रेट मिलेगा आपको रेट बदल जाएगा। इवन जैसे ये रिलायंस ज्वेलरी के शॉप, जो ये रिलायंस ज्वेलर्स वगैरह है, इनके पास क्या होता है, डेली के बेसिस पे आपका गोल्ड का रेट आता है इनके हेड ऑफिस से। हेड ऑफिस से क्या पूरे के पूरे इंडिया का ही गोल्ड का रेट आपका चेंज होते हैं। एक बार तो ऐसा हुआ था, मैं वहाँ बैठा हुआ हूँ, सब कुछ हो रखा है, ध्यान से देखो, इवन मुझे कोटेशन तक दे चुका है, जो एस्टिमेट होते हैं ना, एस्टिमेट दे चुका है, और जब उसने बिल किया तो रेट बढ़ा के किया। कहते आपने, मैंने बोला भाई तुमने एस्टिमेट दे चुके थे ना, तो कहते आपने कंफर्म नहीं किया था, हमारे रेट बढ़ के आ गया, हम क्या करेंगे, हमारे सिस्टम ही अलाउ नहीं करता है। तो खूब अच्छा खासा हुआ, बट अब लेना था तो लेना था, क्या कर सकते हैं, सिंपल सी बात है। तो उस दिन मुझे समझ आया और मैंने उनको ये भी बोला कि अरे भाई साहब जब तुम्हारा रेट चेंज हो रहा था तो क्या तुमने अभी पाँच मिनट पहले मुझे बोला कि देखो ये हमारा बारह एग्जैक्टली शायद आज उन लोगों का टाइम बारह या कितने बजे का है, कि उनके रेट अपडेट हो जाते हैं सिस्टम में, ठीक है। मैं बैठा हूँ तो तुम ये बोल देते ना कि हाँ रेट आपका बढ़ सकता है, क्योंकि मुझे इतना तो पता है कि रेट बढ़ेगा या घटेगा, क्योंकि मार्केट में चल रही है ना, ट्रेडिंग तो मार्केट में हो रही है, तो मुझे पता है आज अगर बढ़े हुए प्राइस आ रही है तो बारह बजे जो आपके हेड ऑफिस से कोटेशन आएगी तो बढ़े हुए आएगी, तो मैं आपको प्राइस लॉक कर देता पहले ही। तो कहते हैं हम कुछ नहीं कर सकते हमारा सिस्टम है। कहते ठीक है आपका सिस्टम तो है वो समझ में आ गया, लेकिन आप इन्फॉर्म तो करते हैं। ये क्या होता है कस्टमर सेटिस्फैक्शन, इसी चीज़ों को तो बोलते हैं। आपके हाथ में तो कुछ है नहीं, आप तो स्टाफ हो यहाँ बैठे हुए, आप मुझे महंगा बेचो सस्ता बेचो, आपको तो सैलरी मिलना ही है। कहते हैं हाँ तो हमसे गलती हुई, तो हम कहते गलती हुई तो इसका नुकसान कौन भरेगा, ठीक है। तो कहते चलो ठीक है, बर्थडे गिफ्ट हम लोग के पास पाँच सौ रुपये का होता है तो हम किसी के बर्थडे में हम आपको अटैच कर दें, मतलब पाँच सौ रुपये से नहीं होगा भाई, हमारे यहाँ तीन हज़ार के नुकसान करवा दिया आपने, सिंपल सी बात है। जो रेट बढ़े उससे तीन हज़ार के नुकसान हो रही थी, बट अब लेना था तो लेना था। तो वही चीज़ है, एग्जैक्टली यही चीज़ आपका इसके साथ भी होता है। आप बैठे हो बैंक में मान लीजिए थोड़ा देर के लिए, आप गए करेंसी के लिए कुछ रेट तय करने, उसको डेढ़ बजे एक रेट अपडेट हो जाएगा, आपका अपडेटेड रेट लगेगा, क्योंकि ये चलता ही है यहाँ पे, ठीक है। और ये कहाँ से डिसाइड करते हैं आरबीआई, कहाँ से डिसाइड करते हैं? मार्केट से, मार्केट से, मार्केट से उठाते हो, वो कहीं से नहीं, वो मार्केट में जो ट्रेड हो रही होती है वो डिमांड सप्लाई से उठाता है। मैंने कल ही क्या बोला था, आ, सेंट्रल बैंक जो होते हैं वो दो तरीके से रेट कोट करता है, एक फिक्स रेट पॉलिसी होती है, एक वेरिएबल रेट। यहाँ पे जो चलते हैं market, sorry market decided policy चलती है इधर, कि मार्केट जो बोलेगा वो रेट चलेगा। और फिक्स रेट पॉलिसी जो है, जैसे मैंने बोला कि नेपाल, अ, सेंट्रल बैंक और इंडियन सेंट्रल बैंक जो दोनों ने एक रेट फिक्स कर दिया है कि देखो ये रेट पे ही कंफर्मेशन हो गए, इसमें कोई ट्रेडिंग नहीं होगा, इसमें कोई डिमांड सप्लाई नहीं आएगी, तो फिर ठीक है डिमांड सप्लाई नहीं आएगा। इवन जब आप देखोगे 2013 में, ट्वेंटी एट्थ अगस्त 2013 I think, उस दिन एक दिन में डॉलर करेंसी अप्रॉक्सीमेटली 4% महंगा हो गया था और इंडियन करेंसी सस्ता हो गया था एक दिन में, ठीक है। उस टाइम की जो रेट आई थी I think मेरे हिसाब से कुछ 69 यानी कि 70 के अराउंड, 2013 में ही 70 के अराउंड पहुंचा था। तो बिल्कुल अर्थक्वेक आ गए थे फाइनेंशियल मार्केट में, जहां भी देखो न्यूज वगैरह में, अरे आज इंडियन करेंसी क्या हो गया, 4% से सस्ता हो गया। उसके बाद इमीडिएट अगले दिन 2.5% से अप्रिसिएट हो जाता है और कॉन्टिन्यूसली एक महीने के अंदर जो रेट है ना वो आपका 69 यानी कि 70 से वो रेट मेरे हिसाब से एक महीने के अंदर वो रेट पहुंच गया था सेवेंटी, सिक्सटी, सेवेंटी से पाँच छः रुपये नीचे आ गए थे, यानी कि मोटा मोटा हो जाएगा 63 और कितने के आसपास। तो वहाँ पे बार बार न्यूज़ में आते थे कि आरबीआई अपने करेंसी को स्टेबल करने के लिए वो खुद मार्केट में पार्टिसिपेट करते हैं, इसीलिए आरबीआई को डर्टी रेगुलेटर भी बोला जाता है। ये ऐसा रेगुलेटर है जो रेगुलेट भी करते हैं और खुद मार्केट में पार्टिसिपेट भी करते हैं। जैसे क्या हो गया कि मान लीजिए कोई, कोई चीज़ों को मैनेज करते हैं, तो भाई तुम मैनेज करो ना, तुम्हारा काम मैनेज करना है, तुम्हारा काम ट्रेड करना नहीं है। लेकिन आरबीआई एक ऐसा रेगुलेटर है जो रेगुलेट भी करते हैं और खुद बीच में जाके बाई सेल भी करना शुरू कर देते हैं। हाँ, ताकि वो कर, क्योंकि रिजर्व तो किसके पास है, इनके पास। अब क्या हो गया, देखो डिमांड डॉलर का इतना ज़्यादा हो गया, वो रीज़न क्या था मैं बताऊँ, वो जो यूएस की रिसेशन थी ना, उस रिसेशन की वजह से यूएस गवर्नमेंट ने यानी कि फेडरल रिजर्व ने कुछ अपना डिसीजन लिया था। डिसीजन क्या लिया था, मैं एक लाइन बोल भी देता हूँ आपको, थोड़ा सा पता चलेगा। वो क्वांटिटेटिव ईजिंग करके कुछ पहले होता था एक वो चीज़, वो अभी भी कभी आ सकता है आप लोगों को, जब आएगा तो आप लोगों को समझ आएगा। जब कोई कंट्री जब रिसेशन में जाना शुरू करते हैं तो अपना इंटरेस्ट रेट कम करते हैं, इस पर हमने कल बात बोल दिया था, ठीक है। तो यूएस का रेट कितना चल रहा था, 0% पॉलिसी चल रहे थे 2008 से 2015 तक वहाँ का रेट 0% चल रहे थे। इन्वेस्टर को जब इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, तो हमने पहले ही कल देखा कि जब मार्केट इंटर बैंक में इंटरेस्ट नहीं मिलेगा तो क्या करता है वो, वो बैंक में पैसे नहीं रखते, वो कहीं और लगाते। उसको इंडिया में इन्वेस्टमेंट करने से ज़्यादा रिटर्न नहीं मिल रहा था, तो वो सारे उनको जब, जब अपने कंट्री में रिटर्न जब कम हो जाता है ना इन्वेस्टमेंट का, तो वो कहीं दूसरे अपॉर्चुनिटी ढूंढने लग जाते हैं। तो उस टाइम उन लोगों को इंडिया में अपॉर्चुनिटी मिला था, तो इंडिया में उन लोगों ने इन्वेस्ट कर रखा था, वहाँ के इन्वेस्टर्स वगैरह, कहाँ के, यूएस के इन्वेस्टर्स कहते हैं हमें तो वहाँ रिटर्न मिल ही नहीं रहा है, तो हम कहाँ आके लगा दिए, इंडिया में। उस टाइम पे यूएस गवर्नमेंट को लगा कि अब कुछ तो करना पड़ेगा, क्योंकि भाई हम तो क्या कर रहे हैं, अपने जीडीपी को बढ़ाने के लिए हमने इंटरेस्ट रेट जीरो करा हुआ है। अब ये लोग क्या कर रहा है, अपने कंट्री में ना लगा के कहीं और जाके बाहर पैसे लगा रहा है। इन्होंने क्या कर दिया, रेस्ट्रिक्शंस डाला। रेस्ट्रिक्शन डालते अपने बॉन्ड खरीदने की, जो फेडरल बैंक कहते देखो हम बॉन्ड इश्यू करें तुम्हें खरीदने पड़ेंगे, ठीक है, तो पैसे तो लाने पड़ेंगे, मजबूरी कहते देखो इतना करना ही पड़ेगा। जैसे आज के रेट पे देखते हो कि जितने कॉर्पोरेट सेक्टर का है सबको कहते देखो भाई तुम्हें सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पे पैसे लगाना ही है, तुम कुछ नहीं कर सकते, यानी कि मजबूरी है उनका। ऐसे ही एग्जैक्टली मजबूरी डाल दिया किसने, फेडरल रिजर्व ने। अब क्या होगा बताओ, सोचो, एग्जैक्टली वही हुआ था उस टाइम पे।
अब उनको क्या होगा, सबको अपने कंट्री में पैसे लेके जाने। अब यहाँ से क्या करेगा वो, डॉलर खरीद के ही लेके जाएंगे ना, डॉलर पे यहाँ डिमांड क्या हो गई, बढ़ गई। एक दिन के अंदर क्या हो गया, चार परसेंट से अब डॉलर करेंसी महंगा हो गया। जैसे उधर अनाउंसमेंट किए फेडरल रिजर्व, इधर क्या हो गया, करेंसी महंगा हो गया। इतना ही नहीं, सारे के सारे कंट्री के रिस्पेक्ट में डॉलर करेंसी महंगा हो गया, क्यों? क्योंकि डॉलर का डिमांड क्या हो गया, बढ़ गए। तो अब आप मुझे बताइए, डॉलर का डिमांड बढ़ा, डॉलर महंगा हो गए। अब आरबीआई कहते हैं कि हमें तो कंट्रोल करना पड़ेगा, अब सप्लाई जितना डिमांड है उतना सप्लाई तो करने पड़ेंगे। तो वहाँ पे देखना न्यूज़ में आ रहे थे कि आरबीआई ने अपने इतने का रिजर्व बेच के अपने कंट्री के जो करेंसी उसको कंट्रोल किया। तो आरबीआई क्या करते हैं, अपने जो रिजर्व्स है जो फॉरेन करेंसी के उसको बेचता है। फिर वो बात समझ में आ गई। तो आरबीआई यानी कि जो सेंट्रल बैंक होते हैं ना, वो करेंसी को कंट्रोल करने के लिए ये सब काम भी करते हैं। ऐसे ही न्यूज़ में आपको देखते हैं, आज तो नहीं, अब नेक्स्ट डे मैं आपको न्यूज़ वगैरह दिखाऊंगा दो तीन करेंसी का रिपोर्ट, ताकि देखना कि वो लोग जो वर्ड यूज़ कर रहे हैं कि वो आपको वर्ड समझ आता है या नहीं आता। एग्जैक्टली वैसे ही जब, आ, जब वहाँ पे चाइना की जो स्लो डाउन की बातें हुई, जब वहाँ पे मार्केट में सर्किट लगा, सर्किट वगैरह बाद में देखेंगे, जब एक एक दिन में दस दस परसेंट मार्केट जब डाउन होने लग गया ना, तो चाइनीज़ जो सेंट्रल बैंक है वो क्या करने लगे, वो अपने करेंसी को खुद डेप्रिसिएट करने लग गए। अब अपने करेंसी को कैसे खुद डेप्रिसिएट करेंगे, वो फॉरेन करेंसी रिजर्व खुद खरीदने लग गया। बताओ ऐसा क्यों करेगा कोई, अपने करेंसी का करेंसी को क्यों डेप्रिसिएट करेगा, सोच के देखो।
कम वैल्यू में ज़्यादा।
अब देखते हैं आगे मैं आपको बताऊंगा, ये रिस्क पे आएंगे तो अपने करेंसी को डेप्रिसिएट करने लग गया। और यहाँ पे अपने करेंसी को स्टेबल करने के लिए इंडियन गवर्नमेंट ने अपने रिजर्व को क्या किया था, बेचा था। और चाइनीज गवर्नमेंट ने उस टाइम, उस न्यूज है तो देखेंगे हम लोग, वहां पे अपने ही क्या कहते हैं फॉरेन करेंसी को खरीदने लग गया। क्यों खरीद रहा है, क्योंकि हमें करेंसी को डेप्रिसिएट करने दो, कोई बात नहीं करने दो। अब बोलोगे ऐसा क्यों चाहेगा, अभी थोड़ा देर के बाद आपको आंसर मिलेंगे। तो चलिए आइए वापस, हम जो अभी बात कर रहे थे अप्रिसिएशन डिप्रेशन के, इसमें खास करके जो होते हैं ना गवर्नमेंट की पॉलिसी बहुत ज़्यादा बड़ा रोल प्ले करता है, है ना। तो ये मैंने बोला कि देखिए there are so many factors due to which currency appreciates oblique depreciates, ठीक है। डेली का डिमांड सप्लाई जो मैंने आपको दिखाया है ना, और ये डिमांड सप्लाई आता कहाँ से पता है, इकोनॉमी के कंडीशन और गवर्नमेंट की पॉलिसी, ऐसे समझ जाइए। खास करके इकोनॉमी की जो कंडीशन होते हैं ना, उससे आपका बहुत ज़्यादा डिमांड सप्लाई जो होते हैं ना हमारा इफेक्ट होता है। या हम ऐसे कह सकते हैं गवर्नमेंट की इकोनॉमी की कंडीशन के बेसिस पे गवर्नमेंट की कुछ पॉलिसी आती है, उस गवर्नमेंट पॉलिसी की वजह से डिमांड सप्लाई भी क्रिएट होते हैं हमारा। ओके, इंटरेस्ट रेट वो तो है ही, और इन्फ्लेशन तो ही हमने लास्ट क्लास में ही बोला था, क्योंकि इन्फ्लेशन के बेसिस पे ही हमारा करेंसी अप्रिसिएट क्या कहते हैं वैल्यू जो पब्लिक की पब्लिश होगा, सर्कुलेशन में बढ़ेगा या घटेगा, जिसकी वजह से इंटरेस्ट रेट में कोई इंपैक्ट आता है। तो इन्फ्लेशन, इंटरेस्ट रेट और डिमांड सप्लाई आप ऐसे बोल सकते हो, ठीक है। तो इन दोनों को तो हम स्पेसिफिकली भी पढ़ेंगे कि इंटरेस्ट से हमारे करेंसी पे क्या इंपैक्ट आता है और इन्फ्लेशन से कैसे इंपैक्ट आता है। थोड़ा बहुत तो हमने लास्ट क्लास में भी देखा था कि इन्फ्लेशन ज़्यादा होगा तो हमारा करेंसी डेप्रिसिएट होता है, कैसे डेप्रिसिएट करता है हमने क्वांटिफाई भी कर दिया था, वो आगे हम एक बार फिर से पढ़ेंगे, ठीक है। वैसे इंटरेस्ट रेट, इंटरेस्ट से भी मैं आपको क्वांटिफाई कराऊंगा।
और बाकी इकोनॉमी के कंडीशन के बेसिस पे कैसे होता है, मैंने थोड़ा सा एक एग्जांपल आपको दिया था कि जिस कंट्री का रिसेशन में जब जाते हैं कोई अगर उसके पैसे अगर दूसरे कंट्री में निकलने लग जाते तो उस केस में भी करेंसी का जो फ्लक्चुएशन है बहुत ज़्यादा होता है। इवन आपको मैंने एक एग्जाम्पल दिया था जब यूके यूरोपियन यूनियन से बाहर हुए थे तो दस परसेंट से करेंसी क्या हुआ था, डेप्रिसिएट हुआ था। अभी आपको सब समझ आएगा, हम दिखाएंगे अभी, ठीक है। वापस आइए, तो ये हमने बोला है कि देखिए बहुत सारे फैक्टर्स है जिसमें से डिमांड सप्लाई है, डिमांड सप्लाई इकोनॉमी के कंडीशन से क्रिएट होता है, इंटरेस्ट रेट और इन्फ्लेशन भी है, ये दोनों तो हमें क्वांटिफाई करके क्या बहुत सारे क्वेश्चंस में भी इसको पढ़ना पड़ेगा। डेली डिमांड एंड, हाँ बोलिए।
जो आपने एग्जांपल बताया था जो मतलब जैसे यूएस से अगर डॉलर्स वो वापस एक्सट्रैक्ट करेंगे इंडिया से, इन्वेस्टमेंट यूएस के थ्रू इंडिया में थे, उस केस में उनको पेमेंट तो इंडियन रुपी में ही करनी पड़ेगी ना उस डॉलर को वापस लेने।
हम्म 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 ऐसा होता है, देखो जब भी कोई बाहर वाले आते हैं इंडिया में, जब बाहर वाले आते हैं इंडिया में तो उनके पास कौन सी करेंसी था, डॉलर करेंसी। ये देखो डायग्राम बना रखा होगा हमने, देखो फॉरेन इन्वेस्टर जब आया जिस टाइम तो उनके पास तो डॉलर है वो ड-, लेकिन यहाँ जो खरीदेगा वो कौन सी करेंसी खरीदेगा, यहाँ पे जो भी इन्वेस्टमेंट करा होगा वो डॉलर में तो इन्वेस्टमेंट नहीं हुआ होगा, उनका तो इन्वेस्टमेंट किस में हुआ, रुपी इन्वेस्टमेंट में हुआ। तो वो डॉलर को बेच के रुपी खरीदा हुआ है, जिस रुपी से उसने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करा हुआ है। कब? जब इन्वेस्ट करा था, जब इन्वेस्ट करा था। अब हमारा सिचुएशन कौन सी वाले बताइए, डिसइन्वेस्टमेंट की, जब वो वापस लेके जाने वाले सिचुएशन है, तो वापस लेके जाने वाले सिचुएशन है तो डॉलर तो अब उनके पास तो डॉलर नहीं है ना, यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट हो रखी है कौन सी करेंसी में, रुपी में हो रखी है ना, यही आप कहना चाह रहे हो, हम भी यही कह रहे हैं कि रुपी में है। तो रुपी वाले जो सामान है ना उसको पहले बेचो, जो रुपी जहां पे इन्वेस्टमेंट उसको बेचो पहले, और फिर क्या करो आप, अब आपके पास रुपी आई ना तो रुपी तो लेके नहीं जाओगे ना आप अपने कंट्री में, आपके कंट्री में तो आपको क्या चाहिए, डॉलर, तो डॉलर अब खरीदो, तो डॉलर का डिमांड बढ़ गया। अब बोलोगे कि डॉलर कहाँ खरीदे, अरे कहीं भी खरीदो, करेंसी तो उतना ही है ना, कहाँ खरीदो से मतलब नहीं है, कहीं भी खरीदो आप। ऐसा थोड़ा ना कि जो आपको चीज़ दिख रहा है इंडिया में ही करेंसी ट्रेड होता है, वो तो हर जगह ट्रेड होता है भाई। अब इनको लगता है कि फॉरेन इसको लेके जाना है डॉलर, अब इनको लगता है नहीं हमें डॉलर इंडिया में नहीं खरीदना है, हम तो दूसरे मार्केट में खरीदेंगे। अरे भाई कहीं जाओ खरीदो, एक मार्केट से लिंक नहीं होते, सारे के सारे ग्लोबली सारे चीज़ लिंक है, कहीं भी खरीदो, डॉलर का डिमांड बढ़ी ना, डिमांड बढ़ी उसका प्राइस बढ़ेगा, ठीक है, ओके। वापस आइए, तो हम यही कह रहे हैं यहाँ पे कि देखिए सम फैक्टर्स are, ये तो हो गया, daily demand and supply are linked with economic condition, interest rate and inflation. वो तो हमेशा होते ही रहते हैं, हमने कल से बता रहे हैं। जब इन्फ्लेशन ज़्यादा होगा इंटरेस्ट रेट बढ़ाया जाएगा, जीडीपी की तरफ डाउन जाएगा और करेंसी हमारा डेप्रिसिएट होगा। अब बोलोगे ये कैसे हो गया, सोचो, जीडीपी गिरना वैसे भी निगेटिव है, इंटरेस्ट रेट बढ़ना निगेटिव है, हमने पहले ही बोल रखा था। इंटरेस्ट रेट अगर बढ़ाओगे लिक्विडिटी कम होगी। लिक्विडिटी कम कैसे होगी? लोगों के हाथ में पैसे कम हो जाएगा, बैंकिंग चैनल में ज़्यादा पैसे चला जाएगा। जब लोगों के पैसे कम है तो वो प्रोडक्शन भी कम करेगा और कंज्यूम भी कम करेगा, दोनों कम होगा तो ऑटोमेटिक जीडीपी कम हो जाएगी। तो जीडीपी कम होना भी निगेटिव है, इंटरेस्ट रेट बढ़ना भी निगेटिव है। याद रखिएगा, कुछ लोग इसको लिंक कर लेते पॉजिटिवली, गलत। इंटरेस्ट रेट बढ़ना निगेटिव है कंट्री के लिए। अभी जो ये इंटरेस्ट रेट बढ़ रही है ना, वो पॉजिटिव नहीं है, वो कंट्री के लिए निगेटिव है, क्योंकि इससे जीडीपी पे इंपैक्ट जाएगा, एडवर्स इंपैक्ट जाएगा इससे। और उस केस में आपका करेंसी क्या होगा? डेप्रिसिएट करेगा। लेकिन हमारा करेंसी अभी डेप्रिसिएट नहीं करेगा। बताओ क्यों नहीं करेगा? क्योंकि जितना इन्फ्लेशन यहाँ पे है उधर भी अभी उतना चल रहा है। मैंने अभी तक तो देखा ही नहीं था इतना इन्फ्लेशन यूएस का। मैं आपको बताऊं, ये खास करके डेटा वगैरह तभी चेक करते हैं जब मुझे आपको पढ़ाना होता है, अदरवाइज चलते रहते हैं, ठीक है। टाइम नहीं रहता है, आप कौन जाएगा डेली बेसिस पे चेक करना। हाँ, मार्केट में अगर मैं ट्रेड कर रहा होता तो डेली बेसिस पे फाइनेंशियल न्यूज़ जो, जो चैनल है वो हम डेली रात में देखते ही देखते। अभी ट्रेड भी नहीं करते हैं, ट्रेड नहीं करते तो मैं कोई बिजनेस चैनल को ओपन भी नहीं करता, बात खत्म। अब जैसे अगर मेरा कोई ट्रेड रहेगा तो मैं रात को कुछ देर के लिए तो मैं जी बिजनेस हो या सी एन बी सी आवाज़ों में दोनों में से देख ही लूँगा, चाहे जैसे भी हो, क्योंकि एटलीस्ट अपडेट हो जाती है कि क्या चल रहा है उधर, है ना। तो उस टाइम पे हमें आइडिया लग जाते हैं, तो ना ट्रेड करते, इसीलिए थोड़ा सा आउटडेटेड हो गया था, मैं ऐसे समझ जाऊँ। तो सिक्स परसेंट अभी यूएस में मैंने अभी तक पढ़ाते हुए जब दस ग्यारह ग्यारह बारह ग्यारह बारह साल तो हो गया मुझे, लेकिन मैंने सिक्स परसेंट का इन्फ्लेशन तो यूएस का अभी तक नहीं देखा था। दो तीन, दो तीन, अभी तो मुझे अभी तक के सबसे हाईएस्ट दिख रहे हैं दस साल में, उससे पहले होगा मुझे नहीं पता। इंडिया में भी कितना चल रहा है इन्फ्लेशन? छः परसेंट। जब दोनों तरफ का इन्फ्लेशन सेम है ना, तो करेंसी बहुत ज़्यादा का इंपैक्ट नहीं आएगा। हमने बोला है डेप्रिसिएट होगा, लेकिन इसका इंपैक्ट नहीं आएगा क्योंकि वो दोनों कंपैरेटिवली होता है, एक चीज़ों से नहीं होता है। ओके, वापस आ जाए। इन्फ्लेशन जब लो होता है तो इंटरेस्ट रेट को घटाया जाता है, जीडीपी बढ़ाने की कोशिश होती है, वो अच्छा न्यूज होता है, करेंसी हमारा क्या होता है, अप्रिसिएट करता है, ठीक है। ये मैंने बोला ये थियरी है, but day to day basis पे ये काम नहीं भी करता है। ये जो चीज़ है ना, ये, ये लॉन्ग रन में आता है, इसका इंपैक्ट आपको छः महीने एक साल में दिखता है। लेकिन जो मार्केट में की जो आपका करेंसी का एप्रिसिएशन डिप्रेशन होता है ना, वो डेली बेसिस पे होता है, सेकंड सेकंड में होता है। बात समझ में आ गई? तो वो न्यूज़ जो होते हैं ना उसके बेसिस पे चलते रहते हैं। तो इसको बेस मत बना लेना कि ऐसा ही होना चाहिए, ये एक थियरी कहता है ऐसा, रियल लाइफ में कुछ आपका बदल भी सकता है। We can link it with stock market also. Demand and supply of equity are also linked with currency appreciation oblique depreciation. एक चीज मैं आपको दिखा दूंगा मार्केट में, ज्यादातर केस में जब जब आपका मार्केट क्रैश करते हैं उस टाइम आपका डॉलर करेंसी महंगा हो जाता है। जब जब मार्केट क्रैश करता है तो डॉलर करेंसी महंगा हो जाता है। मार्केट ज़्यादातर पहले, अभी तो देखा जाए लॉकडाउन के बाद थोड़ा सा एफआईआई का उतना इम्पैक्ट मुझे नहीं दिखता है, यानी कि मार्केट में तीन तरह के प्लेयर हैं, F I I, D I और retail investor. Okay, FII foreign institutional investor, DII domestic institutional investor और एक हो गया आपका रिटेलर। लॉकडाउन के बाद से रिटेलर की पार्टिसिपेंट स्टॉक मार्केट में बहुत ज़्यादा बढ़ा है, बहुत ज़्यादा, इतना ज़्यादा कि इमेजिन नहीं कर सकते हो, ठीक है। उससे पहले देखोगे एफआईआई अगर बेचने लग जाए मार्केट में तो मार्केट गिरना कंफर्म होता था। एफआईआई अगर यहाँ पे खरीदने लग जाए तो स्टॉक मार्केट बढ़ना, क्योंकि डिमांड बढ़ गई ना, शेयर खरीदेंगे तो शेयर का प्राइस ऊपर जाएगा तो बढ़ जाता था। आजकल दिखता है कि एफआईआई बेच रहे हैं फिर भी मार्केट नहीं गिर रहा है। भाई ऐसा क्या हो गया? क्योंकि लगता है कि एफआईआई से ज़्यादा स्ट्रांग यहाँ के डीआईआई और रिटेल इन्वेस्टर हो चुका है शायद, तभी तो उनके इम्पैक्ट उतना नहीं दिखता है, बहुत बार ऐसा होता है। तो ठीक है, मैं अगर बात करूँ पहले, जैसे पहले एग्जैक्टली ऐसे दिख जाता था, अभी थोड़ा उतना आपको परफेक्टली मैच होते हुए नहीं दिखेगा, यानी कि मार्केट थोड़ा ज़्यादा एफिशिएंट हो गया, हम ऐसे बोल सकते हैं। आगे आपको बताऊंगा एफिशिएंट मार्केट का मतलब आप जो सोचते हो वो अगर मार्केट में ना हो तो मार्केट एफिशिएंट है, क्योंकि अगर जो सोचोगे वो अगर होने लग गया तो, तो कोई भी पैसे कमाने लग जाएगा। इनएफिशिएंट मार्केट उसको बोला जाता है। आप जो सोचोगे वही अगर मार्केट में हो तो पैसे कमाना क्या हो जाएगा, बहुत आसान हो जाएगा। और कहते हैं अगर आसान हो गया मतलब मार्केट ठीक नहीं है, मार्केट में दम नहीं है, इसलिए आपने मार्केट को फॉरकास्ट कर लिया। अगर उसमें दम होगा तो आप उसको फॉरकास्ट नहीं कर पाओगे। जैसे आप आपके, आपके जो दोस्त होंगे, अगर उसमें दम है तो आप उसको फॉरकास्ट नहीं कर पाओगे, सोचता क्या है, बात समझ में आ गई। तो एग्जैक्टली यही चीज़, वो एफिशिएंट है इनएफिशिएंट है, ये मार्केट की डेफिनेशन है। तो हम कह सकते हैं आज के रेट पे मार्केट थोड़ा ज़्यादा एफिशिएंट हो गया है पहले के कंपैरिजन में। पहले मार्केट को फॉरकास्ट करना थोड़ा ज़्यादा आसान लगता था मुझे खुद की अगर बात करोगे तो, उसके कंपैरिजन में मार्केट को फॉरकास्ट करना थोड़ा और ज़्यादा डिफिकल्ट होता जा रहा है क्योंकि मार्केट एफिशिएंट होता जा रहा है। चलो वापस आते हैं इंडियन इकोनॉमी के लिए। Indian economy is expected to grow. Indian economy अगर ग्रो होने वाला है तो क्या होगा पता है, स्टॉक मार्केट बढ़ेगा, क्योंकि बाहर के लोग यहाँ पैसे इन्वेस्ट करना ज़्यादा चाहता है, ज़्यादा लोग वहाँ से इधर आता है, क्योंकि वहाँ के कंपैरिजन में यहाँ पे ग्रोथ ज़्यादा है ना, तो लोग वहाँ से ज़्यादा पैसे कहाँ लगाना पसंद करते हैं, यहाँ पे। जैसे यहाँ पे आप एक मिनट के लिए जाइए, अगर कभी आपको लगे कि इंडियन मार्केट मुझे देखना है, दो वेबसाइट अभी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, एक ट्रेडिंग व्यू और एक आपका investing dot com. Investing dot com और ट्रेडिंग व्यू। ट्रेडिंग व्यू तो कुछ ज़्यादा ही पॉपुलर है, ठीक है। तो आप जैसे मान लीजिए मैं चला, ये ग्लोबली सारे मार्केट के ग्लोबली ये ट्रैक करता है, इन आ, क्या कहते हैं ट्रेडिंग व्यू और इन्वेस्टिंग डॉट कॉम, ये दोनों ग्लोबली सारे सारे चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। किसी भी चीज़ का कोटेशन आपको चाहिए इन दोनों वेबसाइट पे आपको मिल जाएंगे। कहाँ थे, यहाँ मैं चलता हूँ थोड़ा देर के लिए। अगर आपको यूएस, मैं कहाँ, ये तो एनएससी है, मैं चला गया इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे, दिख रहा होगा। अगर यूएस में क्या हो रहा है वो अगर देखना है तो यहाँ पे लिख लो डाउ जोन। जैसे हमारे इंडिया में निफ्टी है वैसे यूएस का क्या है, डाउ जोन्स है, ठीक है। मैंने इस पर क्लिक कर दिया, इसका आपके सामने कुछ चार्ट आ जाएगा। अभी आप यही चार्ट देखो, कोई दिक्कत नहीं है।
मैक्सिमम ले लो भाई। ये भी बढ़ गई क्या अभी? हम्म आ गए हैं टॉप पे, ये भी, ये टॉप पे आ गए हैं। नहीं तो अभी देखो नीचे बीच में आपको दिख रहा होगा अक्टूबर के आसपास बहुत ज़्यादा नीचे आ गए थे, ये अभी भी आ गए हैं, यानी कि हम कह सकते हैं फाइव ईयर के टॉप के लेवल पे पहुंच ही रहा है, बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि पीछे बहुत ज़्यादा ये जो है ना तीन चार महीने पहले जो है, दो तीन महीने पहले हम कह सकते हैं बहुत ज़्यादा नीचे थे। अभी ये अक्टूबर नवंबर दिसंबर यानी कि दो महीने में ये मार्केट क्या हो गया, यूएस मार्केट भी बढ़ गया है। अदरवाइज ये नीचे था। और वहाँ पे देखोगे ना, जैसे देखो कौन सी टाइम पीरियड में दिख रहा है ये आपको, थोड़ा सा मैं कम करूँ, एक साल में देखो, ये देखो कौन सी टाइम फ्रेम पे वो नीचे था मार्केट, अक्टूबर के अराउंड ना। एक काम करते हैं, अब इंडियन मार्केट देखना है, अरे भाई तुम भाग क्यों रहे हैं, इंडियन मार्केट देखना है तो आपको बहुत आसान है, किसको देख लो, निफ्टी को। निफ्टी या सेंसेक्स दोनों में से किसी को भी देखोगे तो काम चल जाएगा। देखिए अक्टूबर के आसपास कहाँ दिख रहा है आपको, देखिए ये टॉप के लेवल पे थे। अगर इसको ग्राफ अगर वाइज देखोगे तो अक्टूबर में इतना नीचे नहीं था जितना आपको यूएस मार्केट दिख रहे थे, दिख रहे हैं आपको। और अभी देखिए इंडियन मार्केट कहाँ दिख रहा है आपको, वो तो फिर भी नीचे दिख रहा है आपको, और ये कहाँ दिख रहा है देखो सबसे टॉप पे दिख रहा है। बस ग्राफ देखना, उससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है। अब आइए वापस थोड़ा देर के लिए चलते हैं किस पे, डॉलर के रेट पे। यूएसडी आईएनआर का रेट देखना है हमें। हमने यू, इसको क्या हो रखा है आज समझ ही नहीं आ रहा है। मैं दूसरे वेबसाइट पे चला गया, कोई नहीं उधर कुछ प्रॉब्लम आ रही थी, मैंने इधर आ गया। देखो यूएसडी आईएनआर कितना रेट अभी दिख रहा है हमें, 81.76। मैं इसके चार्ट पे चला गया। चार्ट पे आप देखते हो मैंने ये चार्ट ले लिया अप्रॉक्सीमेटली आपको एक साल का, एक साल का ही है ना ये, अप्रैल में 2023। ये चलो फाइव ईयर का चार्ट ले लिया। ये देखिए फाइव ईयर का आपके सामने कुछ ग्राफ आ रहे होंगे, है ना, एक सेकेंड। हम्म, अब देखिए इसमें 2019 के अराउंड कितने पे रेट चल रहे थे, 70 के अराउंड। आज रेट कितने पे चल रहा है, टी वन। ये देखोगे ना, ये जो आपका टाइम फ्रेम है ये बीसी बीच में 80 से 82 के बीच में आपको दिख रहा है ना, पूरा का पूरा मार्केट क्या हो रहा है आपको चल रहा है। यानी कि हम देखोगे तो पूरे छः महीने से आपका रेट कहीं कहाँ पे दिख रहा है आपको, उसी लेवल पे, उसी के ज़्यादा ऊपर ना ज़्यादा आपका नीचे है। लेकिन लॉन्ग रन में बस आप चेक करके देखो, लॉन्ग रन में आपको क्या दिख रहा है, कौन सी करेंसी महँगा होते हुए दिख रहा है आपको? ये देखो, आपको ग्राफ अगर चेक करोगे तो अप ट्रेंड में ही आपको दिख रहा है। क्या यहाँ से पता चल रहा है? लॉन्ग रन में डॉलर करेंसी, जबकि आप मुझे बताओ यूएस की इकोनॉमी अगर बुरे दौर से गुजर रहे थे तो उसकी करेंसी तो क्या होना चाहिए, सस्ता होना चाहिए ना। लेकिन वहाँ क्या है, हमेशा इन्फ्लेशन आपका कम है, इन्फ्लेशन हमेशा वहाँ का क्या है, कम है, इंटरेस्ट रेट हमेशा वहाँ का कम है। इंडिया का इन्फ्लेशन और इंटरेस्ट दोनों आपको हमेशा क्या दिखेगा, ज़्यादा। तो आप उन दोनों के कंपैरिजन में अगर आप देखोगे तो कॉन्टिन्यूसली आपको क्या दिख रहा है, डॉलर करेंसी महँगा होते हुए। याद रखिएगा, कॉन्टिन्यूसली डॉलर करेंसी आपको महँगा होते हुए दिख रहा है। अभी जो, जो चीज़ मैंने आपको यहाँ पे जो लिखने की कोशिश किया और जो दिखाना चाहा था वो आपको अभी करंट कुछ दिनों में आपको ये मैच होते हुए नहीं दिखेगा। ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है, पीछे की अगर आप ग्राफ देखोगे तो जिस टाइम इसका इम्पैक्ट ज़्यादा होता था, जिस टाइम फॉरेन इन्वेस्टर के इम्पैक्ट ज़्यादा होते थे, इस टाइम ये क्लियरली दिख जाता था मार्केट में कि मार्केट की डायरेक्शन अगर ऐसा है तो करेंसी की डायरेक्शन ऐसे होते थे। बात समझ में आ गया? लेकिन अभी पिछले एक दो साल से इस तरीके से एग्जैक्टली आपको ग्राफ नहीं मिलता है, क्योंकि करेंसी भी क्या हो रहा है, आ, एक साल में तो नहीं है, फ्लैट ही है, एक दो एक साल में तो हम कह सकते हैं इसको फ्लैट है, बढ़ना हुआ तो हम नहीं कह सकते हैं, क्योंकि आप देखिए two thousand twenty, two thousand twenty में भी सेवेंटी सेवन के अराउंड थे और आज भी कितना है, एटी वन कह सकते हैं। ये फेज में आपका जो है ना इक्कीस, इसमें ये देख रहे हो, ये वाले फेज आप देखो ध्यान से, जबकि मार्केट बढ़ रहा है। ध्यान से देखिए, मैं इसी चीज़ों को बोलना चाह रहा हूँ कि बहुत बार एक्सेप्शन आता है, एक्सेप्शन को भी जानने की जरूरत है। ये देखो, ये फेज कहाँ से है, देखो आप, ये कुछ दिनों का नहीं है, ये देखा जाए तो पूरा का पूरा एक साल का फेज है, ये एक साल से ज़्यादा ही हम कह सकते हैं। एक साल में आपको क्या दिख रहा होगा बताइए, मार्केट जो है देखो उसी के आसपास 72 से 75 के बीच में पूरा मूव कर रहा है, दिख रहा है आपको? यानी कि पूरे एक साल तक मार्केट यहीं का यही है। लेकिन इस 21 से 22 के बीच में जब अगर आप मार्केट की ग्राफ देखोगे ना तो आपको कैसे दिखेगा, बढ़ते हुए। तो उस केस में क्या होना चाहिए था, करेंसी तो डेप्रिसिएट करना चाहिए था, बट क्यों नहीं करा? क्योंकि मैंने क्या बोला है, देखो ये जो मैंने आपको बताने की कोशिश किया है ये खास करके किसका इंपैक्ट है, फॉरेन इन्वेस्टर का इंपैक्ट जब मार्केट पे होते हैं तब ये आपको दिखेगा। क्या दिखेगा, ध्यान से देखिए, जब फॉरेन इन्वेस्टर इंडिया में आएँगे, कब आएँगे, जब लगेगा कि इंडियन इकोनॉमी ज़्यादा अच्छा ग्रो करने वाले हैं, तो सारे बाहर वाले कहाँ आ जाएँगे, इंडिया में आ जाएँगे। उस केस में क्या होगा, वो डॉलर पहले बेचेगा क्योंकि डॉलर लेके आया है, डॉलर का सप्लाई क्या हो गया बताइए, बढ़ा, तो डॉलर का प्राइस क्या होना चाहिए, गिरना चाहिए। अब वो डॉलर बेच के रुपी लेके तो आ गए, अब रुपी से क्या करेंगे, क्या करेंगे रुपी से, ट्रेड नहीं करते वो लोग, इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है। मैक्सिमम जो होते हैं वो लोग इन्वेस्ट ही करता है। तो इन्वेस्ट करेगा तो क्या करेगा, यहाँ के कंपनी में पैसे लगाएँगे। यहाँ पे कंपनी में पैसे कैसे लगाएगा बताओ, आप रिलायंस का मालिक बनना चाहते हो कैसे बनोगे, उसके शेयर खरीद लो। कुछ लोग ये मान के चलते शेयर खरीद रहे मतलब जुआ खेल रहे, गलत सोच रहे हो, बिल्कुल ही ना, ना समझ है, ऐसे समझ जाओ आप। अगर कोई ये सोच रहे कि हम किसी कंपनी का शेयर खरीद रहे तो जुआ खेल रहे, वो ना समझ है, ऐसे समझ जाओ आप, ठीक है। आज के रेट पे रिलायंस जैसे कंपनी बनाना इस लाइफ में तो नहीं हो सकता, दो तीन पीढ़ी के बाद अगर बन जाए तो बात अलग है, है ना। तो आप मुझे बताइए, उतना अगर नहीं कर सकते हो लेकिन बने हुए रिलायंस के मालिक तो बन सकते हो ना, तो हो गया, जाओ उसका शेयर खरीद लिया, आप मालिक को कैसे मालिक है, कल के रेट पे वो कमाएँगे, उस जितना भी आपको वो कमा रहा है, इसका मतलब आपका जितना परसेंटेज हिस्सेदारी है उतना तो आप भी कमा रहे हो, वेरी सिंपल। तो हम कह सकते हैं कि वो इक्विटी, क्योंकि किसी कंपनी का मालिक बनेगा तो इक्विटी शेयर खरीदेगा वो, तो इक्विटी शेयर खरीदेगा तो डिमांड बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? बढ़ेगा। तो डिमांड बढ़ेगा तो स्टॉक मार्केट क्या होंगे आपका, अप होगा। मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ, ये थोड़ा सा आपका एक्सेप्शन दिख जाएगा 2020 के बाद, ठीक है। 2020 से 2022 की जो सिस-, जो फेज है ये इसके लिए थोड़ा सा आपको एक्सेप्शन दिखेगा। उसके पहले तो आपको कहीं पे भी जाके मैच करा लो, क्लियरली आपको मार्केट में दिखेगा ये चीज़। क्या दिखेगा? मार्केट अगर बढ़ रही है तो आपका डॉलर का प्राइस क्या हो रहा होगा, घटते हुए दिखेगा आपको। बात समझ में आ गई? वापस आइए, एग्जैक्टली यही चीज़ है। हाँ, मैंने इसका रीज़न भी दे दिया कि अभी दो साल में क्यों नहीं दिख रहा है, क्योंकि उसका इतना इम्पैक्ट नहीं रह गया है किस पे, मार्केट पे, जितना डीआईआई और रिटेलर का है। रिटेलर का पार्टिसिपेंट बहुत ज़्यादा हो गया है, ठीक है। रिटेलर का पार्टिसिपेंट बहुत ज़्यादा हो जाने की वजह से ये थोड़ा सा हल्का पड़ चुका है मार्केट में, ऐसे समझ जाओ, ये हल्का पड़ चुका है, इसलिए उनका इंपैक्ट बहुत ज़्यादा हमारे करेंसी पे नहीं दिख पाता है। इंडियन इकोनॉमी अगर एक्सपेक्टेड टू ग्रो लेस, इसमें थोड़ा बुरा होने वाला है, स्लो डाउन होने वाला है, रिसेशन होने वाला है, क्या होगा बताइए? लोग डिसइन्वेस्टमेंट करेंगे, शेयर बेचेंगे, मार्केट नीचे जाएगा, फिर पैसे लेके कैसे जाएगा, डॉलर खरीद के डिमांड बढ़ेगा, पैसे लेके जाएँगे। इसका मतलब यहाँ से क्लियरली दिख रहा होगा कि जब इक्विटी मार्केट डाउन जाएगा तो डॉलर अप्रिसिएट करेगा। आगे मैं आपको दिखाऊंगा जब फॉरेन क्या कहते हैं पोर्टफोलियो वगैरह में इक्विटी मार्केट का डॉलर के साथ आपको मैक्सिमम टाइम इन्वर्स रिलेशन चलता है, ठीक है, मैक्सिमम टाइम होता है, एक्सेप्शन हमेशा हर जगह प्रिवेल करता है। From above we can say Indian stock market movement is inversely related to foreign currency fluctuation, ठीक है, दो साल को छोड़ के, टू ईयर को छोड़ के, रिटेलर पार्टिसिपेंट पढ़ने की वजह से, ठीक है, यहाँ तक ओके। अब आते हैं आगे, अब आते हैं हम लोगों का रिस्क एनालिसिस। अभी तक हम लोगों ने करेंसी के रिगार्डिंग कुछ जाना, अभी तक हमने जो भी कुछ पढ़ा है करेंसी के रिलेटेड कुछ हमने बेसिक्स जाना, कहाँ कहाँ कौन कौन सी करेंसी यूज होते हैं, करेंसी कैसे कोट किया जाता है, करेंसी कैसे अप्रिसिएट होता है, करेंसी कैसे डेप्रिसिएट होता है, क्यों अप्रिसिएट होता है, क्यों डेप्रिसिएट होता है, थोड़ा थोड़ा सा हम लोगों ने बैकग्राउंड इसकी जाना।
अब देखते हैं हमने क्या बोला था, कौन सी चैप्टर पढ़ रहे हैं हम लोग, foreign exchange risk management. Foreign exchange पे हमने कुछ डिटेल जान लिए, अब हम किस पे आते हैं, रिस्क पे, और देन किस पे जाएंगे, मैनेजमेंट पे, और यही सब करते हुए तब उसके बाद हम क्वेश्चन पे आना शुरू हो जाएंगे। तो चलिए रिस्क एनालिसिस करते हैं हम लोग इसको। अब हम इधर लिखते हैं, उधर छोड़ दो, पता चला कि पता ही नहीं चलेगा क्या हम बोलना चाह रहे हैं। आइए रिस्क एनालिसिस पे देखिए, आपको इतना पता है कि फॉरेन करेंसी का रिस्क कब आता है, जल्दी बोलेंगे नहीं मज़ा नहीं आएगा। फॉरेन करेंसी का रिस्क कब आते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं बोलेंगे जब फॉरेन करेंसी की इन्वॉल्वमेंट होगी हमारे ट्रांजैक्शन के अंदर। पेमेंट रिसीट में अगर फॉरेन करेंसी का अगर इन्वॉल्वमेंट हो गया तो रिस्क हो जाएगी, चाहे वो एक्सपोर्ट हो, चाहे वो इंपोर्ट हो, चाहे वो इन्वेस्टमेंट हो, चाहे वो बोरोइंग भी हो सकता है। ओके, कोई भी ट्रांजैक्शन हो सकता है, किसी भी ट्रांजैक्शन के अंदर अगर लेना देना फॉरेन करेंसी हो देन रिस्क आता है। उसी चीज़ों को हम एनालाइज करते हैं। थोड़ा देर के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। हम एग्जाम्पल ये लेते हैं कि दो पार्टी के बीच में ट्रांजैक्शन होता है। एक है मिस्टर इंडिया, वो नहीं है जो गायब हो जाता है, ठीक है। नेम हम ऐसा रखते हैं ताकि सुनते ही समझ आ जाए। अब मिस्टर राम मिस्टर श्याम रखेंगे तो बार बार सोचना पड़ेगा, राम इधर से है श्याम उधर से है। अब बोलेंगे नहीं ऐसा नहीं, कुछ ऐसा नाम रख देंगे जो उधर से ऐसे हो जाएगा, तो क्या फ़र्क पड़ता है, मैं मिस्टर इंडिया मिस्टर यूएसए ही रख देते हैं, कोई बुराई थोड़ा ना है। हाँ जी, अब देखिए दो के बीच में ट्रांजेक्शन होगा, कोई भी ट्रांजेक्शन एक्सपोर्ट इंपोर्ट या लोन इन्वेस्टमेंट जो भी हो, हम यहाँ पे मान लेते हैं चलो ठीक है मिस्टर इंडिया ने जो है मिस्टर यूएसए को यूएसए से इंपोर्ट किया, तो इंपोर्ट किया तो अब क्या होगा, ध्यान से सुनिएगा, क्या यहाँ पे इनवॉइस बनाए जाएंगे? बिना इनवॉइस की तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट नहीं होगी ना, होगी। इनवॉइस जब बनेंगे, अब बस इधर नोटिस करते रहेंगे, इधर ध्यान देते रहेंगे, ज़्यादा रजिस्टर के पीछे मत भागेंगे, वो आपको सब लिखा हुआ रहेगा, इसलिए जानबूझ के मैंने ओपन कर लिया है कि एग्जैक्टली वही एग्जांपल ले लूँ ताकि आपको लिखने की जरूरत ना पड़े, ठीक है। अब मुझे बताइए इनवॉइस बनाए जाएंगे, कौन सी करेंसी में इनवॉइस बनेगा? डॉलर। क्यों? वो ज़्यादा पॉपुलर है इसीलिए मे बी। चलो ठीक है, थोड़ा देर के लिए हम डॉलर में बना देते हैं। कितना डॉलर? कोई भी हम अमाउंट ले लेते हैं, मान लीजिए हंड्रेड डॉलर का बन गया। क्या इसमें रुपी का इनवॉइस नहीं बन सकता था क्या? बन सकता था, बन सकता था, हाँ बन सकता था, याद रखिएगा, ऐसा नहीं कि नहीं बन सकते थे, बन सकते थे, लेकिन अभी हमने ले लिया हंड्रेड डॉलर का।
क्रेडिट पीरियड भी आता होगा, आता होगा। वैसे बता दूं, क्रेडिट पीरियड बिना एलसी का नहीं मिलता है। जब तक अगर यहाँ के बैंकर, यहाँ के बैंकर अगर उसको अश्योरेंस ना दे दे कि तुम्हें टाइम पे पैसे मिलेगा, तो ये भरोसा नहीं करेगा इस पे। क्योंकि जब एक कंट्री में भरोसा नहीं होता है, दूसरे कंट्री में कहाँ से कंट्रोल करेगा। देखते हो जब किसी को फ्रॉड करना होता है तो कहाँ भागता है, विजय माल्या, नीरव मोदी कहाँ भाग जाते हैं? बाहर। भाई बाहर क्यों भागे, क्या बाहर पकड़ नहीं सकते क्या? बताओ। कहते एक कंट्री का दूसरे कंट्री पे कंट्रोल नहीं होता है, वो तभी कंट्रोल आएंगे जब वहाँ के जो गवर्नमेंट होंगे उनको हेल्प करेगा। अदरवाइज तो देखते हो सबको पता है तो पकड़ के ले आता। जब तक वो कंट्री का गवर्नमेंट हेल्प नहीं करेगा तब तक कुछ नहीं होने वाला है। तो इनको भी पता है ये बात कि भाई अगर भाग गया, अगर पैसे नहीं देगा तो हम उसको क्या कर लेंगे। तो एक चीज़ याद रखिएगा, रियल लाइफ में इंपोर्ट जब होती है तो उसके अंदर अश्योरेंस जाता ही जाता है। और अश्योरेंस ही नहीं, यहाँ के जो बैंकर है ना, ध्यान से सुनते रहिएगा, यहीं के बैंकर वो उनको पेमेंट भी करता है। किसको? मिस्टर यूएसए को पेमेंट बैंक ही करेगा उनको, और फिर इनसे ये पैसे ले लेगा। यानी कि अगर डॉलर हंड्रेड पेमेंट करना है तो डॉलर हंड्रेड बैंक पेमेंट कर देगा उनको, और इनसे यहाँ पे रुपी ले लेगा। कब? छः महीने बाद। तो ये होता है एलसी का ट्रांजैक्शन, लेटर ऑफ क्रेडिट के थ्रू ये इंपोर्ट होते हैं। जितने भी ट्रांजैक्शन आज के रेट पे रियल लाइफ में देखोगे वो एलसी के थ्रू ही होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे बट हम लोग जो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, कोई ज़रूरी नहीं वहाँ पे एलसी होगा नहीं होगा, वो कुछ बताता ही नहीं है। तो हम ये अज्यूम करके चल लेते हैं कि ईमानदार है, पेपर पे सबको हम ईमानदार रखते हैं, ठीक है। रियल लाइफ में बेईमान हो सकता है लेकिन पेपर पे ईमानदार होते हैं, ऐसे समझ जाओ। तो हम ये क्या मान लेंगे कि ये भी ईमानदार है, इसी को ईमानदार होना है, उसकी ईमानदारी की तो कोई बात नहीं है। हाँ, उसको भी ईमानदार होना पड़ेगा, सही सामान भेजना पड़ेगा, पता चला डिफेक्टिव सामान भेज दिया तो फिर वो भी गड़बड़ है। तो हम ये मान लेते हैं पेपर पे भी कि सारे लोग ईमानदार हैं, और हम ये अज्यूम करते हैं कि कोई भी पार्टी फॉरेन करेंसी होल्ड नहीं कर सकता है क्योंकि गवर्नमेंट अलाउ नहीं करता है। वैसे गवर्नमेंट अलाउ करता है आपको, जैसे फेमा में लिखा हुआ है, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट में आपका ये लिखा हुआ है कि किसी पार्टी के पास डॉलर टू थाउजेंड के इक्विवेलेंट अगर अमाउंट आता है तो वो होल्ड कर सकता है, है ना। लेकिन हम क्या मान के चलेंगे, ना ना, वो दो हज़ार भी नहीं होल्ड कर सकता है। अगर पाँच सौ रुपये का भी अगर कोई इनवॉइस अमाउंट मिलेगा तो हम ये मान के चलेंगे कि वो होल्ड नहीं कर सकता है, ठीक है। चलिए अभी एलसी भी हटा देते हैं, हम मान लेते हैं ईमानदार है, लोगों को भरोसा है, कोई एलसी एग्रीमेंट नहीं है। जब एलसी आएगा उसको हम सेपरेटली पढ़ेंगे। अब मुझे बताइए, मिस्टर इंडिया को सिक्स मंथ पे कितना देना है जी? हंड्रेड डॉलर देना है। कब देंगे? छः महीने बाद देंगे। सिक्स मंथ पे इनको डॉलर हंड्रेड देना है। कहाँ से आएगा डॉलर इनके पास? मिस्टर इंडिया के पास। मैंने क्या बोला, गवर्नमेंट इसको अलाउ नहीं करता है डॉलर होल्ड करने को। कुछ लोग ये बोलते हैं कि सर पहले एक्सपोर्ट किया होगा ना, वहां से पैसे आया होगा, किसके पास? मिस्टर इंडिया के पास। वो रखा होगा अपने घर में। अरे नहीं रख सकता हो घर में पैसे, ठीक है। तो क्या करेंगे अब बताओ जल्दी से।
परचेज करेगा। ग्रेट। एक चीज दिमाग में रख लो कि कभी भी पेमेंट करना है, रिसीव होना है, वो आपको कन्वर्जन कराना ही पड़ेगा क्योंकि आपके पास मजबूरी है, गवर्नमेंट की रेस्ट्रिक्शंस है। ओके, तो अब मुझे बताइए मिस्टर इंडिया को क्या करना पड़ेगा? डॉलर खरीदना पड़ेगा। ये गया बैंक में और बैंक को बोलता है मुझे डॉलर खरीदना है। बहुत अच्छा, ठीक है। डॉलर जब खरीदने जाएगा देगा क्या इसको? रुपीस देंगे। अब मुझे बताइए डॉलर जब वो खरीदने जाएंगे तो डॉलर का रेट तो मार्केट में हर सेकंड फ्लक्चुएट होता है। जैसे मैंने दिखाया डिमांड सप्लाई आ रहा है, वो जो पोर्टल आपको दिखाया था वहां पे क्या हो रहा है, हर सेकंड बढ़ता है घटता है। अब मुझे बताइए छः महीने बाद एक डॉलर का रेट हमारे पास 80 होगा या 70 हो, सॉरी 80 तो अभी है ही, ठीक है, 80 होगा या 90 तक पहुंच जाएगा, ये कौन जानता है? सोच के देखो, ये तो कोई नहीं जानता है। अभी कोई रेस-, कोई अनाउंसमेंट आ जाएंगे, कोई इस तरीके का आ जाएगा, 80 से हो सकता है 90 भी पहुंच जाए, हो सकता है कुछ अच्छा हो जाए 70 तक भी पहुंच सकता है, डिपेंड करता है कैसा है। तो अब मुझे बताइए ये तो किसी को नहीं पता है छः महीने बाद क्या होगा, है ना? ओके, अब हम क्या पढ़ रहे हैं अभी ध्यान से देखिए, रिस्क। रिस्क हमेशा याद रखिएगा पास्ट में नहीं आते, रिस्क हमेशा कब आता है? फ्यूचर में आते हैं। यानी कि छः महीने बाद जो होने वाले हैं ना उससे रिस्क आएगा, ठीक है। इसका मतलब आज तो हमें क्या करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा कि क्या होने वाला है। चलो दो मिनट के लिए हम सोचते हैं कि क्या होगा तो इसको रिस्क आएगा। यानी कि रिस्क के लिए नॉर्मली पहला दिमाग में क्या आता है, लॉस ना हो जाए। बताओ लॉस इसको कब होगा, जल्दी जल्दी बताओ। 90 पे, 80 पे, 70 पे? 90 पे, बहुत बढ़िया। 90 पे इसको नुकसान होगा, यानी कि अगर 70 हो जाए तो बहुत बढ़िया। क्यों बताइए, देखो जेब से क्या निकलेगा, जेब से क्या निकलेगा, ये देखो एरो पे ध्यान रखना, मेरे साथ हो तो इस एरो पे बहुत बढ़िया से ध्यान दीजिएगा। क्या इस देखो जेब से सिर्फ 70 जाएगा, मतलब ये एप्पल सस्ता खरीदोगे, एप्पल सस्ता हो जाए तो बढ़िया, एप्पल महंगा हो जाए तो बुरा। यानी कि इंपोर्टर के लिए कब बुरा होता है, जब, जब एप्पल यानी कि डॉलर, जबकि फॉरेन करेंसी महंगा हो जाए तो बुरा होगा, ठीक है ना। फॉरेन करेंसी महंगा हो जाए मतलब क्या हुआ बताइएगा, अपना करेंसी। वैसे मैं सोचने को बोला नहीं था, फिर भी थोड़ा देर के लिए सोच लेते, कोई बुराई नहीं है, क्वांटिफाई नहीं करना है हमें। 70 से 90 चला जाए मतलब अगर अपने करेंसी डेप्रिसिएट करे तो इंपोर्टर को क्या है, <coughs> नुकसान। <coughs> ओके, एक मिनट के लिए एक्सपोर्ट कर दे, चलो एक्सपोर्ट कर देते हैं, बदल देंगे फिर हम दो मिनट में। आइए अभी थोड़ा सा ये बड़ा वाले लाइन रख लो, ये भूल जाओ, ये हो जाता है एक्सपोर्ट हो गया, मान लो एक्सपोर्ट लिखा है मैंने, अब क्या होगा बताइएगा।
पैसे आएंगे। ये क्या होगा बताइए? डॉलर अब आपको यहाँ से ये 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 इधर देना पड़ेगा, ये भूल जाओ। जब डॉलर देना है तो अब जेब में क्या होगा बताइए? आएगा। 90 आना अच्छा या 70 आना अच्छा? 90 आना अच्छा। अब देखो ध्यान से, अगर डॉलर करेंसी एप्रिसिएट कर जाए तब तो बढ़िया होता, खुश होता ये, यानी कि एक्सपोर्टर ये चाहता होगा कि डॉलर 90 पे चला जाए, यानी कि हमारे करेंसी डेप्रिसिएट कर जाए। अभी थोड़ा देर पहले मैंने बोला था कि जब जब यूएस के सॉरी जब चाइना के मार्केट जब दो दिन लोअर सर्किट लगे थे, दो दो दिन मार्केट में दस दस परसेंट की डाउन साइड हुई, उसका भी न्यूज़ है, बट अब वो देखते कितना देख पाएंगे। जब हुआ था तो उस टाइम चाइनीज जो आ, क्या कहते हैं सेंट्रल बैंक है, वो अपने कंट्री करेंसी को डेप्रिसिएट करना शुरू कर दिया। बोलते कोई बात नहीं, डेप्रिसिएट कर दो। अब कैसे, क्यों डेप्रिसिएट कर रहे हो भाई तुम? क्योंकि वो कहते हैं हमारा जो है सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट हो रहे हैं, एक्सपोर्ट कम होने लग गया, एक्सपोर्ट को बढ़ावा देना है। एक्सपोर्टर चाहता है क्या करे, देखो एक्सपोर्ट तो उतना ही का हुआ ना, लेकिन जेब में कितना आया? <coughs> 90। आगे सब रिलेशन पढ़ेंगे कि जब कोई एक करेंसी जब अप्रिसिएट डेप्रिसिएट करते तो हमारे रिटर्न वहां से भी आता है। एक तो जो यहाँ से प्रॉफिट होगा वो तो होगा ही होगा, और ये जो करेंसी डेप्रिसिएट किया उससे भी आपका प्रॉफिट हो गया। बात समझ में आ गई? इसका मतलब करेंसी का डेप्रिसिएट होना एक्सपोर्टर के फेवर में है, जबकि करेंसी का एप्रिसिएट होना इंपोर्टर के अगेंस्ट है। हमारे इंडिया में ज़्यादा एक्सपोर्ट होता है, इंपोर्ट होता है, ध्यान से उस हिसाब से भी कंट्री डिसीजन लेते हैं, ज़्यादा इंपोर्ट या ज़्यादा एक्सपोर्ट। इंपोर्ट, ट्रेड डेफिसिट चलती है, तो अगर इंपोर्ट ज़्यादा है तो इंडिया के फेवर में हमेशा वो रहेगा जो कि इंडियन करेंसी अप्रिसिएट करते रहे तो फ़ायदा रहेगा। याद रखिएगा, इंपोर्ट ज़्यादा होती है यहाँ पे, तो बताइए उस केस में ये बेकार की चीज़ है, ये बुरा है, ये बुरा है, क्योंकि जेब से क्या हो रहा है बताइए, ज़्यादा 90 जा रहा है, यानी कि इंपोर्टर को ज़्यादा पेमेंट करना पड़ रहा है, बुरा सिचुएशन है। इंडिया में ज़्यादा इंपोर्ट होती है, आपको कहाँ पे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट ज़्यादा है वो आप देख लोगे, ट्रेड डेफिसिट या ट्रेड सरप्लस है उससे चेक कर लीजिए आप। अगर इंपोर्ट ज़्यादा है तो हमेशा चाहेगा, ज़्यादा लोग चाहेगा कि 90 पे ना जाए भाई, 70 पे आ जाए अच्छा। लेकिन जहाँ पे एक्सपोर्ट ज़्यादा हो रहा होगा जिस कंट्री में, जिसका ट्रेड सरप्लस होगा, वो क्या सोच रहा होगा, भाई ये हो जाए। तो आप देखिएगा यूएस सॉरी चाइना के जो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट हो रही थी, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग चाह रहा होगा कि अरे ये मान लो यहाँ पे ये चाइना है, 90 पे ही पहुँच जाए ज़्यादा बेटर है। तो इसीलिए कभी-कभी जो पॉलिसी होती है इस तरीके से गवर्नमेंट अपना बनाते हैं। ओके, वापस आते हैं, अब हम मुद्दे की बात पे आ जाते हैं। हमारा डेप्रिसिएट सॉरी ये अमाउंट हाई हो जाए तो हम क्या बोल रहे हैं, कि नुकसान होगा? चलिए अब आ जाइए इधर, देखिए हमने क्या बोला है। देखिए ये इनवॉइस बन गई, अब आप लोग अपने रजिस्टर पे भी चेक कर सकते हो। सिक्स मंथ के लिए इनवॉइस इंपोर्ट हुई, सिक्स मंथ टाइम पे पेमेंट करना है एक को, दूसरे को रिसीव होना है डॉलर हंड्रेड का। डॉलर हंड्रेड इसको क्या करना है, खरीदना है। ये परेशान है कि ये ज़्यादा ना हो जाए, देखो ज़्यादा ना हो जाए, ये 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 ज़्यादा हो जाएगा तो परेशानी है। और आपको पता है जिसकी क्वांटिटी में चेंज आता है वो एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन हम लोग नहीं सोचते, हम किसके लिए सोचते हैं, इसके लिए, प्राइस के लिए। प्राइस है, ये प्राइस है, तो हम कहते हैं ये जब महंगा होता है तो ये क्वांटिटी बढ़ता है। तो हम क्या बोल रहे हैं, वो परेशान है कि डॉलर करेंसी एप्रिसिएट ना हो जाए, यानी कि उसको रिस्क कब अराइज होगा, risk of high outflow in rupee, it will happen when dollar currency will appreciate. देखो ध्यान से, ये जब अप्रिसिएट होगा तो इसको नुकसान होगा। तो हमेशा इंडिया में जब बैठे हो तो इंडियन करेंसी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो ही मत, हमेशा किसके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, दूसरे करेंसी, कभी दिक्कत नहीं होएगा आपको। तो डॉलर करेंसी अगर अप्रिसिएट होगा तो इसको नुकसान होगा, कोई दिक्कत है किसी को नहीं। In this transaction mister India has to take corrective action to hedge. हमने कल ही बोला था ना, अगर अपने आप को बचाना है तो उसको हेज करना बोलते हैं, hedge to minimise the risk. यानी कि ये जो रिस्क था ना, इसको बचाओ। कैसे बचाओगे? आपको लग रहा है यहाँ पे ज़्यादा आउटफ्लो होने वाला है छः महीने बाद, तो वो जो छः महीने बाद की जो अनसर्टनिटी है ना, उसको बचाओ। बोलोगे कैसे बचाएंगे? हमारे पास इसके बहुत सारे टेक्निक्स हैं, वो हम आपको आपके आगे बताएंगे, अभी नहीं। ऐसे समझ जाओ, इसको बचाया जा सकता है। जैसे आप देखो, आपका एक एक्सपेक्टेड लॉस है। एक्सपेक्टेड लॉस क्या है कि एग्जाम में नुकसान ना हो जाए, या ऐसे भी डिफिकल्ट पेपर है, कम ना हो जाए, उसको हेज करने के लिए अभी क्लास में बैठे हैं, हेज ही तो कर रहे हैं हम। एक एक्शन जिससे नुकसान होने वाला है उसको बचाने के लिए हम एक्शन ले रहे हैं। अब आप मुझे बताइए, क्या कोई जरूरी एक्शन ले लिया तो आपका नुकसान बच ही गया? आप फेल नहीं कर सकते? कर सकते, कर सकते अगर नहीं पढ़ेंगे तो। एक चीज़ हमेशा याद रखिए, जितना अच्छा आप पढ़ लीजिए इतना तो क्लियर है, जब तक क्लास होंगे तब तक तो कभी 99% हम कह सकते हैं, 1% को छोड़ दो, आज तक 99% स्टूडेंट ने बोला है कि सर मज़ा आ गया, ठीक है। और इसमें से 50% एग्जाम टाइम में बोलते हैं कि सर ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से उसको देखना ही छोड़ दिए, क्योंकि खास करके होता क्या है, SFM जो होते हैं लोग दो दो तीन तीन साल पहले लेते हैं क्लास, पहला क्लास स्टार्ट करते हैं कौन सी, SFM, क्योंकि टाइम है आराम से, इसमें कोई चेंज आता नहीं है, इसको आराम आराम से पढ़ लेते। और मैं 50% की बात कर रहा हूँ, जब एग्जाम टाइम में बोलते सर जब पढ़ रहे थे उस टाइम तो कोई दिक्कत लग नहीं रहा था, तो हमने रिवीजन ही नहीं किया। अब दो साल अगर किसी चीज़ों को छोड़ दोगे तो क्या होगा बताओ, जीरो। अब तो बिल्कुल लग रहा है सब कुछ हम क्या कर रहे हैं, नया पढ़ रहे हैं। और यही रीज़न है कि मैक्सिमम बच्चे को जो मार्क्स नहीं आ पाता है वो बिल्कुल ही जीरो कर देने की वजह से। इसीलिए मैंने आप लोगों को समरी बुक दिया है कि इसको धीरे धीरे बीच बीच में क्या करते रहना, आप चेक करते रहना। चलो वापस आते हैं। मेरे एग्जाम के बाद जितना भी मैंने देखा है, जिसका इमीडिएट अटेम्प्ट होते हैं ना, उसका अच्छा मार्क्स आ ही जाता है। पीछे एक बार जब आईटीओ पे क्लास था, इनके फादर आए थे, एक सीएस ऑलरेडी सीएस बना हुआ बेचारे छः साल से पास नहीं हो पा रहे, इसको किसी तरीके से कर दो SFM में ही पास नहीं होता है, और SFM में लेके आया था सेवेंटी टू। अभी इस बार भी, अभी भी जो बना है एक स्टूडेंट है, कितने अटेम्प्ट से बिल्कुल बीच में छोड़ ही दिया है। उनको लगता था कि SFM अगर मेरा निकल जाएगा ना तो हो जाएगा, ठीक है। इस बार सिक्सटी एट आया है, उनके फादर भी आए थे, वो खुद भी आए कि सर SFM की वजह से, और वो तो कभी उसको पास तक नहीं कर पाया, बीस से ऊपर गया ही नहीं कभी। वो कहते पता ही नहीं चलता है, लगता था पहले कि हमें सब आता है, बट जब उसको जब गहराई में जानने की कोशिश करते हैं तो लगता है नहीं पहले से हमें नहीं आता। तो हमेशा एक ही चीज़ है, जब तक आप कंपैरिजन नहीं करोगे ना तो आपको अच्छा और बुरा पता ही नहीं चलता। अच्छा बुरा कब पता चलेगा? ज़्यादातर केस में वो लोगों को ज़्यादा अच्छा पता चलता है क्योंकि वो पहले से क्या करा होता है, पढ़ा होता है, तो लगता है नहीं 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 बहुत सारे चीज़ें इसमें, तो एक ही चीज़ है। जबकि उसको मैं बताऊँ हंड्रेड परसेंट क्लास भी नहीं कंप्लीट कर पाया, उसका सर्जरी हो गया था बीच में, ठीक है, क्लास के दौरान ही फास्ट ट्रैक बैच में वो भी सर्जरी हो गई तो कर भी नहीं पाया। और अभी आए थे परसों पापा के साथ कि अरे अब पास हो गए, तो ये SFM की वजह से सिक्सटी एट मार्क्स लेके आया। चलो वापस आते, कहाँ थे हम लोग? <clears throat> हम बात कर रहे थे कि रिस्क की। हाँ जी, अब ये मुझे बताइए इसमें, चलो एक बार जनरल एंट्री डाल के चेक कर सकते हैं क्या? कर ले, चलो करते। अच्छा इसके लिए तो सोचा ही नहीं हम लोगों ने फ्लो फ्लो में, इसके लिए सोचो आप। इसके पास पेमेंट आना है, कौन सी करेंसी है जल्दी बोलो? डॉलर करेंसी, डॉलर करेंसी आ गए, ओके। कन्वर्जन करना है, क्यों नहीं करना है भाई? डॉलर आया डॉलर रख लो, डॉलर आया डॉलर रख लो, कोई हेजिंग की जरूरत है? नो रिस्क नो हेजिंग, ठीक है। तो वही चीज़ है। एक और भी बात, हेजिंग कर लिया मतलब ये हमेशा ये मत सोचना कि लॉस होगा ही नहीं। कुछ लोग तो ये मान के चलते सर हेज कर लिया तो हमारा लॉस क्यों होगा? अरे हेज किया मतलब हमने अपने हिसाब से ये सोचा कि यहाँ पे जो अनसर्टनिटी है ज़्यादा होने की उसको हम लोग कम कर दे, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको कम कर दिया इसका मतलब आपका बिल्कुल लॉस नहीं होगा। ये गलती गलत फहमी ने मत रखना कि हेज का मतलब लॉस नहीं होता है। जहाँ पे लॉस नहीं होता है सिर्फ प्रॉफिट ही प्रॉफिट हो ना, तो उसको हेजिंग नहीं बोला जाता है, उसको आर्बिट्रेज बोला जाता है। क्या बोला जाता है? आर्बिट्रेज। आर्बिट्रेज भी एक एक्शन है, उसके अंदर कभी लॉस हो ही नहीं सकता। उसके अंदर कुछ भी हो जाए, अगर डॉलर का रेट सेवेंटी हो जाए या डॉलर का रेट नाइन्टी हो जाए, दोनों कंडीशन में अगर मुझे प्रॉफिट ही प्रॉफिट है तो वो एक्शन जो होते हैं उसको आर्बिट्रेज बोला जाता है। वो भी हम पढ़ेंगे आगे, हम आर्बिट्रेज भी पढ़ते हैं। तो आर्बिट्रेज में और हेजिंग में डिफरेंस है। हेजिंग में हम क्या करते हैं, जो होने वाले लॉस है ना उसको हम लोग मिनिमाइज करने की कोशिश करते हैं, लेकिन फिर भी हमारा कुछ लॉस उसमें हो सकता है, ठीक है। चलिए तो यहाँ तक हो गए। हाँ जनरल एंट्री डालो ना फटाफट, ऐसे रफली हम लोग करते हैं। मिस्टर इंडिया ने जब इंपोर्ट किया होगा तो क्या करा होगा बताइएगा? ये डाला, ये डाला, ये नीचे डाला, ये देखो जब इंपोर्ट किया तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया था क्या? नहीं, इंपोर्ट किया था। मिस्टर यूएसए के पॉइंट ऑफ व्यू से डाला है पहले मैंने। मिस्टर यूएसए ने एक्सपोर्ट किया, एक्सपोर्ट किया, सेल है उसके लिए। आप मुझे बताइए मिस्टर यूएसए कौन सी करेंसी में अपना बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करेगा? थोड़ा जल्दी, डॉलर करेंसी में। मिस्टर इंडिया को डेबिट देगा, हाँ, क्योंकि उनसे पैसे लेना है, ठीक है, हंड्रेड एज ऑन टुडे। छः महीने बाद उसके जेब में पैसे आ गए, बैंक ने, बैंक में उनके पास पैसे आ गए, मिस्टर इंडिया को क्रेडिट दे दिया जो डेबिट दिया था आपने, इसका बुक्स ऑफ अकाउंट क्या हो गया, खत्म। कोई कन्वर्जन कराना पड़ा? कोई नहीं, कोई लॉस गेन नहीं मिस्टर यूएसए के, no risk with currency fluctuation. मतलब करेंसी फ्लक्चुएशन हुआ होगा लेकिन उसको कोई फर्क नहीं पड़ा, फर्क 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 नहीं पड़ा। मिस्टर इंडिया के लिए सोचिए, आज 75 का रेट है, मान लीजिए 85 का रेट होने वाला है। अभी मैंने क्या बोला था, कब रिस्क आएगा बताइए? जब ये रेट बढ़ेगा, अप्रिसिएट होगा फॉरेन करेंसी तो इंपोर्टर को नुकसान होती है। ओके, तो अब मुझे बताइए इस केस में क्या हुआ, 75 का रेट आज है तो इंपोर्ट कितने में बुक करेगा, इंपोर्ट कितने में बुक करेगा बताइए? 75 के रेट से, क्योंकि इंडियन जो होता है ना किस करेंसी में बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करता है, रुपी करेंसी में, ठीक है। तो मिस्टर यूएसए, मिस्टर यूएसए को हमने लाइबिलिटी यानी कि हमने बोला कि इनको पेमेंट करना है हमें कितने का, 7500, ये हमने अपना इंपोर्ट को रिकॉर्ड कर दिया। एक चीज़ याद रखिएगा, आज के रेट पे जब हम लोग इंपोर्ट रिकॉर्ड करते हैं ना यहाँ पे इंडिया में, तो उसके लिए कौन सी एक्सचेंज रेट यूज करते हैं ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। आज के तो करेंगे, लेकिन कौन सी रेट, बैंक वाले रेट, आरबीआई वाले रेट, कस्टम वाले रेट, क्योंकि सबका अलग अलग रेट है। आपको बता दूं बैंक का रेट हर दिन फ्लक्चुएट होता है, आरबीआई जो रेट आपको देते हैं ना हर दिन फ्लक्चुएट होगा वन वन थर्टी पे। आपने देखा कितने बजे आरबीआई रेट देते हैं, 1:30 को। सैटरडे संडे को रेट नहीं देता है आरबीआई, क्यों बताइए? क्योंकि मार्केट सैटरडे संडे बंद होता है। क्योंकि आरबीआई को रेट जो देना है वो अपने मर्जी से नहीं देगा, जो डिमांड सप्लाई क्रिएट हुई है मार्केट में उसी को बेस बना के वो क्या करते हैं, आपको कोट करके देते हैं कि आज का ये रेट ले लो, है ना। तो सैटरडे संडे तो मार्केट बंद है, तो सैटरडे संडे वही रेट चलता है जो आपको फ्राइडे को दिया गया है। फ्राइडे को 130 पे जो रेट आपका हो गया वही सैटरडे भी अप्लाई होंगे। संडे, आप संडे तो बैंक बंद ही होता है तो बैंक का रेट तो अप्लाई होगा नहीं, लेकिन संडे को इंपोर्ट हो सकता है कि नहीं हो सकता है, एक्सपोर्ट हो सकता है कि नहीं हो सकता है। तो उस केस में कुछ लोग जो होते हैं आरबीआई के रेफरेंस रेट को यूज करके भी अपना ये रेट कन्वर्ट करता है, ठीक है। और कुछ लोग कस्टम वाले भी यूज करते हैं। और आपको पता है कस्टम वाले कितने दिन पे अपना रेट रिवाइज करता है, एक महीने पे। पढ़े नहीं, आईडीटी में नहीं पढ़ा, पढ़ाते पढ़ते होंगे। 1 मंथ तक वो एक ही रेट लेके चलता है, यानी कि एक रेट उसने आज अगर फिक्स कर लिया तो एक महीने तक उसका एक ही रेट चलता रहेगा। अब बड़ी मुश्किल है बताओ, हम अगर यहाँ इंपोर्ट कर रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा, हमने इंपोर्ट किया, मान लीजिए आरबीआई का रेट चल रहा था आज 80 का, चलो 75 लिया हमने, 75 ही रख देते हैं। आरबीआई ने बोला था 75, हमने 75 पे इंपोर्ट बुक कर दिए। ऑडिटर आता है, कहते हैं चलो देखते हैं इंपोर्ट की डॉक्यूमेंट तो आई होगी कस्टम से, उसमें चेक करते हैं, कस्टम वाले तो उसका वैल्यूएशन उसने अपने रेट से कर रखा होगा। बात समझ में आई? क्योंकि एक क्वेश्चन है जिसमें आपको कस्टम वाले रेट दे रखा है और बैंक वाले रेट भी दे रखा है। आप एक चीज़ याद रखिएगा, क्वेश्चन के अंदर अगर कोई इन्फॉर्मेशन दिया गया तो यूज करने के लिए दिया गया है। नॉर्मली क्वेश्चन के अंदर कस्टम का रेट मिलता ही नहीं। अरे एक ही क्वेश्चन है अभी तक, आप सोचो ध्यान से, जबकि हर क्वेश्चन में होना चाहिए था कस्टम का रेट। आज के रेट पे रियल लाइफ में अगर कस्टम का रेट किसी के पास होगा ना तो कस्टम के रेट पे इंपोर्ट अपना जो बुक्स ऑफ अकाउंट क्या करते हैं, मेंटेन करता है। देखना थर्टी फर्स्ट मार्च के लिए उनके पास कस्टम का रेट नहीं होता है। ध्यान से देखो, आपने मान लीजिए, मान लीजिए फर्स्ट मार्च को इंपोर्ट किए, है ना, फर्स्ट मार्च को इंपोर्ट किए, तो जब इंपोर्ट किए उस टाइम तो आपके पास कस्टम का रेट था, कस्टम के रेट के बेसिस पे क्या कर दिए, इंपोर्ट बुक कर दिए। अब आपके accounting standard, Indian accounting standard जो भी है क्या कहता है, थर्टी फर्स्ट मार्च को जो हमारे सामने रेट है उस रेट के बेसिस पे आपको अपना एसेट्स या लाइबिलिटी को रिवाइज करनी है, यही कहते हैं ना। अब एएस में तो यही हुआ करता था, इंडिया में बदल गया हो तो ना पता हो मुझे, भाई इंडिया में क्या हो जाएगा वही रहेगा। थर्टी फर्स्ट मार्च को अपने एसेट्स और लाइबिलिटी को रिवाइज करते हो कि नहीं करते हो, जो फॉरेन करेंसी से लिंक है, करते हैं। अब आप मुझे बताइए थर्टी फर्स्ट मार्च को तो हम कस्टम का रेट नहीं उठाएंगे भाई, हमारा कोई कस्टम से लिंकेज ही नहीं था, तो उस दिन हम कौन सी रेट उठाते हैं, आरबीआई का रेफरेंस रेट उठाते हैं। तो यहाँ पे कुछ लोग कंफ्यूज रहते हैं कि सर कभी हम आरबीआई रेट लेते कभी, अरे जहाँ पे जो रेट अवेलेबल है उसी से करोगे ना आप। थर्टी फर्स्ट मार्च का थोड़ा ना इंपोर्ट और एक्सपोर्ट हुआ था आपका, जो कस्टम का रेट लोगे आप, तो वहाँ पे हम कस्ट आरबीआई का रेट उठा के और फिर अपने लाइबिलिटी को रिवाइज कर देते हैं और फिर वहाँ पे देखते हैं कि हमारा कितना एसेट्स लॉस और गेन हुआ, वो आप अपना रिकॉर्ड करके चलते हो, जो आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कहता है। चलो वापस आते, तो यही चीज़ हम कह रहे हैं कि अगर क्वेश्चन के अंदर कस्टम का रेट मिले तो आप ये इंपोर्ट किसका बुक, किस पे बुक करना, कस्टम पे बुक करना, क्योंकि ऑडिटर के लिए और ज़्यादा आसान हो जाता है। भाई कस्टम वाले जो कहता है वही मान लेते हैं ना, ज़्यादा बेटर है। भाई कस्टम वाले जो बोला वो ज़्यादा बेटर है ना कि इतने वैल्यू का तुमने इंपोर्ट किया, खत्म। तो इंपोर्ट रिकॉर्डेड टुडे कितने पे कर दिया, सेवेंटी फाइव पे। चलिए तो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो गया। अब क्या होता है बताइए, छः महीने बाद अब जब पैसे आएगा तो उस टाइम तो कोई कस्टम से लिंक नहीं होगा ना, उस टाइम तुम्हारे बैंक में आएंगे। अब आप मुझे बताइए, आएंगे नहीं, जाना पड़ेगा, देना पड़ेगा ना, इंपोर्ट किया ना, पेमेंट करोगे, रेट कितना पे हो गया बताइए, एटी पे। देना कितना है सामने वाले को, भाई आपको रुपी नहीं लेने वाला है वो, आपको उसको डॉलर खरीद के देना पड़ेगा। एटी पे खरीदने जाएंगे, एट थाउजेंड हो गए। मिस्टर यूएसए को हमने दिया कितना बताइए, हमने दिया है हंड्रेड डॉलर, यानी कि हमारे जेब से तो एट थाउजेंड निकला है ना, है ना, लेकिन उसके हमने क्रेडिट लाइबिलिटी कितना था हमारे पास, तो हम तो उसके बुक्स को नील करेंगे, तो हम डेबिट कितने से करेंगे बताइए, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से। तो ये जो फाइव हंड्रेड है वो कहाँ गया, ये आपका एक्सचेंज का लॉस हो गया और ये आपके प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट हो गया। और जो खर्चा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट होते हैं उस पर टैक्स का बचत भी होते हैं, हाँ या ना। तो आपको पता है आपके खर्चे फाइव, आपकी कॉस्ट फाइव हंड्रेड नहीं आएगी एक्सचेंज लॉस। मान लीजिए थर्टी परसेंट का अगर इसमें टैक्स का सेविंग होता है तो आपका सिर्फ सेवेंटी परसेंट ही जो ना आपका नेट कॉस्ट है, एक्सचेंज लॉस आपका फाइव हंड्रेड भी नहीं है। अब यहाँ पे हमने टैक्स की बात नहीं करा है क्योंकि थोड़ा सा इनिशियल लेवल पे थोड़ा ज़्यादा हो जाएगी, इसलिए हमने यहाँ पे बहस नहीं किया है। एक क्वेश्चन टैक्स पे भी है, एक ही क्वेश्चन, सोचो आप थोड़ा ध्यान से, इकलौता क्वेश्चन अभी तक इंस्टीट्यूट ने डाला है जिसके अंदर एक्सचेंज लॉस पे टैक्स का इंपैक्ट डाला हुआ है। बात समझ में आ गया? एक क्वेश्चन है जिसके अंदर किस पे क्या रेट दे रखा है, कस्टम का। अब मान लीजिए ये क्वेश्चन पुराना है, ध्यान से सुनिएगा, ये क्वेश्चन कौन सी है, पुराना है। अभी कुछ बच्चे ने मैसेज मेल किया था इंस्टीट्यूट को, आईसीएआई को, कि भाई तुमने तो अपना पुराना जो कोई सॉल्यूशन था वो सॉल्यूशन पे जब बच्चे ने सॉल्यूशन दिया, मतलब तुमने अपना ही सॉल्यूशन जब आरटीपी में दे रखा था उस पर जब क्वेश्चन पूछे सॉल्यूशन देते हैं तो तुम मार्क्स क्यों नहीं दिए।
आरटीपी के सिमिलर क्वेश्चन आप लोग को अगर ना पता हो तो ठीक है, अज्यूम कर लेते हैं कि आप लोगों को ये ना पता है, तो मैं बता दूं अभी कौन सी अटेम्प्ट हुई थी, नवंबर 22, छोड़ दो नवंबर 22, उससे पहले कौन सी थी, मई 22। मई 2022 में इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट की, इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का एक कैप्स फ्लोर कॉलर का एक क्वेश्चन आया था सीए में। ये क्वेश्चन फर्स्ट टाइम पूछा था इंस्टीट्यूट ने 2014 के आरटीपी में, फिर उसको रिवाइज किया था 2019 के आरटीपी और एमटीपी में, ठीक है। और इस पे मैंने वीडियो भी बना के पहले से ही डाला हुआ है। यहाँ से मैं यहाँ तक तो पढ़ाया ही नहीं क्योंकि क्वेश्चन ही गलत था, सॉल्यूशन भी गलत था, तो मैंने बोला ये क्वेश्चन आ नहीं सकता। 2019 में इंस्टीट्यूट ने अपने क्वेश्चन को एटलीस्ट करेक्शन कर लिया, क्वेश्चन को करेक्शन करके अपना एक सॉल्यूशन दिया। अब वो सॉल्यूशन गलत था। क्या थे वो सॉल्यूशन? गलत थे। जब ये सॉल्यूशन अगर इसका गलत हो गया तो अब दिक्कत यहाँ से आ गई कि भाई तुम्हारा सॉल्यूशन गलत है वैसे ही दिख रहा है, दिख रहा है, बट मैंने पहले ही बता रखा था ना आपको, इतने डरे हुए स्टूडेंट, इतने डरे हुए टीचर, क्या कर सकते हैं। ठीक है भाई, जो ऐसे दिए हैं वैसे ही पढ़ लो। सॉल्यूशन में डेट काउंटिंग में गलती थी, ठीक है कोई बात नहीं, काउंटिंग में गलत कर लो। क्या है अब यहाँ से ये पीरियड है ना, इस पीरियड को काउंट करना था, इंस्टीट्यूट इस पीरियड को काउंट कर रहे थे, तो कोई बात नहीं, याद ही तो करना है भाई। ये पीरियड हमारा बनता है, इससे काउंट करके सॉल्यूशन दे देते हैं, काउंटिंग में मिस्टेक थी। यही क्वेश्चन डाला कब, कब डाले, मई 2022 में। और स्टूडेंट लोगों ने जितने भी सर्टिफाइड कॉपी देखे, अब आपको पता ही है पढ़ा हुआ है तो उन्होंने वैसे ही पढ़ा क्योंकि डरे हुए हैं ना, गलती पढ़ के गए ना। क्यों से भाई तुमने अभी तक इसको काउंट करके दिए जबकि सही मायने में काउंटिंग ही होना चाहिए था ये पीरियड, इसमें डेट की गड़बड़ी हो गई। अब छः महीने में कभी 180, आ, क्या कहते हैं 181 डेज होते, कभी 184 डेज हो जाता है, तो ये काउंटिंग में मिस्टेक हो गई। कैसे? इंस्टीट्यूट ने पहले इसको काउंट किया था जबकि सही मायने में ये काउंटिंग होना चाहिए था। सजेस्टेड में क्या हो गई, हिस्ट्री रिपीट नहीं हुई, हद हो गई। आज तक के हिस्ट्री में ऐसा कभी नहीं हुआ था कि इंस्टीट्यूट अपने ही सॉल्यूशन को किस में बदले, वो सजेस्टेड में ऐसा नहीं होता था, वो अपने सॉल्यूशन को बदलते थे। जब भी बदलते हैं ना, दोनों अल्टरनेटिव रखते हैं, आपको मैं दिखा दूंगा। तीन तीन बार अगर सॉल्यूशन चेंज किया है ना तो आपको सजेस्टेड, स्टडी मैट हर जगह तीन तीन सॉल्यूशन दिखेगा, alternative one, alternative two, alternative three, जबकि दो गलत है एक सही है, उसके बावजूद भी रखेगा उसको। लेकिन यहाँ हिस्ट्री बिल्कुल ही बदल गई। मई 2022 में क्या किया गया, ये जो सही वाले काउंटिंग थी ना, ये सही काउंटिंग आ गई कहाँ पे, सजेस्टेड के अंदर। बट बच्चे लोगों ने सारा क्या किसको प्रीफर किया था, मई 2019 के आरटीपी और एमटीपी वाले सॉल्यूशन को प्रीफर करके प्रीवियस पीरियड को काउंट कर दिए। जहां पे 184 डेज की काउंटिंग होना चाहिए था वहां कितनी काउंटिंग करा सबने, 181 डेज, और जहां पे 181 डेज की काउंटिंग होना चाहिए था वहां कितना गया, 184 डेज। काउंटिंग में गड़बड़ हो गई, सबको सीधा मार्क्स कितना किया गया है, जीरो, सबको जीरो किया गया है।
जितने भी बच्चे ने मेल किया सबको मेल पे रिप्लाई आता है। क्या रिप्लाई आता है पता है? कि आपने पुराना सोल्यूशन पढ़ा क्यों? हमने पुराना पढ़ने के लिए कहाँ बोलते हैं आपको, ये तो पुराना था ना हमारा। अब उस महापुरुष को पूछते हैं कि भाई साहब ये जो तुम टैक्स की यहाँ जो ट्रीटमेंट दे रहे हो ना, ये टैक्स के ट्रीटमेंट वाले क्वेश्चन हमारा है आई थिंक 2009 वाले। कब का क्वेश्चन है ये? 2009 वाले क्वेश्चन है। अब तुम बोलोगे कि तू 2017 में हमने अपना सिलेबस चेंज किया, तुम तो नया चीज़ पढ़ो ना, पुराना क्यों पढ़ रहे हो? तो अब क्या करें बताओ, अभी तक तो एक क्वेश्चन भी नहीं है टैक्स वाले इनका। और टैक्स वाले वो क्वेश्चन जो बहुत ज़बरदस्त है, जो 2009 का आरटीपी में डाला हुआ वो भी एग्जाम में नहीं आया अभी तक, आरटीपी का है। तो क्या करें, हम इस क्वेश्चन को छोड़ दें, हम बोले कि पुराना नहीं पढ़ते हम। वो कस्टम वाले जो क्वेश्चन है वो भी क्वेश्चन शायद पुराना ही है, तो क्या हम उसको भी छोड़ दें, जबकि इकलौता एक एक क्वेश्चन हमारे पास सामने पड़ा हुआ है। तो वही चीज़ है, इसीलिए देखो जो बोलता है और जो होता है ना बहुत डिफरेंस होता है। मैं आपको बता दूं, मैं इसी वजह से कितना भी पुराना क्वेश्चन और उसमें कुछ नया चीज़ है ना, तो मैं उस क्वेश्चन को नहीं छोड़ता। और आपको दिखता है वो दिख जाता है, कभी ना कभी कभी ना कभी उसमें क्या हो जाता है, दिख जाता है। चलो वापस आते हैं, इसलिए इंस्टीट्यूट पे भरोसा मत करो, आप दिमाग को समझा लो कि भाई ठीक है टेन टू फिफ्टीन मार्क्स का इसमें क्या चलता है स्टैंडर्ड डेविएशन, आना चाहिए मुझे सेवेंटी, आ सकता है सिक्सटी। सेवेंटी आने वाले को फोर्टी कभी नहीं दिखेगा आपको, ये धोखे में मत जीना आप कि सेवेंटी आना चाहिए तो मेरे को कितना आ जाएगा फोर्टी। इतना अनफेयर इंस्टीट्यूट नहीं है, कहीं भी नहीं मिलेगा आपको कोई भी।
कोई सा भी चाहिए।
सेवेंटी मार्क्स आने वाले को फोर्टी मार्क्स आ जाए ऐसा एक भी पेपर नहीं दिखेगा। कितने का डिफरेंस दिखेगा पता है? उसको आना चाहिए था सेवेंटी लेकिन आ गया है कितना सिक्सटी, आना चाहिए था फिफ्टी आ गया कितना उसको फोर्टी, थर्टी एट, थर्टी फाइव, दस से मैक्सिमम कितने मार्क्स से डिफरेंस दिखेगा आपको पंद्रह, उससे ज़्यादा नहीं दिखेगा, नहीं दिखेगा। मैं बोल तो रहा हूँ, ये जितने भी देख रहे हो ना सारे सर्टिफाइड कॉपी मैंने चेक करा हुआ है, आपको दिखाया था ना अभी थोड़ा देर पहले, ये सब सर्टिफाइड कॉपी चेक करा हुआ है।
रीजन वाइज जो रिजल्ट कंप्रेस करते हैं
ये देखो, ये जितने भी दिख रहे हैं ना ये सब, ये देख रहे हो कितने सारे सर्टिफाइड कॉपी सारे चेक करा हुआ है। तो ये सब कहीं से भी देख लो, किसी का नहीं मिलता है। हाँ क्या बोल रहे हो रीजन वाइज बताना,
जो कंप्रेस करते हैं रिजल्ट को रीजन वाइज।
वो ना कहने की चीज़, इनका कहना है कि रिजल्ट को कंप्रेस करते हैं मतलब रिजल्ट कम करते हैं। कहने के लिए तो मैंने बहुत सुना है, ठीक है, उसको मैंने एक ही चीज़ देखा है कि आपको क्या दिखेगा, सर्ट जो आंसर शीट है ना आपका, उस आंसर शीट को दोबारा रीचेकिंग के लिए पिक करता है, ठीक है, और रीचेकिंग के लिए पिक करता है और फिर उसमें क्या होता है, थोड़ा टाइट मार्किंग करना शुरू करते हैं जहाँ पे आपको लगता है। बट उसमें भी हमने देखा, आपको दिखाऊंगा आगे, मेरे साथ क्या होता है कि जहाँ पे टॉपिक ना हो वहाँ पे बहस करने में मुझे लगता है कि टाइम की वेस्टेज है, ठीक है, और वैसे भी मैं टाइम के लेके बहुत बदनाम हूँ कि बहुत टाइम लगा देते हैं, जबकि मैं ना कभी फालतू की बातें नहीं करते क्लास में, मुझे पता है इतना दिमाग में प्रेशर रहता है कि टाइम पे कंप्लीट करना है, टाइम पे कंप्लीट करना है, लेकिन इतने सारे चीज़ है, लॉजिक एक्सप्लेन करना है तो करना है, चाहे जितना भी टाइम लग जाए, ठीक है, तो वो चीज़ है। तो इसीलिए जहाँ पे आएगा, जैसे कोई क्वेश्चन आएगी हम जब सॉल्व कर रहे होंगे ना तो मुझे याद होगा, अच्छा इस क्वेश्चन में इस बच्चे ने ऐसे किया ऐसे कर रखा है, तो आपको दिखाऊंगा।
उसमें जब रीचेकिंग भी करा हुआ है ना, मान लीजिए SFM को पिक किया इस बार कि सेकेंड बार हम चेक करेंगे, तो क्या करते हैं, सारे स्टूडेंट का SFM का पेपर पिक करेंगे। और ऐसे नहीं है कि सीधा मार्क्स कम करते हैं, वो धोखे में है सब लोग। कुछ लोग क्या मान के चलते हैं सेवेंटी काट के पचास कर दो, ऐसे नहीं करते हैं, ऐसे नहीं करते, दोबारा उसको चेक करते हैं और फिर देखते हैं कि कहाँ पे आपको कितना मिलना चाहिए था फेयरली। जहाँ पे कहीं पे लगता है ज़्यादा और कब कभी कम हो जाए करेगा, कभी ज़्यादा करेगा, नेट में कटकटा के देखना दस से ज़्यादा का फर्क नहीं दिखता है मुझे, ठीक है, जितना आना चाहिए उतने में। तो ये चीज़ है। तो इसीलिए हमेशा मैं कहता हूँ कि इंस्टीट्यूट अनफेयर है, बट अपने आप को डीमोटिवेट डीमोटिवेट मत करो, क्योंकि दस मार्क्स की वेरिएशन है, ज़्यादा की नहीं है। चलो वापस आ जाए हम लोग, यहाँ तक क्लियर हो गई कुछ। ये सब हमने इसलिए एंट्री उंट्री डाला है, कुछ लोगों को लगता है कि सर इतने गहराई में क्यों जाना है, क्योंकि जाना है तभी तो जाके आपको सारे छोटे छोटे एडजस्टमेंट आपको याद आएगी। इसमें टैक्स सेविंग होगी तो मेरे के एक्सचेंज लॉस 500 की नहीं है। अब इतना तो याद आता होगा ना कि एक्सचेंज टैक्स सेविंग कैसे होता है। मुझे बताओ, चलो इस पर जब क्वेश्चन पे आएंगे तो वहाँ पे भी डिस्कशन करेंगे। आप मुझे बताइए, जब हम खर्चा प्रॉफिट एंड लॉस में अकाउंट में डालते हैं तो हमारा इनकम क्या हो जाता है, कम। जब इनकम कम होगा तो गवर्नमेंट को टैक्स क्या करेंगे, कम देंगे। अगर इनकम ज़्यादा होता तो टैक्स ज़्यादा देते। भाई ये खर्चा अगर नहीं होता तो दूसरा खर्चा होता आपका, ये खर्चा होने की वजह से दूसरा खर्चा कम हो गई, तो भाई वो खर्चा जो कम हुआ इसी की वजह से हुआ है ना। तो आपको मैं बता दूं कितना खर्चा कम होगा पता है, थर्टी परसेंट ऑफ फाइव हंड्रेड। तो फाइव हंड्रेड का थर्टी परसेंट हमारा अगर सेव हो गया, मतलब वन फिफ्टी हमारा सेव हो जाएगा। तो हम क्या बोलेंगे पता है, अरे हमारा एक्सचेंज लॉस जो है ना वो फाइव हंड्रेड नहीं है, फाइव हंड्रेड में से वन फिफ्टी हटा देंगे तो हमारा सिर्फ थ्री फिफ्टी है। लेकिन ये तो तब हम थ्री फिफ्टी का एक्सचेंज लॉस लेंगे ना जब तुम टैक्स दोगे क्वेश्चन के अंदर। अब मैं आपको बताता हूँ, एक क्वेश्चन तो हमारे सामने अवेलेबल है, क्या नया क्वेश्चन फ्रेम नहीं किया जा सकता है? और अगर मैं बताता हूँ, अगर वो टैक्स अगर आ जाए ना किसी क्वेश्चन के अंदर, तो वहाँ पे सब क्या बोलेंगे पता है, ये तो नया क्वेश्चन था, ये तो अब अगर जिसने 2009 वाले क्वेश्चन अगर नहीं पढ़ेंगे तो नया हो जाएगा। और वो फिर वहाँ पे अगर नहीं भी नया होगा ना तो उसके एडजस्टमेंट में मैक्सिमम बच्चे मिस्टेक करेगा, क्योंकि क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं करा ना। और एक क्वेश्चन होगा कहीं कोने में गायब हो जाएगा, पता ही नहीं चलेगा कहाँ पे है। तो वो चीज़ है, इसीलिए सारा चीज़ों को दिमाग में लेके चलो भाई, कहीं पे भी टैक्स आएगा ना, और अगर खर्चा है, कहीं पे भी मैं बात कर रहा हूँ, मैं सिर्फ फॉरेन एक्सचेंज की बात नहीं कर रहा हूँ, चाहे वो बॉन्ड वैल्यूएशन में जाओ, शेयर वैल्यूएशन में जाओ, चाहे पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, कहीं पे भी जाओ, अगर टैक्स आ गया तो हमारा खर्चा भी कम हो जाएगा, और अगर इनकम है तो इनकम भी कम कर दो। अगर 500 का इनकम है तो हमारे जेब में 500 नहीं बचेगा, गवर्नमेंट थर्टी परसेंट लेके चला जाएगा। और मेरा अगर खर्चा है तो गवर्नमेंट मुझे थर्टी परसेंट दे देगा। वेरी सिंपल, कितना आसान है बताओ। जो बेसिक होता है वो कहीं नहीं चेंज होता है, चाहे किसी भी चैप्टर में पहुंच जाओ। चलो ये एक सिचुएशन को हमने खत्म कर दिया, दूसरे सिचुएशन पे आते हैं। आप मुझे बताइए, हमारा डॉलर में ही क्यों इनवॉइस बनेगी? क्या रुपी में इनवॉइस नहीं बन सकती थी क्या? बताओ जल्दी से, रुपी में इनवॉइस क्यों नहीं बनता? बन सकता था, पढ़ क्या रहे, भूल गए क्या?
नहीं, फॉरेन एक्सचेंज नहीं, ऐसे बोलोगे तब तो फिर तो SFM बोल देते ना। हम पढ़ रहे हैं रिस्क का एनालिसिस, इंपोर्ट एक्सपोर्ट को एनालाइज कर रहे हैं, रिस्क एनालिसिस कर रहे हैं। तो आप मुझे बताइए इंपोर्ट जो हुआ था तो ये कौन सी लॉ में लिखा हुआ था कि इनवॉइस डॉलर में ही बनेगा? नहीं लिखा है तो रुपी में भी तो बन सकता है। तो क्या रुपी हंड्रेड में बनेगा क्या इनवॉइस? बिल्कुल नहीं। अभी परचेजिंग पावर पैरिटी पढ़ चुके हो आप। परचेजिंग पावर पैरिटी ये कहते हैं कि जो सामान आप लेके आ रहे हो उस सामान का इक्विवेलेंट टर्म में किसी भी करेंसी में अमाउंट इक्वल होगा। हाँ तो ठीक है भाई, हम कहते हैं कि ये जो हमारा हंड्रेड रुपी, जो हंड्रेड डॉलर का सामान था हंड्रेड रुपी का तो नहीं होगा। एक्सचेंज रेट अगर सेवेंटी फाइव के अराउंड है तो इसकी इक्विवेलेंट टर्म में कितना आएगा अमाउंट? सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो इनवॉइस कितने में बनेगी? एक चीज याद रखिएगा, जितने में इनवॉइस बनेगी ना उतना ही करेंसी पेमेंट रिसीट होती है और उसी करेंसी में पेमेंट रिसीट होता है। यही इनवॉइस करेंसी की खासियत है। अगर इनवॉइस में लिखा गया है रुपी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तो यहाँ जो पेमेंट रिसीट होगी ना वो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड होगी। ठीक है, चलिए अब हम एक काम करते हैं, यहाँ पे पेमेंट करना है। कौन सी टाइम पे? सिक्स मंथ पे। ओके, कौन सी करेंसी में पेमेंट होंगे? Rupee currency seven thousand five hundred. Mister India के जेब में है कि नहीं है? है ना, तो मिस्टर इंडिया के जेब में है तो निकाल के दे देगा उसको। अब मिस्टर यूएसए के लिए परेशानी आई ना, कैसे? ये मिस्टर यूएसए कहाँ जाएगा? बैंक में जाएंगे, है ना। आ, इसमें आइए, ये हम लोग <clears throat> बेचेंगे, ये बेचेगा ना, क्या बेचेगा बताओ? रूपी। ओके, क्या खरीद के लाएगा? डॉलर खरीद के लाएंगे। कितना?
Hundred dollar.
हमें, हाँ डॉलर नहीं, नहीं हंड्रेड डॉलर कैसे बोल रहे हो? सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड बेचेगा, कितना आएगा डिपेंड करता है रेट क्या चल रहा है। इनके जेब में जो है वो बेचेगा। आया क्या है उनके जेब में? सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड बेचने जाएगा, ये अमाउंट आपका फ्लक्चुएट करेगा, याद रखना। ये अमाउंट वेरी करेगा, ये अमाउंट नहीं वेरी करेगा, ये तो फिक्स है। सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड ही जाएगा क्योंकि उसके जेब में जो गया है वो पूरा का पूरा बेचेगा वो। ये अमाउंट फिक्स है सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब अमाउंट कौन सी वेरी करेगा? डॉलर जो उसके जेब में आना है। परेशान किस बात से होगा वो? कि कम ना आ जाए, ये कम ना हो जाए। ये कम कब होगा बताइए? उसके लिए मत सोचो, पहले ही मैंने मना कर दिया है, जो करेंसी की क्वांटिटी में चेंज आता है उसको सोचो ही मत। जब अगर एप्पल हंड्रेड से हंड्रेड टेन पे जाता है ना, तो रुपी की क्वांटिटी में चेंज होते हैं, रुपी के लिए नहीं बात करते हम, हम किसके लिए बात करते हैं? एप्पल के लिए। आप यही काम करो, अगर डॉलर की क्वांटिटी में फ्लक्चुएशन हो रही है तो डॉलर के लिए सोचो ही मत आप। आप किसके लिए सोचो? रुपी के लिए, क्योंकि जिसके क्वांटिटी में चेंज आता है उसका महंगा सस्ता हम लोग को क्वांटिफाई करना मुश्किल हो जाता है। अभी तो आप बोल दोगे कि सर ये महंगा होगा सस्ता होगा क्या होगा, अभी बोल दो, लेकिन जब उसको परसेंटेज के टर्म में मेजर करने होते हैं ना, तो ये अभी की जो आदत गलत वाले आदत है ना, वहां पे जाके आपको इंपैक्ट करेगा। इसीलिए गलत आदत को बनने ही मत दो। हम बात ही मत नहीं करें कि कौन सी कर, ये करेंसी में क्या होगा, हम बात ही नहीं करते, खत्म करो बात।
जो करेंसी की अमाउंट वेरी करता है उसकी हम बात ही नहीं करेंगे, हम हमेशा बात करेंगे उसके वो करेंसी जिसकी प्राइस है वो, क्योंकि जिसकी क्वांटिटी में चेंज होती है वो प्राइस है, वो बेस करेंसी कोई और है। यूएस में किसको कोट किया जाएगा? रुपी को कोट किया जाएगा। तो अब आप मुझे बताइए, अगर रुपी को कोट करेंगे तो रुपी करेंसी महँगा हो या सस्ता हो, सोचो आप, ये लो होना चाहिए। तो लो कब होगा? जब रुपी, रुपी, रुपी याद रखना ये, क्योंकि यूएस में रुपी महँगा सस्ता होगा, ये महँगा हो या सस्ता हो बताओ जल्दी से। क्वांटिटी किसकी कम हो रही है? डॉलर की। सस्ता क्या होगा? रुपी। अब आवाज़ बंद हो गया, मुझे मज़ा नहीं आया। ये बोलना चाहिए आपको, डेप्रिसिएट करेगा कौन? रूपी। जब रूपी डेप्रिसिएट करेगा तो रूपी का प्राइस कम होगा, और रूपी का प्राइस डॉलर है तो डॉलर कम होगा, कम रुपये जेब में आएँगे। देखो नैरो, ये कम आएँगे तो क्या होगा बताइए? नुकसान होगा ना। तो नुकसान होगा तभी तो रिस्क हम ऐसे इसी को तो बचाने की बात करेंगे ना। सर फूटेगा तभी तो हम लोग हेलमेट लगाएँगे, चालान कटेगा तभी तो हेलमेट पहनेंगे, सिंपल सी बात है। तो हम यही कह रहे हैं कि भाई ये जब कम आने की पॉसिबिलिटी दिखेंगे तभी तो हेज करेंगे। तो हेज करेंगे इसका मतलब कब रिस्क आएगा? जब ये डेप्रिसिएट करेगा। अब सोचो ध्यान से, ये कौन है? एक्सपोर्टर। एक्सपोर्टर को कब नुकसान होता है? सोचो, जब एक्सपोर्टर को कब नुकसान होता है? जब फॉरेन करेंसी डेप्रिसिएट करता है, मतलब अपना करेंसी अप्रिसिएट कर जाए। चलो बोलने के लिए बोल सकते हो, लेकिन क्वांटिफाई करने के लिए अपने करेंसी पे कभी नहीं जाएँगे हम, ठीक है। चलिए, तो यही चीज़ हमने यहाँ पे लिखा होगा। देखो सिचुएशन टू में रुपी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का इनवॉइस बना, तो यहाँ पे क्रेडिट पीरियड सिक्स मंथ का दिया गया। देखो no currency conversion no risk, सबसे पहली बात। इसका करेंसी कन्वर्जन हुआ, ये अमाउंट लो ना हो जाए, इस बात का रिस्क सही है। लो कब होगा? जब रूपी डेप्रिसिएट करेगा, रूपी डेप्रिसिएट करेगा, ठीक है, छः महीने के बाद मिस्टर यूएसए को रिस्क होगा, है ना, तो mister USA has to take corrective action, जो कि हेजिंग कहते हैं। इसको हेज करना है to minimise the risk, risk को मिनिमाइज करना है, हेज करना है। अब क्या करेंगे वो आगे पढ़ेंगे, आगे पढ़ेंगे, अलग अलग टेक्निक्स है, हम आपको बताएँगे। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है, फ्यूचर है, करेंसी का ऑप्शन कॉल है, करेंसी का पुट है, या फिर लीडिंग लैगिंग भी करते हैं, कभी आपको एलसी के थ्रू भी करते हैं, एलसी के थ्रू भी आप फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करके ही यहाँ पे हेज करते हो। देखेंगे आगे एक एक करके। यहाँ तक क्लियर है? एक बार और जर्नल एंट्री डाल देते हैं, क्या जाएगा, कितना टाइम निकल जाएगा भाई बताओ। मिस्टर इंडिया के लिए सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का इंपोर्ट बुक किया, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड ही पेमेंट हुई, कोई फ्लक्चुएशन नहीं, कोई रिस्क नहीं, no loss gain, no risk associated with currency fluctuation. But mister India के लिए, यूएस के लिए सोचना थोड़ा ध्यान से। चलो एक काम करो, आप लोग मिस्टर यूएसए के लिए एंट्री डालो, खुद डालो, खुद डालो, कुछ मत करो यहाँ पे, देखो मत रजिस्टर, आप लोग खुद डालिए थोड़ा देर के लिए। <clears throat> एक बार जर्नल एंट्री डालो, ये रहा आपके सामने अमाउंट है, मैं रेट लेते लिख देता हूँ आपको, वही रेट रख लो। कौन सी वाले, सेवेंटी और एटी वाले जो रेट थे ना, वही सेवेंटी और एटी का रेट रख लीजिए। बट सेवेंटी एटी कैसे बोलोगे? हाँ अभी जो हमने पहले वाले एग्जाम्पल में लिया था ना, डॉलर वर्क का कितना लिया था, सेवेंटी नहीं, सेवेंटी नहीं था, सेवेंटी फाइव था, और फिर डॉलर वन का कितना लिया था, रुपी एटी। तो अब याद रखना यूएस में ये रेट नहीं होगा, सबसे पहली बात यूएस में ये रेट नहीं कोट किया गया होगा, यूएस में किस करेंसी का रेट होगा, रुपी का। तो एक काम कर लो, इसी का इक्विवेलेंट रेट चल रहा होगा यूएस में, ये आप मान लो, अपना काम कर लो आप, इसी का इक्विवेलेंट रेट चल रहा होगा। चलो मैं रेट दे देता हूँ, स्पॉट रेट मान लीजिए कितना चल रहा था, वहाँ तो रुपी का रेट चल रहा होगा ना, तो चलो रुपी वन का, वैसे रुपी हंड्रेड का कोट किया गया होगा, हम लोग वन ले लेते, कोई इशू नहीं है। One divide by seventy five कितना चल रहा होगा बताइए, डॉलर में zero point zero one three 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 चल रहा होगा। और हमने बोला कि छः महीने बाद का जो रेट है वो पहुंच गया रुपी वन का कितने पे, एटी पे, तो वन इक्विवेलेंट टर्म में वहाँ जो रेट चल रहा होगा जीरो वन टू फाइव। याद रखिएगा यूएस में ये रेट चल रहा होगा। एंट्री डालो फटाफट। एक्सपोर्ट किया है ना उसने, मिस्टर यूएसए ने क्या किया है, एक्सपोर्ट किया हुआ है, तो एक्सपोर्ट को बुक करेगा, ठीक है करो फटाफट। कितने से बुक करेगा एक्सपोर्ट, हंड्रेड डॉलर, ग्रेट। क्यों? क्योंकि वो यूएस में है, इनवॉइस इसका किस करेंसी में उससे कोई मतलब नहीं है, उनको जो बुक करना पड़ेगा। तो अगर मान लीजिए ये, अगर ये रेट चल रहा है तो इसके बेसिस पे उसको पहले कन्वर्ट करेगा। तो आप मुझे बताइए रुपी वन का चल रहा है इतना, रुपी वन का कितना है बताइए, zero point zero one three three three, तो रुपी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का कितना आएगा, तो कैसे निकालोगे, मल्टीप्लाई करके, तो seven thousand five hundred multiply by point zero one three three three, तो ये देखो ninety nine point nine seven और राउंडिंग ऑफ का डिफरेंस है, क्योंकि ये थ्री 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 जा रहा था ना, तो आप हंड्रेड ले सकते हो, तो हंड्रेड आपने बुक कर लिया, बहुत बढ़िया। अब उसके बाद क्या होगा बताइए, जब पेमेंट करने की बारी आएगी, सॉरी पेमेंट नहीं, जब आएगी उनके पास पैसे तो उसको क्या करेगा वो, कन्वर्ट करेंगे। कन्वर्ट करेंगे कौन सी करेंसी में, डॉलर में, तो ये रेट अप्लाई करेगा, ये रेट अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो उस रेट पे जब अप्लाई करेंगे तो रुपी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का इस रेट के बेसिस पे डॉलर में निकालेगा वो अपना, ओके। तो seven thousand five hundred multiply by point zero one two five कितना आ रहा है बताइए, ninety three point seven five. तो डॉलर करेंसी में इसको लॉस होगा। ध्यान से देखिए, मैंने जानबूझ के अभी एंट्री क्यों डलवाया था आपको, क्योंकि ये देखो यहाँ पे एक चीज माइंड में सेट कर लो, लॉस गेन कभी भी जो आता है ना वो उनके अपने करेंसी में आता है। क्या समझ आया? मिस्टर यूएसए का लॉस गेन उनके डॉलर करेंसी में आएगा और मिस्टर इंडिया का लॉस गेन जो होगा ना वो रुपी करेंसी में आएगा। और ये चीज़ में भी आप बहुत मिस्टेक करते हो आगे। एक चीज़ समझ जाओ, कोई भी क्वेश्चन हो, अगर कहीं पे भी लॉस गेन निकालने को बोला हुआ है तो हमेशा लॉस गेन किस करेंसी में आएगा, अपने होम करेंसी में आता है। लॉस गेन कभी भी फॉरेन करेंसी में नहीं आता, ये माइंड में सेट कर लो। छोटी छोटी बातें ये सब माइंड में सेट करके रखिएगा, आगे मिस्टेक नहीं होगा आपका।
और ख़ास करके सीएमए वाले को तो बहुत ध्यान रखना होता है इस छोटी बातों को, अगर वो आपको ट्वेंटी मार्क्स लाना है तो। कौन सी वाले ट्वेंटी मार्क्स? वो एमसीक्यू वाले। एमसीक्यू वाले ट्वेंटी मार्क्स उन्हीं को आते हैं जिनका बेसिक्स हमेशा क्लियर होते हैं, क्योंकि हर बार इंस्टीट्यूट कॉपी पेस्ट नहीं करते एमसीक्यू में। एमसीक्यू में आप जाके चेक करोगे तो कुछ ना कुछ पॉइंट को क्या कर देते हैं, नया डाल ही देता है। तो इसीलिए एमसीक्यू कुछ लोगों को लगता है कि नहीं वो बहुत आसान होता है, एमसीक्यू उनके लिए आसान होता है जिनका लॉजिक और बेस क्या होता है क्लियर होते हैं, और उससे मार्क्स भी बहुत बढ़िया आ जाता है। चलो वापस आते हैं। और यही रीज़न है कि जब भी क्वेश्चन ट्विस्ट होता है, आप अभी तक की हिस्ट्री बताता हूँ आप लोगों को, जब भी क्वेश्चन में कुछ नयापन आया होगा, ज़्यादा चेंज वेंज किया होगा, तो सबसे ज़्यादा मार्क्स हमारे स्टूडेंट का होता है। पूरे हिस्ट्री आप उठा लीजिए कहीं से। जब ऑल इंडिया हाईएस्ट आया था, क्या कहते हैं, आशिक आचार्य का, जिस टाइम 91 मार्क्स, उस टाइम भी क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा मॉडिफिकेशन था, ठीक है। अभी आप देखो पीछे सीएमए वाले का रिसेंट ताज़ा कितना, पिछले बार जो अभी ऑनलाइन एग्जाम हुई थी 74 ऑल इंडिया हाईएस्ट है, शुभम अरोड़ा का जो हमारा ही स्टूडेंट है, शुभम वर्मा। तो आप देखो उससे पीछे 94 जब आया था उसका क्या कहते हैं कोमल यादव का, वो भी हाईएस्ट था, किसी को उससे ज़्यादा नहीं थे। उससे पीछे जब एक 2018 में जब 33 मार्क्स का क्वेश्चन में मिस्टेक था, तो उस टाइम हमारे स्टूडेंट का 85 आया था, वो हाईएस्ट है। तो यानी कि जब जब क्वेश्चन में कुछ इधर, जैसे इस बार भी आया है 91 मार्क्स, मुझे नहीं लगता अभी तक तो किसी का 91 तो नहीं दिखा है अभी तक। इस बार जो अभी नवंबर 2022 में जो आया है, वो दूसरी बात है कि टेलीग्राम पे दूसरे भी कुछ लोग कह रहे थे कि हमारे टीचर, हमारा ही स्टूडेंट है, क्योंकि आजकल तो क्या है यूट्यूब की ज़माना है, और किसी का टेस्ट पेपर भी ले लो तो क्या मान के चलते हो, टेस्ट सीरीज भी अपीयर हो गए तो हमारा ही स्टूडेंट बन जाता है। अभी पीछे हो भी गया था, बट बहुत सारे बच्चे ने बोला कि सर आप इस पर वीडियो बनाओ, मतलब छोड़ो मुझे किससे लड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि 91 मार्क्स जो इस बार जो आया है दीपित गर्ग का, जो अभी आ भी रहे हैं, आएंगे मिलने, आप लोगों के लिए कुछ मैसेज भी देंगे, उनका देख रहा था, नाम डाला हुआ है किसी दूसरे ने। फिर बाद में जब बच्चे ने बोला कि सर ये तो कह रहे कि हमारे स्टूडेंट है, तो कहते नहीं हाँ, फिर बाद में उसने अपना पोस्ट हटा लिया था। तो बहुत सारी चीज़ है, क्या कर सकते हैं, पीछे भी ऐसे बहुत बार हो रखा है। चलो वापस आते हैं, चलते रहते हैं। तो इस बार भी क्वेश्चन में ट्विस्ट था, इस बार के जब देखोगे नवंबर 2022 के, तो क्वेश्चन में मॉडिफिकेशन किया था। जब जब मॉडिफिकेशन करेंगे तो लॉजिक की जरूरत पड़ेंगे, और लॉजिक अगर स्ट्रांग है तो आराम से आप क्या कर सकते हो, कर सकते हो। वापस आइए, वापस आइए, वापस आइए, कहाँ थे हम लोग? हाँ जी, ये देखो, ये देखो, ये देखो, कितने का लॉस आ गए, कितने का आ गए लॉस, 6.25।
अगर इसमें टैक्स का रेट आएगा तो इतने का लॉस नहीं होगा, वो नेट ऑफ टैक्स हो जाएंगे। एक चीज़ याद रखेंगे, मिस्टर इंडिया होगा तो लॉस आएगा डॉलर में, मिस्टर इंडिया होगा तो लॉस आएगा रुपी में। और अगर हमें इसको हेज करना है तो कैसे हेज करेंगे वो आगे हम लोग देखेंगे। यहाँ तक सब चीज़ क्लियर है? ओके, सिचुएशन थ्री पे चलते थोड़ा देर के लिए। For transaction between Mister India and Mister USA, वही ट्रांजैक्शन है, लेकिन अब मान लीजिए, अब एक काम करते हैं, थोड़ा देर के लिए अब चलते हैं इधर। मिस्टर इंडिया क्या चाहता होगा, सोचो थोड़ा देर के लिए, मिस्टर इंडिया क्या चाहता होगा अभी का सिचुएशन को देख के आपको क्या लगता है?
सर डॉलर का प्राइस
चाहत की बात करो। हाँ जी, नहीं नहीं, वो वो क्या एप्रिसिएशन डेप्रेशन छोड़ दो, मैं इनवॉइस करेंसी के लिए बात कर रहा हूँ।
डॉलर का प्राइस डेप्रिशिएट
इनवॉइस जब बनाया जा रहा होगा तब क्या चाहता होगा मिस्टर इंडिया? वो चाह रहा होगा कि रुपी में इनवॉइस बन जाए। क्लियर यहाँ तक? ओके। जब मिस्टर यूएसए क्या चाहता होगा कि डॉलर में इनवॉइस बन जाए, क्योंकि अगर डॉलर में इनवॉइस बन जाएगा तो करेंसी कन्वर्जन नहीं है, कोई रिस्क नहीं है, आराम से चैन की सांसें लेंगे, चैन की नींद लेंगे। मिस्टर इंडिया चाहता होगा कि रुपी में बन जाए। अच्छा, ऐसे भी एक दो क्वेश्चन ऐसा भी है कि वो आपको हेजिंग के टेक्निक के अंदर ये पूछ दिया है कि इनवॉइस कौन सी करेंसी में और कितना बनना चाहिए, इनवॉइस को ही करेंसी को बदल के अपना हेज कर लो। ऐसे भी आपको क्वेश्चन मिलेगा डेरिवेटिव में, जो कि डिफिकल्ट सीरीज में आता है वो क्वेश्चन। मतलब वो क्वेश्चन डेरिवेटिव में क्या है कि ये वाले क्वेश्चन और उधर के क्वेश्चन को मिक्स करके डेरिवेटिव में क्वेश्चन डाला हुआ है, तो उसमें एक पॉइंट ये इनवॉइस वाले डाला हुआ है। अच्छा आइए वापस, इंडिया चाहता होगा रुपी में इनवॉइस बन जाए, यूएस चाहता होगा डॉलर में इनवॉइस बन जाए, लेकिन इनवॉइस तो किसी एक करेंसी में ही बनेगा। किस करेंसी में बनाया जाए तो जो पार्टी स्ट्रांग होती है। आप देखो जब दो के बीच में लड़ाई होता है तो कौन सी बातें आती है सामने, कौन सी बातें को माना जाता है, जो स्ट्रांग होते हैं। अब आप मुझे बताइए, अगर you mister USA जरूरतमंद होगा, ऐसे कहानी बनाए आपको क्वेश्चन भी मिलेगा आपको, इवन सीएमए का भी एक क्वेश्चन था भी ऐसे ही कहानी बना के दे रखा था, कहीं इसी बार का तो एमसीक्यू में नहीं है शायद, इसी बार के भी एमसीक्यू में ऐसे कुछ घुमा के दे रखा है शायद, कि मिस्टर यूएसए क्या चाहता होगा कि डॉलर में बन जाए, मिस्टर इंडिया चाहता होगा रुपी में बन जाए। दोनों में से जो पार्टी स्ट्रांग होगा उसी की बात माने जाते हैं नॉर्मली, यही होते हैं ना। ओके, तो अब अगर मिस्टर यूएसए यहाँ पे स्ट्रांग होंगे ना तो इनवॉइस किस में बन जाएगा, डॉलर में। और यही रीजन है कि ज़्यादातर इनवॉइस अगर डॉलर में दिखेगा क्योंकि वो मिस्टर यूएसए क्या होगा, यहाँ पे स्ट्रांग पार्टी होगा। मान लीजिए यहाँ पे इंडियन स्ट्रांग है, ये इसका मोनोपोली चलता है, ये एक सामान जो बनाते हैं ना मिस्टर इंडिया को दूसरा बनाता ही नहीं है, तो मजबूरन मिस्टर यूएसए को क्या करना पड़ेगा, खरीदना पड़ेगा। और उस टाइम पे मिस्टर इंडिया क्या बोलेगा, भाई लेना है तो ले, नहीं तो जा। और ऐसा भी लैंग्वेज मिलेगा क्वेश्चन के अंदर, मिस्टर इंडिया को ओवर कॉन्फिडेंस, वो कहते हैं हम अपने ही करेंसी में इनवॉइस बनाएंगे, हमारे करेंसी इनवॉइस नहीं बनाने तो हम कस्टमर लूज कर देंगे, लेकिन हम इसको अपने इनवॉइस करेंसी को नहीं बेचेंगे। ऐसा लैंग्वेज मिलेगा आपको क्वेश्चन के अंदर। फिर कहते हैं कि अच्छा बताओ ये सही कर रहा है गलत कर रहा है।
ऐसा क्वेश्चन पूछा गया आपसे कि मिस्टर इंडिया का प्रैक्टिस है कि वो अपने ही करेंसी में इनवॉइस बनाता है। एक जर्मन का एक रिटेलर आया है जो कि 80 लाख का ऑर्डर लेके आया है, बट उनका कंडीशन ये है कि तुम्हें यूरो में इनवॉइस बनाने पड़ेंगे। लेकिन मिस्टर इंडिया कहता है नहीं, आज तक हमने नहीं किया, इसीलिए हम इस बार भी नहीं करेंगे। आपको पूछने आया क्या ये मिस्टर इंडिया सही कर रहा है गलत कर रहा है? सही कैसे कर रहा है बताओ? आप इनवॉइस करेंसी की डिस्प्यूट की वजह से आप ऑर्डर छोड़ रहे हो, बिजनेसमैन हो, ध्यान से सुनो। वो क्या कहते हैं, नहीं लेना है तो मत ले। ध्यान से सुनो, नहीं लेना है तुम्हें सामान तो मत ले, लेकिन हम अपने प्रैक्टिस को नहीं चेंज करेंगे क्योंकि हम इनवॉइस किस करेंसी में बनाते हैं, इंडियन करेंसी में। तो हम उनको ये बोलेंगे कि भाई तो ठीक है, इनवॉइस तुम इनका रूपी करेंसी में कहते हो बनाते हो, अच्छी बात है बनाओ, क्योंकि रिस्क नहीं है तुम्हारा, लेकिन इनवॉइस करेंसी की वजह से तुम अपने कस्टमर को छोड़ रहे हो, ये सही तो डिसीजन नहीं है ना। तो आपको क्या बोलना चाहिए कि उनको कस्टमर लूज नहीं करना चाहिए। बात समझ में आ गई? तुम बना लो किस करेंसी इनवॉइस बनाना है, यूरो में बना दो, यूरो में इनवॉइस, क्या होगा, दिक्कत क्या आएगी बताओ? रिस्क आएगी। अरे तो रिस्क को हेज करना ना, यही तो पूछ रहा है आपसे। आपको क्वेश्चन के अंदर क्या पूछ रहा है, उसको बताओ कि भाई तुम ये ये हेज कर सकते हो, क्यों परेशान हो, ठीक है। चलिए वापस आइए, यही चीज हमने यहाँ पे किया है। देखो इसने क्या किया, दोनों में लड़ाई हुई, मान लो मिस्टर इंडिया कहता है रूपी, मिस्टर यूएसए कहता है यूएस डॉलर। अब क्या होता है, दोनों के बीच में लड़ाई होता है, इस लड़ाई के बीच में रूपी सॉरी पाउंड करेंसी में इनवॉइस बना। अब याद रखना ऐसा नहीं कि पाउंड बनेगा तो हंड्रेड का या सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का बनेगा, उसके इक्विवेलेंट टर्म में जितना होगा उतना बनेगा। सेवेंटी फाइव पाउंड का इनवॉइस बन गया। अब देखो जब दो लड़ते हैं ना तो कौन फायदा करते हैं बताइए? तीसरा, इसका एग्जाम्पल ताज़ा है मेरे पास एक, मेरे एक जानने वाले यहाँ पे कहीं पे रहते थे, यहीं पे इसी एरिया में दो रूम का फ्लैट ले रखा था। दोनों के बीच में बाद में बातें नहीं मिली, बातें नहीं मिला। अब इनकी बिहेवियर उनके बिहेवियर बहुत बार होते हैं, जब अलग अलग लोग जब एक साथ रहते रूम में तो क्या होता है, बातें मैच नहीं होती है। तो बातें इन दोनों के मैच नहीं हुआ, तो बोला कि तुम चले जाओ, ये बोला कि तुम चले जाओ, हम किसी और को ले आएंगे, ठीक है। अब रूम अच्छे थे, थोड़ा ठीक ठाक रेट में मिला हुआ था। अब ये अब दोनों के बीच में ना ये जाने को तैयार, ना वो जाने को तैयार, ना दोनों रह सकते हैं, तो बीच में कौन इन्वॉल्व हुए? मकान मालिक। मकान मालिक कहते हैं कि ठीक है, जो मुझे ज़्यादा देगा उनको मैं रहने दूंगा। अब देखो जो रेट, जो रेंट कितना चल रहा था पता है, एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड के रेंट पे रह रहे थे दोनों, वो कहाँ पे जाके डील फाइनल हुई पता है, दस हज़ार पाँच सौ पे। यानी कि जो दस हज़ार पाँच सौ देगा वो रहेगा इस रूम में, ठीक है। तो बताओ दोनों लड़े कौन किसको फ़ायदा हो गया?
बताओ, दो रूम था अपना अपना रहते भाई, तुम ज़्यादा दिक्कत है तो क्या करते, दोनों अपने अपने खाना बना लेते, क्या हो जाएगा बताओ। अब उसमें बेकार में दस हज़ार पाँच सौ उसको मिल गया, वो कहते बढ़ाने लग गया, चलो जो मुझे नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड देंगे उसको रहने देंगे, ठीक है। एक ने बोला कि हम हम रहेंगे, अगले बार कहते हैं कि नहीं नहीं मैं दे देता हूँ इतना, तो मकान मालिक कहते दस हज़ार पाँच सौ दे दो आप, बढ़िया है। तो यही चीज़ है, जब दो लड़ते हैं, ऐसे घर में भी होता है, जब दो ब्रदर लड़ते हैं ना तो तीसरा पड़ोसी जो होते हैं ना वहाँ पे फायदे करते हैं। अब देखो यहाँ पे लड़ाई हुई कितने पाउंड सेवेंटी फाइव के, अब ये भी रिस्क में है, ये भी रिस्क में है, कम से कम पहले एक तो बचे हुए थे ना, अब बताओ क्या दोनों रिस्क में आ गया। यहाँ पे भी दिक्कत है, ध्यान से सुनिएगा आप। अब यहाँ पे दोनों के लिए क्या है, यहाँ पे फॉरेन करेंसी है, एक के लिए महंगा में फायदा क्या कहते हैं रिस्क आएगा, तो दूसरे के लिए सस्ता में रिस्क आएगा। तो ये चीज़ ध्यान रखना। यहाँ पे देखो कैसे बेचने खरीदने जाएगा ये कौन सी करेंसी, पाउंड, पाउंड खरीदेंगे क्या देंगे रुपी, ये ज़्यादा ना हो जाए क्योंकि आउटफ्लो है ना, आउटफ्लो ज़्यादा ना हो जाए, इसका मतलब ये क्या होगा बताइए, एप्रिसिएट करेगा तो नुकसान। इधर सोचिए अब, ये क्या बेचेंगे, पाउंड, पाउंड बेचेंगे, ये कम ना हो जाए इस बात का रिस्क है, इसका मतलब इसके लिए किस बात का रिस्क है बताइए, डेप्रिसिएशन का। क्या डेप्रिसिएशन, पाउंड डेप्रिसिएट हो जाए तो नुस्ख आएगा, ठीक है। इसमें हमने कोई वो एंट्री एंट्री नहीं दिया है, वो आप अपना कर लेंगे। देखो हमें जो चीज़ मेन सिखाना था वो हमने दे, दे, बता दिया आपको, खास करके करेंसी को दिमाग में डालना था कि जैसे ही पार्टी बदलती है तो वहाँ के जो लॉस गेन की करेंसी होता है ना वो अपने आप क्या होता है वहाँ पे बदल जाता है। वापस आइए, ये कंक्लूजन को थोड़ा ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ये बहुत काम की चीज़ है। जितना हमने अभी एनालिसिस किया है ना उससे एक कंक्लूजन निकलेंगे जो क्वेश्चन में आपको अप्लाई करना है, ठीक है। Nobody can hold foreign currency as government does not allow for it, ये तो पहले ही बोल दिया था, दिमाग में सेट कर लो, ये नहीं कर सकते मतलब नहीं कर सकते। Exception, open foreign currency bank account and hold foreign currency in that account, ये अलाउड है, ध्यान से सुनिएगा, ये अलाउड है आपको। आज जाइए बैंक को क्या बोलिए कि मुझे एक फॉरेन करेंसी का अकाउंट दे दो, आपको फॉरेन करेंसी अकाउंट ओपन करके दे देंगे। लेकिन फॉरेन करेंसी अकाउंट ओपन करने से पहले बहुत चीज़ आपसे वेरीफाई करेगा, क्यों करते हो, कौन सी ट्रांजेक्शन है, कहाँ से पैसे आता है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट अगर करते हो तो उसका क्या आपके पास लाइसेंस है नहीं है, वो सारा चीज़ आपको क्या करेंगे वो चेक करेगा, तब जाके आपको बैंक अकाउंट ओपन करके देंगे। अब एक और भी चीज़ याद रखिएगा, अगर आपके पास फॉरेन करेंसी अकाउंट है तो उसमें कोई एक करेंसी ही होल्ड करोगे, ये भी चीज़ आप समझ जाओ पहले ध्यान से। क्या बोला मैंने, अगर आपने फॉरेन करेंसी अकाउंट अगर आपने डॉलर करेंसी में बनाया है तो आपके सिर्फ इस अकाउंट में डॉलर ही आएगा, इसमें यूरो नहीं आ जाएगा, इसमें पाउंड नहीं आ जाएगा। कुछ लोग इसमें भी कंफ्यूज होने लग जाते कि सर फॉरेन करेंसी का अकाउंट है ना, अरे फॉरेन करेंसी अकाउंट नहीं, डॉलर अकाउंट है आपका वो। आप मुझे बताइए उसी अकाउंट में डॉलर भी आएगा, उसी अकाउंट में यूरो भी आएगा, जब बैंक के स्टेटमेंट लेने जाओगे तो कौन सी करेंसी का स्टेटमेंट मिलेगा आपको, सोच के देखना थोड़ा देर के लिए। अच्छा, हर एक करेंसी का अकाउंट में उसमें अमाउंट लिखा रहेगा तो बैलेंस कौन सी लिखा के लिख के देगा वो हमें। मान लीजिए हमारे अकाउंट में एक हज़ार डॉलर आया और दो हज़ार यूरो आए, हम क्लोजिंग बैलेंस देखने जाते क्या दिखाएगा, अच्छा सारे दिखाएगा, इस करेंसी का इतना, इस करेंसी का इतना, इस करेंसी का इतना। पता कितनी कॉमन सी बात है, और इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे। भाई फॉरेन कर, अरे फॉरेन करेंसी अकाउंट नहीं है, वो किसी एक करेंसी का अकाउंट है। अगर आपका दो कंट्री में अगर ट्रांजेक्शन होती है तो दो अकाउंट होने पड़ेंगे। यही आगे पढ़ोगे आप नॉस्ट्रो वस्ट्रो के अंदर, यही सेम चीज़ बैंक के साथ होता है। हमारे को नॉस्ट्रो वस्ट्रो अकाउंट पढ़ना है। अगर एक एसबीआई का डॉलर अकाउंट है नॉस्ट्रो में तो उसमें यूरो नहीं आ सकता। फिर उसी एसबीआई बैंक का डॉलर यूरो अकाउंट भी आपको होना पड़ेगा नॉस्ट्रो में। उसी को क्या कहते हैं, जापानीज येन अकाउंट भी होना पड़ेगा नॉस्ट्रो में। यानी कि हर एक करेंसी का एक अकाउंट होना पड़ेगा, एक अकाउंट में दूसरे करेंसी नहीं आ सकता है। ये पहले दिमाग में सेट कर लो, करेंसी को पकड़ना बहुत जरूरी है फॉरेन करेंसी अकाउंट में। वापस आइए, ये एक्सेप्शन तो है हमारे पास कि हम फॉरेन करेंसी अकाउंट ओपन करके उसमें हम अपना अकाउंट पैसे होल्ड कर सकते हैं। जैसे अभी क्या हुआ देखो, अभी ये ट्रांजेक्शन किया था हम लोगों ने, ये मान लीजिए इंपोर्ट किया था, अब यही पार्टी एक्सपोर्ट भी करता होगा। एक्सपोर्ट जब किया होगा तो मान लीजिए इनके पास डॉलर हंड्रेड आया था, आया था, इसने अपना फॉरेन करेंसी अकाउंट ओपन कर रखा था डॉलर वाले, उसने अकाउंट में डॉलर हंड्रेड रख लिया, वो तो अलाउड है क्योंकि गवर्नमेंट के नज़र में तो है ना कि आपके अकाउंट में डॉलर हंड्रेड है, इसको कोई थोड़ा ना मना कर सकता है। अब जब अगले बार पे करने हैं, वो पहला वाला ट्रांजैक्शन था, जब अगला बार इसको पे करने हैं कितना, हंड्रेड डॉलर, तो वो जो उसके फॉरेन करेंसी अकाउंट में जो डॉलर हंड्रेड पड़ा हुआ था उससे वो पेमेंट कर देगा उनको। क्या कोई करेंसी का रिस्क है? नहीं है, याद रखिएगा। बट ऐसे ट्रांजेक्शन आपको बहुत ही कम मिलेगा क्वेश्चंस के अंदर, एक दो ट्रांजेक्शन मिलेगा ऐसा भी जिसके अंदर हमने हमारे पास फॉरेन करेंसी अकाउंट होंगे, उसमें हम अपने पैसे रखेंगे और फिर उसी को क्या करेंगे, पेमेंट कर देंगे, तो वहाँ पे कोई करेंसी कन्वर्जन नहीं होगा। बट मैक्सिमम ट्रांजेक्शन जो हो गया, कुछ नहीं बोला गया होगा तो हमारे पास फॉरेन करेंसी अकाउंट नहीं होगा। ये पहले दिमाग में लेके चलेंगे कि हमारे पास फॉरेन करेंसी अकाउंट नहीं होगा, अगर होगा तो रिस्क ही नहीं आएगा, ठीक है। If question is silent assume we don't have foreign currency bank account. कुछ भी ना आप ओपन करोगे ना आप दोगे, क्योंकि अगर बैंक अकाउंट ओपन करके अगर उसमें पैसे रख लिया आपने तो फिर रिस्क खत्म हो गया, फिर क्वेश्चन में हेजिंग ही नहीं होगा। और हमारे को जितने भी क्वेश्चन होंगे मैक्सिमम क्या करना होता है उसमें हेज करना होता है, ठीक है, यहाँ तक okay. Settlement should be made in invoice currency only unless otherwise stated. कुछ ना बोला गया हो तो हमारे सेटलमेंट जो होगी यानी कि जो पेमेंट रिसीट होगी हमेशा किस करेंसी में होगा, इनवॉइस करेंसी में, जिसमें अभी इनवॉइस बनाया जा रहा था। ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा। Do not get confuse to identify foreign currency and home currency. Question के अंदर बहुत बार हमें कंफ्यूजन होता है, हमें यही नहीं पता चलता है कि कौन सी फॉरेन करेंसी है कौन सी होम करेंसी है। जैसे एक झलक दिखाते हैं थोड़ा देर के लिए, क्योंकि थोड़ा बहुत झलक देखते रहोगे ना तो इंटरेस्ट बना रहता है। देखते हैं, झलक दिखला जा, आ गए जी, चलो आने दो इसको, चलो बुला लेते हैं इसको। <laughs> ठीक है, पढ़ते क्वेश्चन देखते आप लोग पता कर पाते हो कौन फॉरेन है कौन होम है या नहीं। आइए, कोई समथिंग समथिंग है बी लिमिटेड, कोई है बी लिमिटेड, खरीदा है कुछ फ्रॉम फॉरेन फॉर्म। ध्यान से देखिए, बाहर वाले फॉर्म से बी लिमिटेड ने कुछ सामान खरीदा है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट खरीदा है that will require the payment of L C nine lakh on thirty first May two thousand eighteen, यानी कि खरीदा है तो पेमेंट तो करने पड़ेंगे, एल सी नाइन लाख का पेमेंट करना पड़ेगा। ठीक है, बस बता दो अब कौन कौन पार्टी है इसमें, बी लिमिटेड, <laughs> एक कौन है, फॉरेन फॉर्म। ठीक है, अब इसमें कह रहे हैं कि पेमेंट करना है आपको एल सी नाइन लाख। ठीक है, बी लिमिटेड ने इंपोर्ट किया हुआ है, इसको पेमेंट करना है कितना बताइए, एल सी नाइन लाख। सबसे पहली बात, ये एफ आर, ये I S O code तो नहीं है, क्योंकि I S O code जो होता है वो तो थ्री डिजिट का एब्रीवेशन होता है, एल सी तो कोई I S O code है नहीं, यानी कि स्टैंडर्ड नहीं है। ये स्टैंडर्ड अगर होता ना तो क्या होता, वो थ्री लेटर का एब्रीवेशन होता। ये स्टैंडर्ड नहीं है, ये लोकल है। ऐसे समझ जाओ कि कुछ भी जो मर्जी लिख दिया, ऐसे एन सी लिख दिया, भाई अब इतना हम इतने कंट्री का हम करेंसी याद रखने जाएँगे क्या? अब यहाँ दिक्कत आ गई। अब बी लिमिटेड कहाँ से ये भी नहीं बोला, एफ एफ कहाँ से ये भी नहीं पता, और एल सी कहाँ का करेंसी ये भी नहीं पता। हमने कहाँ बताया आपको ग्यारह करेंसी की लिस्ट में एल सी तो डाला ही नहीं हमने। ठीक है, अब कुछ लोग बोल देते हैं लेटर ऑफ क्रेडिट, अरे लेटर ऑफ क्रेडिट डॉक्यूमेंट होता है, करेंसी थोड़ा ना होता है लेटर ऑफ क्रेडिट। अब कुछ बोला है उसने कि देखो स्पॉट रेट चल रहा है ना, L C ten पर डॉलर, ओके, कुछ तो हिंट मिला हमें, वन डॉलर का एल सी क्या बोला इसने, टेन बोल दिया, यानी कि इतना तो क्लियर हो गया कि एक कहाँ से है डॉलर्स, एक कहीं ना कहीं यूएस है और एक अब जब पता ही नहीं है, तो अब हम क्या ये ये कंफ्यूज होते रहे कि ये किसके लिए होम करेंसी किसके लिए फॉरेन करेंसी। अब ढूंढो, बी है यूएस से या एफ एफ है यूएस से। अगर ये यूएस से है तो ये हो जाएगा उसके लिए फॉरेन करेंसी, और ये अगर यूएस से है तो इसके लिए फॉरेन करेंसी हो जाएगा। और क्योंकि आपको पता है इसका रिस्क किसके पास होगा, याद रखना ये इनवॉइस करेंसी एक के लिए रिस्क जनरेट करता है, एक के लिए रिस्क जनरेट नहीं करता है। अभी तो हमने देखा एक के लिए रिस्क है, दूसरे के लिए रिस्क नहीं है। तो हमें ये बताओ ना, ये एलसी में जब पेमेंट हो रही है तो एलसी में पेमेंट हो रही है तो किसके लिए रिस्क है, ये बी लिमिटेड के लिए रिस्क है या एफ फॉरेन फर्म के लिए रिस्क है? ये डिसाइड जब तक नहीं करेंगे तब तक ये क्वेश्चन ही नहीं सॉल्व होगा। बात समझ में आ गई? तो यही मैंने बोला है कि आपको कंफ्यूज नहीं होना है।
अब वो जब जाएँगे वहाँ तो हम डिसाइड करेंगे ना, अभी क्यों डिसाइड करें, हमें तो अभी प्रॉब्लम दिखाना था ना आपको, उसकी सॉल्यूशन तो वहाँ पहुँचेंगे तो हम निकालेंगे ना। वही मैं बोल रहा हूँ कि ज़्यादा कंफ्यूज मत हो आइडेंटिफाई करने के लिए कि फॉरेन करेंसी कौन सी और होम करेंसी कौन सी है। वैसे आपको मैं थोड़ा सा हिंट दे दूँ, ये जो मैंने आपको एक झलक दिखाया था ना अभी, ये जो झलक है ना, ये एलसी का मतलब होता है लोकल करेंसी, कोई किसी कंट्री का करेंसी नहीं है। एलसी का मतलब होता है लोकल करेंसी। अब ये लोकल करेंसी भी जब है ना, तो किसी एक के लिए लोकल है वो, दूसरे के लिए फॉरेन है वो। लोकल करेंसी किसी एक के लिए होता है, दूसरे करेंसी पार्टी के लिए नहीं होता है। तो यहाँ पे ये देखना है कि लोकल किसके लिए है। बात समझ में आ गई? क्योंकि दूसरे पार्टी के लिए वो क्या होगा, फॉरेन है। और जब तक ये फॉरेन करेंसी नहीं है तब तक कोई रिस्क ही नहीं है, क्योंकि आगे इस क्वेश्चन के अंदर बोला है कि आप मुझे बताइए हेजिंग का कुछ टेक्निक है, तो ये हेजिंग तो तब करोगे ना जब रिस्क आएगा, और रिस्क तब आएगा जब ये लोकल करेंसी भी आपके लिए क्या होगा, फॉरेन करेंसी होगा। ये मैं ही यही कह रहा हूँ यहाँ पे कि देखो आप होम करेंसी और फॉरेन करेंसी में कंफ्यूज मत हो, सिंपल सी काम करो, इनवॉइस करेंसी उठाओ। हमारे केस में एलसी क्या था बताइए, Invoice currency, LC invoice currency, यानी कि लोकल करेंसी हमारा इनवॉइस करेंसी है। और या तो सेटलमेंट करेंसी डिसाइड करो and conclude that it is foreign currency. बोलोगे सर वो तो लोकल करेंसी है, अरे लोकल करेंसी नहीं है वो, वो अभी भी क्या है, फॉरेन करेंसी है। क्योंकि अगर वो फॉरेन करेंसी नहीं है तो करना क्या है हमें, सोच के देखो। अगर वो फॉरेन करेंसी नहीं है तो करेंसी कन्वर्जन ही नहीं होगा ना, और जब करेंसी का कन्वर्जन ही नहीं होगा तो रिस्क किस बात का और हेजिंग किस बात का, सोच के देखो आप,
मतलब यूएसडी लोकल करेंसी हुई।
देख लेंगे। हाँ ये बिल्कुल सही कह रहे हो आप कि लोकल करेंसी वहाँ पे जो होम करेंसी है ना वो डॉलर है, बिल्कुल सही बोला आपने कि यहाँ पे ये लोकल, ये फॉरेन करेंसी है, ठीक है, ये फॉरेन करेंसी है और डॉलर जो है ना यहाँ पे, ये डॉलर यहाँ पे होम करेंसी है, बिल्कुल सही बोला है। यानी कि इस, इसमें यूएस के पार्टी को हेजिंग नहीं करना है। बात समझ में आ गई? वैसे चलो पढ़ के आपको पता चल जाएगा आगे, क्योंकि यहाँ पे यूएस का रेट दिया है और फॉरेन का रेट दिया है, यहीं से क्लियर हो जाता है कि ये फॉरेन ऊपर भी लिखा था और नीचे भी क्या वर्ड यूज किया, फॉरेन, और फिर बोला यूएस, तो ये कहीं ना कहीं ये यूएस जो है ना, ये यूएस है, इसका मतलब इसके लिए क्या था बताइए?
लोकल के लिए ये फॉरेन
नहीं नहीं, ये, ये तो यूएस से है ना, तो इसके लिए डॉलर होम करेंसी है ना, तो इसके लिए क्या है बताइए, Invoice currency is foreign currency. तो ये हेज करेगा, कौन हेज करेगा इस क्वेश्चन के अंदर, बी लिमिटेड अपने आप को हेज करेगा। तो ये जितने भी क्वेश्चन जो सॉल्व होगी ना, ये बी लिमिटेड के पॉइंट ऑफ व्यू से सॉल्व होगी, ना कि इसके पॉइंट ऑफ व्यू से सॉल्व होगी। तो यही मैंने बोला है कि अरे वो क्या लिखता है उसको भूल जाइए, आपको क्या आइडेंटिफाई करना है, इनवॉइस करेंसी को आइडेंटिफाई करो और इसको कंक्लूड करो कि ये फॉरेन करेंसी ही है, क्योंकि होम करेंसी वो हो ही नहीं सकता। होम करेंसी में कोई रिस्क नहीं आता है, अभी आपने जर्नल एंट्री डाल के चेक कर लिया।
After that identify the party for whom it is foreign currency and take corrective action for that party to minimize the risk. यानी कि ये जो क्वेश्चन सॉल्व होगी हमेशा किसके करेंसी के लिए सॉल्व होगी, फॉरेन करेंसी के लिए। तो जो पेमेंट रिसीट हो रही है वो क्या है हमारे लिए, फॉरेन करेंसी। और ये जिस दिन भूल जाओगे क्वेश्चन में कंफ्यूज होते रहना, और पता चला कि इधर उधर के चक्कर में गलती से कुछ और सोच लिया। अब अभी आपने चेक करा था, एक पार्टी को एप्रिसिएशन में फायदा हो, सॉरी लॉस होती है, तो दूसरे पार्टी को क्या होता है, डेप्रिसिएशन में होती है। और जहाँ पे एप्रिसिएशन हो गया वहाँ पे अगर डेप्रिसिएशन ले लिए तो फिर वो क्वेश्चन में जहाँ पे लॉस होना था वहाँ गेन हो जाएगा, और जहाँ गेन होना था वहाँ लॉस हो जाएगा, और वो क्वेश्चन ही नहीं सॉल्व होगा। इसीलिए सिंपल करके पढ़ते हैं हम लोग। एक चीज़ दिमाग में सेट कर लेंगे, अरे फॉरेन और होम में तो कोई झमेला ही नहीं है, जो इनवॉइस करेंसी है वही हमारे लिए क्या है, फॉरेन करेंसी है। नाम कुछ भी दे दे तू, एलसी क्यों ना लिख दे तू, लोकल करेंसी भी लिख देगा ना, तो लोकल करेंसी किसी एक के लिए, लोकल करेंसी जानबूझ के ऐसे दे रखा है कंफ्यूज करने के लिए कि हमने इनवॉइस किस करेंसी में बनाया है, लोकल करेंसी में। तो भाई लोकल करेंसी में तो हम क्या करें, यहाँ हवन करें क्या, हमें तो हेज करना है, कब हेज करेंगे, जो फॉरेन करेंसी होगी, सिंपल सी बात है। ओके चलो बढ़ते हैं आगे। आप लोगों ने डिसाइड किया था कि ब्रेक ना लेंगे ना, कोई बात नहीं, नहीं लेंगे, थोड़ा जल्दी छोड़ देंगे ना, ठीक है। वैसे भी आप लोग अभी थके हुए से लग नहीं रहे हो। <coughs> चलो बढ़िया है,
कितने बजे तक हो जाएगी?
कर लेंगे, नौ छोड़ देता हूँ नौ बजे, फिर कोई बात नहीं, नाइन टेन तक।
मेरे को लेने आना।
हाँ ठीक है, बता दो। हाँ आइए इसमें <coughs> नाइन टेन तक बुला लो आप, बोलो कि नाइन टेन तक पहुँच जाए तो अच्छा रहे।
आपने कहा कि अ, जैसे हम अ, जो भी इनवॉइस पे करेंसी दे रखी होगी उसे हम फॉरेन करेंसी मानेंगे।
हाँ
that means कि हर क्वेश्चन में रिस्क इन्वॉल्व होगा ना।
तो रिस्क अगर नहीं होगा ना तो कुछ करना ही नहीं है। ध्यान से सोचो आप, ये पूरे चैप्टर के अंदर हम क्या पढ़ रहे हैं बताओ, फॉरेन करेंसी के रिस्क को मिनिमाइज कर रहे हैं। अब थोड़ा देर के लिए सोचो, अगर होम करेंसी बन जाता है वो, तो क्या कन्वर्जन होगी?
नहीं होगा।
नहीं होगी। और अगर कन्वर्जन नहीं होगी तो करे क्या फिर? अब कन्वर्जन नहीं है मतलब लॉस गेन भी नहीं है। जब लॉस गेन नहीं है तो बचाए किसको, और जब बचाना नहीं है तो ट्रीटमेंट क्या करें हम? क्योंकि पूरे के पूरे चैप्टर के अंदर ये जो करेंसी कन्वर्जन से जो रिस्क अराइज हो रहे हैं ना, उसी को बचाने वाले काम करते हैं और कुछ नहीं है। बात समझ में आ गए? तो इसीलिए जिस क्वेश्चन में होम करेंसी हो जाएगा ना, उसका कुछ आगे बढ़ेगा ही नहीं, क्योंकि ना उसका लॉस निकाल सकते ना गेन निकाल सकते, और इतने सारे जो भी बोला ना, इतने सारे टेक्निक्स जो है पढ़ेंगे, वो सब में लॉस को मिनिमाइज करने वाले टेक्निक्स है कि हम ये क्या कर ले ताकि हमारा रिस्क क्या हो जाएगा, मिनिमाइज हो जाएगा।
प्रैक्टिकली सर क्या ऐसा पॉसिबल है कि मतलब प्रैक्टिकली तो पहले से सब कुछ सेटल होता है ना कि हम
तो प्रैक्टिकली वही तो हम कह रहे हैं कि जैसे मान लीजिए मिस्टर यूएसए के साथ ट्रांजेक्शन होता है, इनवॉइस बना दिया रूपी में, तो अब बताओ क्या होगा? फॉरेन करेंसी के इन्वॉल्वमेंट कुछ भी नहीं होगा, अभी प्रैक्टिकली कुछ नहीं होगा, सोच के देखो ना आप।
जिस पार्टी का ट्रांजैक्शन सारे रूपी में होता है वो कभी आज तक उनको रेट भी नहीं पता होता कि डॉलर कहाँ पहुँचा है, क्योंकि उन्होंने इनवॉइस बनाया सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का और उसके जेब में क्या आया सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो क्या करने जाएगा बैंक में सोचो। तो प्रैक्टिकली भी नहीं होता है, समझ में आ गया। प्रैक्टिकली भी तभी वहाँ पे फॉरेन करेंसी की इन्वॉल्वमेंट होती है जब वहाँ आता जाता है। अभी अगर आपको यूएस जाना है, मान लीजिए कोई एक्सपोर्ट इंपोर्ट नहीं करते हो आप, ट्रीटमेंट के लिए किसी के, मान लीजिए आपको फैमिली में या किसी रिलेटिव का कुछ हुआ है, ट्रीटमेंट के लिए जा रहे हो। अब आप जब जाओगे, अगर रुपी लेके जाने दे आपको और रुपी ही वहाँ खर्चा हो जाए तो कुछ फर्क ही नहीं पड़ता है। लेकिन होता क्या है, वहाँ पे आपको रुपी लेगा नहीं, और वहाँ पे जब रुपी हो सकता है लेके अगर आप यहाँ चले जाओ और वहाँ पे बदलने जाओ तो बोलेगा कि हम लेंगे ही नहीं, हो सकता है रुपी वहाँ से अपना कर रहा हो। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, पहले से इंतजाम करके चलते हैं, पॉपुलर करेंसी लेके जाते हैं। भाई डॉलर तो पॉपुलर है, कहीं भी एक्सेप्ट हो जाएगा, तो चलो यहाँ डॉलर लेके निकल जाते हैं और वहाँ डॉलर हम फिर कन्वर्ट करा के जो भी करेंसी होगा उसको हम लोग काम कर लेंगे। तो इसीलिए जहाँ पे भी करेंसी का इन्वॉल्वमेंट होगा ना, फॉरेन करेंसी, वही सिर्फ क्या है हमारे लिए रिस्क अराइज करता है। और अभी जब हम क्वेश्चंस वगैरह पूछेंगे तो देखिएगा ये जो टू ए कोर्ट में आता है ना, खरीदने, बिड रेट और आस्क रेट हमारा बदल जाता है। मतलब जब आगे जाओगे तो एक करेंसी को खरीदने का रेट अलग हो जाएगा और बेचने का रेट आपका अलग हो जाएगा, क्योंकि जो मनी एक्सचेंजर होता है ना वो अपना प्रॉफिट लेके चलता है। जैसे आप जाइए कहीं मनी एक्सचेंजर के पास जाओ आप, वो आ गया, अब यही है सामने ही है, चलो इस टॉपिक पे यही जाते खत्म, यही वाले जो हम अभी बात करें ना वो सामने हमारे टॉपिक वही दिख रहा है। Concepts related to exchange rate, यानी कि कुछ कॉन्सेप्ट्स वगैरह है, बेसिक कॉन्सेप्ट वगैरह है, सारे किससे रिलेटेड है, एक्सचेंज रेट से, उस सबको देखते हैं। एक है बिड आस्क एंड स्प्रेड, वो आप लोग देखते रहिएगा, मैं यहाँ लिखता हूँ क्योंकि बार बार उसको रीड करेंगे ना लगेगा ऑडिट कर रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पे लिखते भी चलते हैं हम लोग अभी पढ़ रहे हैं, तब तक आप लोग उसको हाईलाइट करो। मैं इधर लिख रहा हूँ, इसका मतलब आपको टाइम दे रहा हूँ, इसको कलरफुल बना लेने के लिए आप हेडिंग वेडिंग को थोड़ा सा हाईलाइट कर लो, ठीक है। Some concepts related to exchange rates, इसमें सबसे पहले हम लोग जो देखते हैं, इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आएंगे, ठीक है, कोशिश करते हैं आज इस सारे कॉन्सेप्ट को पढ़ ले। इसमें आएगा सबसे पहले बिड आस्क और spread, bid ask and spread. आपने देखा होगा थोड़ा देर पहले जब हम मार्केट में गए थे तो कुछ ऐसा ही कुछ लिखा हुआ था, था ना। थोड़ा देर पहले जब हम यहाँ पे गए थे तो कुछ ऐसा ही कुछ दिख रहे थे, U S D I N R, U S D I N R, हम इस पर किसी पे क्लिक कर दिया, ये देखो ये कुछ दिख रहा था। बिड मतलब बाई करने का रेट, आस्क मतलब सेल करने का रेट। तो यही चीज़ है, बाइंग रेट को ही फॉरेन एक्सचेंज के मार्केट में इसको बिड भी बोला जाता है, ठीक है।
बाइंग रेट को क्या बोला जाता है? बिड रेट। और सेलिंग रेट को क्या बोला जाता है? आस्क रेट। इसी को ऑफर रेट भी बोला जाता है, इसी को कभी-कभी आपको ऑफर रेट भी लिखा जाएगा। और इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होता है ना, वो स्प्रेड होता है। इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो क्या हो गया हमारे लिए? स्प्रेड। अब सोचिए, जब बिड रेट बोला गया है तो वो तो किसी एक के लिए बिड रेट है ना, वो है ना। अब क्या होता है, यहाँ देखो, हम जाते हैं बैंक में, हम जाते हैं बैंक में और बैंक वाले हमें रेट कोट करके देता है dollar one equal to rupee, चलो मैं अभी वाले रेट लेता हूँ एटी, और यहाँ लिख के दे देता है एटी टू। आप मनी एक्सचेंजर के पास पहुँचो अभी, आप देखते होगे कि कहते हैं कि मनी एक्सचेंजर कमीशन पे काम करता है, लेकिन कमीशन कभी दिखेगा ही नहीं आपको। यही दो रुपये का कमीशन होता है उसका। आपसे जब वो खरीदेगा तो अलग रेट पे, और आपको जब बेचेगा तो अलग रेट पे। जब वो आपसे खरीदेगा तो अस्सी पे खरीदेगा, एटी के रेट पे डॉलर आपसे लेगा, मतलब डॉलर आपसे खरीद के आपको कितना देगा? एटी। ध्यान से देखते रहिएगा। आप गए मनी एक्सचेंजर के पास, मनी एक्सचेंजर को मैं थोड़ा देर के लिए किसको रख देता हूँ? बैंक को। आप हो कस्टमर, ध्यान से सुनिए, कस्टमर जाता है जब डॉलर लेके, ध्यान से सुनते रहिएगा, डॉलर जब लेके जाता है तो उनसे वो लेगा क्या पता है? रुपीज़ में एटी, सॉरी एटी बेच रहा है ना कस्टमर, सॉरी बैंक खरीद रहा है, ठीक है, एटी देगा बैंक। बैंक देखो, बैंक के जेब से कितना निकल रहा है? बैंक के जेब से निकल रहा है एटी। क्या मैं बोलूँ कि एटी का आउटफ्लो हो गया इनका? और जब यही चीज़ आपसे, ये बैंक जब आपको क्या बोलेगा पता है कि आप अगर बोलते हो कस्टमर बैंक के पास जाके और उनको बोलते हो कि मुझे डॉलर चाहिए चाहिए, तो आपसे वो लेगा कितना पता है? रुपीज़ एटी टू। ध्यान से देखिए ये क्या हो रहा है यहाँ पे, ले रहे हैं बैंक एटी टू, मतलब जेब में आ रहा है एटी टू और जा रहा है एटी। तो देखना बीच में कितने रुपये बच गया इसका, दो रुपये। तो हम लोग इसी को दो रुपये कमीशन बोलते हैं, लेकिन खास करके वो कमीशन नहीं, वो स्प्रेड है, bid rate and ask rate. अब एक चीज़ सोचिएगा, देखिए मार्केट में कुछ कॉमन पार्लेंस भी कोई चीज़ होती है। कॉमन पार्लेंस मतलब जो लोग समझ जाते हैं, जिसका कोई रिटर्न ऐसा रूल नहीं है लेकिन लोग समझते हैं। तो कॉमन पार्लेंस यहाँ पे क्या जनरली यूज प्रैक्टिस जो है, इसमें पहले बिड रेट लिखा जाता है, बाद में आस्क रेट लिखा जाता है। क्या आता है? पहले बिड रेट, बाद में आस्क रेट। अब जैसे कहीं पे भी चले जाओ, क्वेश्चन में कहीं पे भी उठा लेना, आप कहीं पे उठाओगे ना तो आपको देखो जैसे ये दिख रहा है तो ये आपको बिड रेट है और ये क्या है, आस्क रेट है। देखो पहले क्या दिख रहा है आपको, छोटा और बाद में बड़ा। कोई भी क्वेश्चन पे पहुंच जाइए, अगर टू ए कोड क्वेश्चन आपको कहीं पे भी दिखेगा तो ये देखो बिड रेट आस्क रेट, देखो आस्क रेट आपको क्या दिख रहा है, बड़ा दिख रहा है। लेकिन कभी-कभी इंस्टीट्यूट जो होते हैं ना, कुछ लोग जो होते हैं नींद में भी होते हैं, नींद में भी तो क्वेश्चन बनाते होंगे कुछ लोग कि नहीं बनते होंगे कभी-कभी। तो जब नींद में जब होते हैं ना और तब जब क्वेश्चन बनते हैं तो कुछ इस तरीके का भी सिचुएशन आ जाता है।
ये देखो नींद में है शायद, देखो ध्यान से। अब मैं नहीं कह रहा, ये इंस्टीट्यूट का ही स्टडी मैटर सी इंस्टीट्यूट का है। हाँ ये एक चीज़ और बता दूँ, हमारे बुक के अंदर जो होते हैं ना आ, कुछ लोग जो होते हैं ना यूट्यूब वाले खास करके, उनको लगता है कि हमारे बुक में ना सिर्फ सी एम ए वाले का ही क्वेश्चन है, वो धोखे में जी रहा है, क्योंकि यहाँ कुछ नहीं लिखा हुआ है, देख रहे हो। और देखो जब ऊपर जा, जाओगे ना, अरे यहाँ पे तो थोड़ा सा कम है क्वेश्चन, इधर की तरफ आते इधर कहीं पे भी चले जाते हैं। देखो ध्यान से देखिए, कहीं पे भी जाओगे ना तो यहाँ पे सी एम ए लिखा हुआ है, दिख रहा है कुछ, दिख रहा है कुछ? तो उनको ये दिख जाता है कि अरे सारे क्वेश्चन तो सी एम ए के, क्योंकि यहाँ सी ए लिखा होता तो नज़र जाता उसका। अरे देखो है क्या, पहले हमने जब पढ़ाना शुरू किया तो हमने तो सी ए के हिसाब से शुरू किया, उनके सारे क्वेश्चंस वगैरह कलेक्शन कर लिए। जब हमें पता है कि हम सी ए को पढ़ा रहा हूँ तो वहाँ बार बार मैं सी ए लिखूँ क्या, ज़रूरत ही नहीं होता है, बाई डिफ़ॉल्ट पता है। बाद में जब बच्चे सी एम ए के भी आने लग गए तो हमने बोला कि चलो ठीक है, जब सी ए का रहे तो उसके भी रिसर्च करने पड़ेंगे, उसके भी क्वेश्चंस वगैरह डालने पड़ेंगे, फिर उसके स्कैनर वगैरह पास्ट का क्वेश्चन देखने लगे। अब डिफ्रेंशिएट कैसे करूँ, कंफ्यूज हो जाएगा सब। तो मैंने क्या करा, क्वेश्चन के नीचे सी एम ए डालने लग गए, तो मैंने उसके सामने सी एम ए डाल दिया कि चलो ठीक है, ये सी ए बाई डिफॉल्ट हो गया, ये सी एम ए हो गए। तो इसीलिए देखना हर क्वेश्चन के अंदर नीचे का रेफरेंस जो दिखेगा आपको सी एम ए का होगा और ऊपर का सिर्फ रेफरेंस जो होगा वो किसका होगा, सी ए का होगा। अब किसी क्वेश्चन में यहाँ कोई रेफरेंस नहीं, सिर्फ नीचे नीचे है, तो एक्सक्लूसिव सी एम ए का क्वेश्चन है। कहीं पे नीचे कोई भी रेफरेंस नहीं, सिर्फ ऊपर है, तो वो एक्सक्लूसिव सी ए का है। क्योंकि किसी भी अटेम्प्ट का R T P, M T P या सजेस्टेड हो या मैंने छोड़ा नहीं है। जैसे हर अटेम्प्ट में जो भी R T P, M T P आते हैं, एक एक क्वेश्चन को हम देखते हैं और उसको कहीं पे अगर मैच हो रही है तो रेफरेंस को हम ऐड करते ही करते हैं। तो इसका मतलब मिस्टेक छूटा हुआ नहीं होता है। हाँ, कहीं कहीं पे एक परसेंट चांसेज है कि ये जो रेफरेंस लिखा होता है ना कहीं पे, वो 2003 नवंबर की जगह कभी कभी वो मई का हो जाता है, तो इतना वन परसेंट में मिस्टेक दिख जाता है क्योंकि वो मिस्टेक हो रखा है कहीं कहीं पे। चलो वापस आ जाते हैं, हम कहाँ थे, कहीं तो थे।
क्वेश्चन
ये देखो, ये जो है ये मेरा क्वेश्चन नहीं है, है ना। अब यहाँ क्या होता है पता है, ये इकलौता क्वेश्चन है, ये एक ही क्वेश्चन है जिसमें ऐसा मिस्टेक है, ठीक है। तो अब मुझे बताइए इसमें क्या करा जाए।
उल्टा करके लगा
देखो, जहाँ कहीं भी कुछ गलतियाँ नज़र आता है या हमें लगता है कि अटपटा दिख रहा है, तो लॉजिक को हमेशा बेस बनाइए और लॉजिकली जो सही होता है उसके साथ जाइए। हमारा कॉमन प्रैक्टिस क्या कहता है कि देखो ये बिड होना चाहिए, ये आस्क होना चाहिए। मान लीजिए गलती से बड़ा रेट पहले लिख दिया, तो क्या इसको मैं बिड रेट मान लूँ? तो आप मुझे बताइए, महँगा अगर मनी एक्सचेंजर महँगा खरीदने लग जाएगा और सस्ता बेचेगा तो रोड पे आ जाएगा, लॉजिकली गलत है, तो उस पर रोड पे नहीं लाना है। हम ये मान लेंगे कि शायद आपसे गलतियाँ हो गई। और याद रखना, ये अभी एग्जाम में नहीं आया और एग्जाम में आएगा, मैं आपको लिख के देता हूँ, जो कॉपी पेस्ट की आदत है ना जिस तरीके के इंस्टीट्यूट की, एग्जैक्टली यही लिख के आएगा। और मैं आपको बताता हूँ, अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आ गया ना तो मुश्किल से दस परसेंट स्टूडेंट को मार्क्स मिलेगा, जबकि सब कुछ वो सही करके आएगा। नज़र डालता ही नहीं बच्चे किस पे, एक्सचेंज रेट पे नज़र भी नहीं डालता एक बार कि ये बड़ा या छोटा, कभी नज़र नहीं डालता, इतना मगन रहते ना एग्जाम के अंदर कि बस क्वेश्चन सॉल्व करना, अरे आगे लगे पहला वाले रेट लगेगा या पीछे वाले, ये देखेगा भी नहीं कि अरे पहले वाले रेट क्या हो चुका है। क्योंकि हम जैसे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो आप लोग को आदत डलवाएँगे, अरे आंसर आ रहा है तो एक बार पहले कुल होके सोचो, जो क्वेश्चन पूछा गया था उसके मुताबिक क्या मोटा मोटा आपका आंसर सही आ रहा है नहीं आ रहा है। क्योंकि उससे जब लॉजिकली मोटा मोटा अगर आपको लगता है, जैसे बहुत बार होता है प्रेजेंट वैल्यू फ्यूचर वैल्यू का कैलकुलेशन करोगे, कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाएगा, यहाँ के हज़ार रुपये यहाँ का बारह सौ रुपये दिख जाएगा। अरे पहले एक बार चेक करो ना, क्या वहाँ का थाउजेंड यहाँ का ट्वेल्व हंड्रेड कैसे हो जाएगा, क्योंकि वो कैलकुलेशन मिस्टेक हो रखा है, वो इमीडिएट पकड़ में आ जाएगा आपका। बात समझ में आ गई? तो इसीलिए जब भी क्वेश्चंस वगैरह पढ़ते हो ना तो एक बार नज़र खोल के रखना, ये आपको क्या लेना है आस्क, और ये क्या लेना है आपको बिड, नहीं तो इसमें मार्क्स नहीं मिलेगा। और ये मिस्टेक करने वाले मुझे पता है पहले से मिस्टेक करने वाले होंगे ही होंगे, नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट होंगे। आने दोनों कभी एग्जाम में फिर दिखाऊँगा आपको सर्टिफाइड कॉपी बच्चे का। हाँ आगे ठीक है, नहीं नहीं वहाँ पे शायद वो स्प्रेड दे रखा है, हाँ ठीक है, फॉरवर्ड में ठीक है, सिक्स फोर और सिक्स, क्योंकि इसमें यूज नहीं होता ये, इसमें ये यूज ही नहीं होता, इसमें बस यही यूज होता है, ठीक है। जैसे इस बार भी सी एम ए के एग्जाम के उसमें एम सी क्यू में तीन चार मिस्टेक है, बट वो मिस्टेक से एक मिस्टेक से फ़र्क पड़ता है, बाकी मिस्टेक से फ़र्क ही नहीं पड़ता है, क्योंकि वो एक्सचेंज रेट में फिर से मिस्टेक डाल रखा है। अभी तक के हिस्ट्री में एक बार सी एम इंस्टीट्यूट ने एक्सचेंज रेट के लिए मिस्टेक कर रखा था, आपको मैं बताऊंगा आगे। जो यही बिड और आज कभी पढ़ रहे हैं ना, मुझे अगर इसे लिख के देना हो फाइव जीरो और आगे लिखा जाता है अगर सेवन जीरो, तो इसका मतलब होता है, जैसे आपको देखते हो ना मोबाइल नंबर कंप्रेस्ड फॉर्म में चलता है, अगर लास्ट के दो डिजिट डिफरेंस होंगे तो मोबाइल नंबर में स्टार्टिंग के एट डिजिट सेम रखेगा और लास्ट के टू डिजिट बदल देंगे। जैसे मान लीजिए मेरा mobile number nine eight one one four six five four seven four भी है और आगे का एक और नंबर है मेरे पास जो कि सेवन फाइव है, तो ऐसे लिख देता हूँ। क्या होता है इसका मतलब बताइए, एक नंबर सेवन फोर है, दूसरा नंबर सेवन फाइव है, है ना। तो इसी तरीके से एक्सचेंज रेट मिलेगा आपको, खूब मिलेगा, मोर देन ट्वेंटी परसेंट के क्वेश्चन में तो ऐसे एक्सचेंज रेट मिलेगा। कैसे? इस तरीके से। तो हम क्या समझते हैं बताइए, दिस इज बिड रेट या आस्क रेट। तो आस्क रेट सेवेंटी कैसे हो सकता है एटी पॉइंट फाइव के? तो कहते देखो ये कंप्रेस्ड फॉर्म में पर्दे के अंदर छुपा हुआ है एटी, तो ठीक है eighty point five zero, eighty point seven zero, ठीक है, बहुत बढ़िया, ऐसे ही होना चाहिए। अभी पास्ट में एक बार सीएम इंस्टीट्यूट ने क्या किया था, बेवकूफ़ों के जैसे इसको कर दिया था वन जीरो। भैया तुम क्या कर रहे हो, वन जीरो हो ही नहीं सकता, ये गलत रेट लिख के दे दिया। एक बार अभी तक के पास हिस्ट्री में हुई थी, और जो कि अभी ये, अ, जनवरी 2023 में जो, जनवरी में ही हुई ना, 2023 में जो एग्जाम है, फिर से एक्सचेंज रेट ऐसे डाल दिया, लेकिन कोई फर्क पड़ता नहीं। क्यों फर्क नहीं पड़ता? क्योंकि उसमें रेट अप्लाई होता है ये वाले। अगर ये रेट अप्लाई होता उस टाइम, जब पीछे भी मिस्टेक हो रखी थी ना सीएमए इंस्टीट्यूट से, तो वहां पे भी आस्क रेट अप्लाई होने वाला नहीं था उस क्वेश्चन के अंदर, तो कोई फर्क ही नहीं पड़ा। भाई इसका मतलब क्या है किसी को पता ही नहीं चला, क्योंकि इंस्टीट्यूट ने कभी लिखा ही नहीं। बात समझ में आ गई? और इस बार भी मिस्टेक किया एमसीक्यू के अंदर, इस बार भी सीएमए इंस्टीट्यूट ने क्या किया पता है, यही रेट अप्लाई होने वाला था, तो इस बार भी नहीं पता कि इसका क्या मतलब है। बात समझ में आ गई? तो ये तो कभी होता ही नहीं है। तो अब हम लोग अपने तरीके से कुछ इंटरप्रिटेशन निकाल लेते हैं कि भाई कहीं शायद तुम ये तो नहीं कहना चाह रहे थे कि 80.50 और 81.10 तो नहीं कहना चाह रहे हो शायद। मैं फिर से अब रिपीट कर रहा हूं, ये हम लोग इंटरप्रिटेशन निकाल रहे टीचर लोग कि शायद ऐसा होगा क्या, क्योंकि ये तो होता ही नहीं कभी, क्योंकि और ऐसा तो कर नहीं सकते, 80.10 तो होगा ही नहीं इसका मतलब। और ऐसा भी नहीं है कि इसको कर दे 80.10 और इसको बिड रेट मान लिए तो बेवकूफ़ी वाले काम हो जाएंगे, क्योंकि बिड तो यही है, आस्क को ही बदलना है ना, बट हमारे लिए कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि क्वेश्चन में आता है। तो बहुत बार ऐसे मिस्टेक्स वगैरह होते हैं जिससे हमारे आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो वही सेम चीज़ होता है। चलो वापस आइए, Bid rate, buying rate of a currency is also termed as bid rate. Ask rate, selling rate of a currency also termed as ask rate. यहाँ पे एक काम करो, इस पे लिख लीजिए ऑफर रेट। ऑफर रेट भी कहीं कहीं पे आपको मिल जाता है। स्प्रेड दोनों का डिफरेंस, ठीक है, कुछ नहीं इसमें, आगे बढ़ते हैं। परसेंटेज स्प्रेड निकालने में भी कुछ लोगों को दिक्कत हो जाती है कि सर परसेंटेज में बेस क्या बनाए। जैसे देखते हो कभी कभी परसेंटेज प्रॉफिट निकालते हो, इतना तो क्लियर है कि स्प्रेड प्रॉफिट है। किसका प्रॉफिट है, किसका प्रॉफिट है, देख लो ध्यान से। ये अभी आपने बोला कि ये बाइंग रेट है, ये बाइंग रेट है किसके लिए, डीलर के लिए, जो जिसका रेट है। क्योंकि याद रखना आप अगर जाते हो बैंक में, ये देखो ध्यान से, कस्टमर गया है बैंक में डॉलर बेचने, आपको पता है इंडस्ट्री में कुछ टीचर वगैरह कहते हैं देखो कस्टमर के नज़रिए से this is selling rate, bank के नज़रिए से this is buying rate. वो कंफ्यूज कर दिया, वो गया वो बच्चे, वो आगे कुछ नहीं कर पाएगा टू ए कोर्ट के अंदर। इस तरीके से अगर पढ़े ना कि ये बाइंग रेट फॉर बैंक और सेलिंग रेट फॉर कस्टमर गया, वो ऐसे नहीं पढ़ा जाते, रेट बिड रेट ही होगा ये। इसको हमेशा क्या बोला जाएगा, बिड रेट ही है। याद रखना बिड रेट पे बैंक खरीदता है और कस्टमर बेचता जरूर है, लेकिन कस्टमर बेचता है इसका मतलब ये रेट आस्क रेट नहीं बन जाएगा, क्योंकि रेट कस्टमर लेके नहीं गया है। कस्टमर कोट किसने किया, ये रेट किसने कोट किया बताना। तो बैंक अगर कोट किया है तो रेट बैंक का है, बैंक का बिड बैंक का आस्क है। आप ये बोलो कि कस्टमर बिड रेट पे बेचता है, लेकिन रेट अभी भी क्या है, वो नाम बिड ही रहेगा, नाम नहीं बदल जाएगा आस्क। फिर कंफ्यूज हो जाओगे, बस ऐसे घूमते रहना, खास करके आगे होता है ऐसे बहुत सारे चीज़ों में। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ छोटी चीज़ों को ध्यान रखो, ये बिड है तो बिड ही रहेगा, ये बदलेगा नहीं। हम ये बोलेंगे कि कस्टमर बेचता है बिड पे क्योंकि ये कस्टमर का रेट नहीं है, रेट किसका है, डीलर का है, बैंक का रेट है। तो बैंक का अगर रेट है तो बैंक खरीदेगा 80 पे और बैंक बेचेगा 82 पे। तो ये बिड और आस्क जो है ना बैंक के लिए है, क्योंकि बैंक रेट कोट करता है। और एक और भी बात, जब एक बैंक दूसरे बैंक के पास जब जाता है तो रेट किसका होगा सोचो, एक दुकानदार दूसरे दुकानदार के पास जाता है, रेट कौन कोट करता है, रेट कौन कोट करता है, जिसके पास वो जाता है, यानी कि उसको हम बोलते हैं इंटर बैंक।
जिसके पास वो जाता है।
एक बैंक जब दूसरे बैंक के पास गया तो इंटर बैंक के में गया वो, तो जिसके पास जाता है उसका रेट होता है, ये ध्यान रखना। इसका मतलब वो बिड और आस्क किसके लिए हो गया, वो उसके लिए जो उसके पास गए हैं। ये कुछ लोग कहते हैं सर आपने तो बोला था बैंक, मैं ये नहीं बोला था बैंक, मैंने बोला था रेट जिसने कोट किया है उसका बिड है ये, रेट जिसने कोट किया उसका बिड, रेट जिसने कोट किया उसका आस्क।
और जो हमारा बैंक है वो कस्टमर
हाँ, वो कस्टमर फिर उसमें कस्टमर हो जाता है, क्योंकि एक बैंक जब दूसरे बैंक के पास जाएगा तो क्या रहेगा, वो कस्टमर रहेगा, तो कस्टमर की तरह वो बैंक इस पे बेचेगा, देख लेंगे वो, वो चीज़ जो है ना, एक ये फॉरेन एक्सचेंज के एक मेजर पोर्शन है जो यहाँ पे आके क्या होता है, अटकता है। मैं आपको बता दूं, बहुत सारे स्टूडेंट जो होते हैं इसमें मिस्टेक करता है, और कुछ लोग जो होते हैं इसको मिस्टेक ना करें इसके लिए कुछ अलग-अलग टेक्निक बना लेते हैं, लेकिन वो कुछ दूर तक तो काम आ जाता है, लेकिन जब एक लेवल पे पहुंचते हैं ना तो काम आना बंद हो जाता है। क्योंकि एक दूर पे जब लेवल पे जब पहुंचते हैं, जब कैंसिलेशन पे, और जब वहाँ पे जब रेट ही रेट जब क्वेश्चन के अंदर नज़र आता है, तो वहाँ पे जाके ये जो काम चलाओ काम करते हैं ना, वहाँ पे जाके फेल हो जाता है। खास करके मैंने क्या बोला अभी, जैसे देखो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस मिलते हैं, देखो ध्यान से कितने एक्सचेंज रेट है, ठीक है, और कहीं पे बिड कहीं पे आस, कहीं पे बिड तीन तीन चार चार ट्रांजेक्शन किया जाता है, ठीक है, और यहाँ पे जाके वो जो शॉर्टकट करा के अभी चलते हैं ना, वो अभी तो आसान लगता है उसको, लेकिन यहाँ जाके वो फेल हो जाता है। ये क्वेश्चन वगैरह जो होते हैं ना, मुश्किल से दस परसेंट स्टूडेंट सॉल्व कर पाते हैं इस क्वेश्चन को। समझ में आ गया? क्योंकि स्टार्टिंग से क्या करके चलता है वो, आसान करके, तो डिफिकल्ट उससे जब होता ही नहीं है। बट हम लोग जो होते हैं ना, अभी से ही डिफिकल्ट बना के पढ़ेंगे इसको, इतना घुमा फिरा के इतना सारे करके पढ़ लेंगे, मिस्टेक होने की पॉसिबिलिटी नहीं बनता है। चलो वापस आते हैं, आस्क रेट स्प्रेड भी हो गया। हाँ, परसेंटेज की बात कर रहे थे। देखो जब परसेंटेज प्रॉफिट निकालते हैं तो हम, अ, क्या कहते हैं, कॉस्ट पे निकालते हैं या सेल पे निकालते हैं, बताओ जल्दी से, कॉस्ट पे या सेल पे?
सर कॉस्ट पे निकलता है ना परसेंटेज
क्यों सेल पे नहीं निकाल सकते?
निकाल सकते हैं।
तो फिर हो गई ना, परसेंटेज प्रॉफिट निकालना है। एक चीज़ तो है बता दो कि हम परसेंटेज किस पे निकालें, ठीक है। जैसे मान लीजिए हम कहते हैं सौ रुपये के सामान को हमने एक सौ बीस में बेच दिया, भाई कितना परसेंट प्रॉफिट है? तो हम कहते हैं कि बीस परसेंट है, किस पे? कॉस्ट पे। बट ये ही ट्वेंटी परसेंट नहीं, twenty divided by one twenty भी हो जाता है। जैसे बहुत बार होते हैं आप मार्कअप करते हो तो ठीक है सेल का इतना परसेंट हम प्रॉफिट रखना चाहते हैं, क्योंकि बहुत बार कहते हो सेल मार्जिन हमें कितना रखना है, तो सेल जो मार्जिन रखते हो तो हमेशा सेल प्राइस पे रखते हो आप कि हमने वन ट्वेंटी में बेचा है तो इसमें हमारा कितने परसेंट मार्जिन है, तो खास करके वो किसके हम बोलते हैं, सेल का ही मार्जिन हम रखते हैं हम लोग। तो बहुत बार सेल पे भी हम लोग परसेंटेज निकालते हैं, तो इसका कोई रूल नहीं बना सकते, ये एनालिसिस है।
रेट तो डिफरेंट होगा ना अगर कॉस्ट पे।
निकालेंगे तो कुछ रेट होगा।
हाँ तो वही तो हम कहना चाह रहे हैं कि रेट परसेंटेज बदल जाएगा। इसके लिए भी लड़ते हैं लोग, मैं ये कहना चाह रहा हूँ, क्योंकि कभी इंस्टीट्यूट बिड रेट पे निकाल देता है और कभी इंस्टीट्यूट आस्क रेट पे निकाल देता है। समझ में आया बात? तो क्या बोले हम, बताओ कौन सही है, बिड पे सही आस्क पे सही? दोनों सही है। परसेंटेज हम निकाल रहे हैं, हमें बस बता दो कि किस पे निकालना है, और नहीं बोलोगे तो 10 सेकंड एक्स्ट्रा लगा देंगे और हम बिड और आस्क दोनों पे निकाल देंगे। हमने नहीं निकाला है क्या? इसमें गलती से रह गया है, दोनों पे निकाल देंगे हम लोग, ठीक है। परसेंटेज स्प्रेड निकालना है, देख रहे हो और कर दिया है और यही हो गया है गलती से, दोनों होना है, ठीक है। बिड रेट और spread amount divide by bid rate और आस्क रेट, ये मैंने आस्क लिखना चाहोगा तभी तो और दिया है ना। अच्छा सॉरी नीचे लिखा हुआ है, सॉरी सॉरी सॉरी, ये रहा। Alternatively we can calculate percentage spread on ask rate also. ध्यान सुनिए, आप आस्क पे निकालो बिड पे निकालो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। और मैं हमेशा क्या कहता हूँ आज के रेट पे, जहाँ पे कंफ्यूजन हो, ठीक है, और आपको लगता है उस कंफ्यूजन में 10 सेकेंड 1 मिनट लगा के हम उस कंफ्यूजन से बाहर हो सकते हैं, तो आज के रेट पे मैं प्रीफर करवाता हूँ दोनों काम करके आओ, ठीक है। क्योंकि देखो इंस्टीट्यूट पे भरोसा नहीं है, 10 से 15 मार्क्स का तो वेरिएशन वैसे ही आ रहे हैं, तो जितना हम मिनिमाइज कर सकते हैं कर लेते। क्या पता कभी इंस्टीट्यूट कभी बिड रेट पे निकाल देते, कभी आस्क रेट पे निकालते, खास करके सीएमए वाले के साथ होता है ये, क्योंकि ये इतना आसान क्वेश्चन है वो एमसीक्यू में ही डालता है। बात समझ में आ गई? कभी बिड रेट पे निकाल देगा, कभी आस्क रेट पे, आप दोनों पे चेक कर लो और जो होता है वो कर लो, आप काम खत्म, ठीक है। दोनों जहाँ पे आपको लगता है दो अल्टरनेटिव है, दोनों से काम करके। जैसे हमने एक एग्जाम्पल में दिया कि देखो पाउंड वन का N P R one sixty है और ये वन सिक्सटी एट है, तो N P R one sixty is bid rate of pound. ध्यान सुनिएगा, पाउंड का बाइंग रेट है, क्योंकि यहाँ बाई सेल एन पी आर नहीं होगा, पाउंड बाई सेल होगा, याद रखिए। This is the base currency, this is price currency. Price का भी करेंसी कभी खरीदा बेचा नहीं जाता है, खरीदा बेचा जाता है बेस करेंसी आपका। तो बेस करेंसी का खरीदने का रेट है और बेस करेंसी बेचने का रेट है। तो ये जो है आस्क रेट है पाउंड का, स्प्रेड आठ रुपये हैं और परसेंटेज स्प्रेड आपका फाइव परसेंट और फोर पॉइंट सेवन सिक्स कुछ भी निकाल सकते हो। One way quote single rate quote होता है। वन वे कोट जैसे अभी आप चाहते हो, अभी आप आरबीआई का रेट उठाने जाओगे तो आपको क्या मिलेगा बताइए। आप अगर आरबीआई का रेट देखने जाओगे तो क्या मिलेगा, दो टू वे कोट मिलेगा, वन वे कोट मिलेगा। अरे खुल जा भाई, नाटक ज़्यादा करते हो। ये देखो, ये जो आपको सामने जो दिख रहा है बताइए, सिंगल वन वे कोट है, टू वे कोट है। वन वे मतलब इसी पे खरीदा भी जाएगा और इसी पे बेचा भी जाएगा। तो जब वन वे कोट, वैसे बता दूं रियल लाइफ में वन वे कोट कहीं नहीं मिलता है, ये सिर्फ आरबीआई का रेफरेंस रेट है। रेफरेंस रेट ये इसलिए है क्योंकि कभी किसी को अगर कन्वर्जन कराना हो तो इस पे करेगा। और आपको बता दूं जितना बैंक होते हैं ना, कमर्शियल बैंक, इसको बेस बना के इसमें से मार्जिन माइनस करेगा और बिड बना लेगा, और इससे मार्जिन ऐड करेगा और वो आस्क बना लेगा। मतलब इससे ज़्यादा आस्क रखेगा, इससे कम क्या रखेगा, वो बिड रखेगा। तो जितने भी रियल लाइफ में जो रेट चलते टू वे कोट चलता है। लेकिन क्वेश्चन को आसान करने के लिए, क्योंकि क्या होता है कभी क्वेश्चन के अंदर एक्सचेंज रेट का कॉम्प्लिकेशन डाला जाता है, कभी एक्सचेंज रेट के अंदर दूसरे कॉम्प्लिकेशन होती है, लैंग्वेज की कॉम्प्लिकेशन होती है ना, तो उस केस में एक्सचेंज रेट को आसान कर देता है, उसमें एक रेट डाल देगा आपको। जैसे बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे ना आपको जिसके अंदर क्या होगा पता है, सिंगल रेट होगा। तो एक चीज़ याद रखिएगा, सिंगल रेट कहीं कोट नहीं होता है, सिंगल रेट जो होते हैं वो कहीं पे भी कोट किया हुआ नहीं मिलेगा आपको। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे चलते हैं, इस क्वेश्चन के अंदर ये तो डबल कोट है, ये देख रहे हो कंप्रेस्ड फॉर्म में जो मैंने अभी बता रहा था आपको। जैसे यहाँ पे जाओ, देख रहे हो जितने भी क्वेश्चन ढूंढोगे ना आपको मैक्सिमम क्वेश्चन क्या मिलेगा आपको, टू वे कोट। देख रहे हो टू वे कोट, यहाँ पे वन वे कोट, हाँ हाँ, इनकम नहीं, इनकम है ये, हाँ ये रहा वन वे कोट। देखो आप ध्यान से, एक्सचेंज रेट दे रहा है, सिंगल रेट है। तो क्योंकि इस क्वेश्चन के अंदर दूसरा कॉम्प्लिकेशन होगा तो ये एक्सचेंज रेट को क्या कर देता है, आसान कर देता है। क्या रियल लाइफ में यही रेट मिलेगा आपको? नहीं मिलेगा। रियल लाइफ में हमेशा आपको दो रेट मिलेगा। तो हम ऐसे समझ के चलते हैं, थियोरिटिकली पढ़ लेते हैं कि वन वे कोट जो होता है, खरीदना और बेचना दोनों अगर सेम हो जाए तो वो हमारे लिए वन वे कोट या सिंगल रेट कोट हो जाएगा। ठीक है, जैसे यहाँ पे इस तरीके से लिख के दे दिया तो हम बोलेंगे बैंक बाई करेगा 160 पे और सेल भी करेगा 160 पे, तो यहाँ कोई दिक्कत ही नहीं होता हमारे लिए। ठीक है, टू वे कोट अभी बता ही दिया, बिड और आस्क दो अलग अलग कर दिया जाए तो क्या हो जाएगा हमारे लिए, two way quote. Two, two way quote, we find different rate for buying and selling a currency. Buying rate should be lesser than selling rate. ध्यान से रखिएगा, बाइंग रेट जो होगा हमेशा क्या होगा आपके लिए, छोटा होगा सेलिंग रेट से। Bid rate is lesser than ask rate. Market convention regarding two way quote is first rate is bid rate and second rate is ask rate. अभी बताया था ना मैंने आपको, जब भी लिखा जाता है तो पहले कौन सी रेट लिखा जाता है, बिड, बाद में क्या लिखेंगे, आस्क। जैसे मैंने लिखा है ये हमारा बिड है और ये हमारा आस्क है। अब यहाँ नीचे नीचे कुछ नोट लिखा हुआ है, sometimes we may find exchange rate quoted in wrong way, first rate is higher than second rate. ये वाले अभी दिखाया था आपको उधर क्वेश्चन नंबर सेवनटीन बी में, ये क्वेश्चन नंबर सेवनटीन बी जो आपको मैंने दिखाया था इसमें कुछ मिस्टेक था, आस्क रेट ये है और बिड रेट ये है। तो हम लोग लॉजिकली जाएंगे, लॉजिकली ये कहता है कि ये बिड रेट है। अब आ जाते हैं प्राइस इंडेक्स पॉइंट पे, चौथा पॉइंट हमारा आ गया। कहाँ गया चौथा पॉइंट पे पहुँच चुके हैं ना, ठीक है, चौथा पॉइंट पे आते हैं पिप पे। टाइम तो नहीं हुआ ना अभी, अभी है टाइम। पिप ये एक फॉरेन एक्सचेंज मार्केट की क्या कहते हैं वो है, आ, नेम है, प्राइस इंटरेस्ट पॉइंट। ये देखो प्राइस इंटरेस्ट पॉइंट पिप, इसको क्या मतलब है इसको हम समझने की कोशिश करते हैं, ध्यान से देखिए। अब यहाँ पे एक चीज़ समझो, रिटेलर को जो रेट कोट किया जाता है ना, अभी अगर बैंक में जाओगे ना तो आपको टू डिजिट में रेट मिलेगा। मतलब क्या हो गया, आपको बोलेंगे वो बैंक में जब जाओगे अगर कन्वर्जन कराने तो बोलेगा eighty point something five zero. लेकिन यही जब एक बैंक दूसरे बैंक में जाता है ना तो आपको रेट मिलता है फोर डिजिट में। जैसे एक्सचेंज में गए आप, एक्सचेंज में कितने डिजिट में कोट है, ये देखो यहाँ पे भी फोर डिजिट में आपको आरबीआई भी कोट करके दे रहा है, और इवन जो वहाँ लड़ रहा है ना सब बायर और सेलर जो लड़ रहे हैं, वो लड़ने वाले रेट भी क्या चल रहा है आपको देखो फोर डिजिट में। तो यहाँ क्या होता है, कभी एक्सचेंज रेट टू डिजिट में और कभी एक्सचेंज रेट फोर डिजिट में। अब अनपढ़ लोग भी क्वेश्चन बनाते हैं तो एक दो बार आपको एक्सचेंज रेट थ्री डिजिट में भी मिल जाएगा क्वेश्चन के अंदर। लेकिन याद रखिएगा रूल के मुताबिक फेडई जो कहता है उसके मुताबिक एक बैंक दूसरे बैंक के साथ या एक्सचेंज में, इंटर बैंक में आपका फोर डिजिट में एक्सचेंज रेट चलते हैं, जबकि वही कस्टमर के साथ जब डील होते हैं बैंक तो वो कितने में करता है, टू डिजिट में। यानी कि दो डिजिट और चार डिजिट तो हमारे रूल के मुताबिक चलता है, तीन डिजिट और पाँच डिजिट अनपढ़ के लिए हो जाता है। कुछ लोग उसका भी राउंडिंग ऑफ का रूल बताने लग जाते हैं, तो क्या कह सकते हैं, जितना नॉलेज होगा उतना ही करेगा। याद रखिएगा कोई राउंडिंग ऑफ की कोई रूल जो होते हैं, रूल किसी चीज़ के लिए बनाओ तो जो होता है उसी के लिए बनाओ। मार्केट में दो डिजिट होना चाहिए और क्या होना चाहिए, फोर डिजिट। फोर डिजिट होलसेलर में यूज होता है, रिटेलर में टू डिजिट होता है। लेकिन इस चीज़ों को इंस्टीट्यूट फॉलो नहीं करता है। ध्यान से सुनिएगा, रिटेल वाले रेट भी डाल देगा फोर डिजिट में। जैसे आप ये देखो, ये तो रिटेल का ही तो रेट है, इसमें कोई बैंक टू बैंक थोड़ा डील कर रहा है, इसमें कौन डील कर रहा है बताओ, इसमें कस्टमर टू कस्टमर है। एक मैं बेचने वाला हूँ, आप खरीदने वाले हो, आप खरीदने वाले हो, मैं बेचने वाला हूँ, बताओ ये कितने डिजिट में रेट चल रहा है, फोर डिजिट में। तो अब मैं ये बोलूँ कि नहीं फोर डिजिट में रिटेलर में रेट अप्लाई नहीं होगा तो फिर गलत है, क्योंकि एक्सचेंज में फोर डिजिट ही चलता है। लेकिन यही हम जाएंगे बैंक में तो क्या हो जाएगा, टू डिजिट चलेगा। तो हम क्या करते हैं, इसको ऐसे पढ़ते हैं, सुनिए अब ध्यान से। मैंने लिखा dollar one is equal to rupee eighty point, मान लीजिए अभी टू डिजिट का रेट चल रहा है टू जीरो, और हम कहते हैं अगला रेट हो गया हमारा टू फाइव का, मान लीजिए कुछ दिन के बाद इतना हो जाता है। अब मैं अगर आपको यहाँ पे बोलूँ कि अच्छा जी बताइए हमारा करेंसी कितना से अप्रिसिएट किया, बोल सकते हो? क्या बोलोगे, कितना से अप्रिसिएट किया ये currency, dollar one, dollar appreciate करते हुए दिख रहा है ना आपको, पॉइंट जीरो फाइव से, बहुत बढ़िया।
Point zero five.
तो पॉइंट जीरो फाइव करेंसी भी तो बोलो ना, अप्रिसिएट कर रहा है, डॉलर अप्रिसिएट कर रहा है कितने से,
Zero point
Point zero five.
rupee पॉइंट जीरो फाइव से। इसको फ्रैक्शनल यूनिट में अगर बोले तो पाँच पैसा बोल सकते हैं।
फाइव
चलो एक काम करते हैं, फिर डॉलर वन का हम यूरो में एक रेट बना देते हैं। बताओ ये रेट में वन से ऊपर जाएगा अमाउंट या वन से नीचे जाएगा? अब आप लोग रेट बनाओ ना एक डॉलर का यूरो में, बनाओ, कैलकुलेटर है पड़ा हुआ, आप लोगों को बना सकते हो। इतना तो बनाना ही चाहिए, इतना तो आपको कॉमन सेंस, इतना तो आपका जनरल नॉलेज होना ही चाहिए। चलो यूरो कितने के आसपास? नाइन्टी। हाँ, डॉलर कितने के आसपास? एटी। तो नाइन्टी और एटी के रिलेशन में रेट बन जाएगा। सोचो यूरो स्ट्रॉन्गर या वीकर? यूरो स्ट्रॉन्गर, तो वैल्यू वन से ऊपर जाएगा नीचे जाएगा?
नीचे
वन से ऊपर जाएगा, वन से नीचे जाएगा?
वन से ऊपर।
वन से ऊपर जाएगा तो वीक हो जाएगा ये, यही मिस्टेक करें ना। अगर ये वन पॉइंट समथिंग हो गया तो ये मैं ये सस्ता हो गया ना फिर।
अच्छा मतलब डॉलर इस सिक्के में डॉलर
इसी के केस में ही तो बोलोगे ना, डॉलर और यूरो का रेट दे रहे तो इसी के केस में बोलना है आप लोगों को, फटाफट बोलो। ये लेस देन वन जाएगा, लेस देन वन जाएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ वन रखा है ना हमने, तो ये लेस देन वन जाएगा तभी ये स्ट्रॉन्गर बनेगा अभी के करंट करंट स्ट्रेंथ के बेसिस पे। तो एक है एटी, एक है नाइन्टी, तो नाइन्टी डिवाइड बाई एटी करूँगा तो एक से बड़ा आ जाएगा, वो तो होगा नहीं, तो एटी डिवाइड बाई नाइन्टी, तो eighty divided by ninety, point eight eight, ठीक है।
point eight
मैं इसको ऐसे कर देता हूँ, पॉइंट एट नाइन जीरो कर देते हैं, उसमें क्या है, कोई हमारे घर से थोड़ा ना कुछ जा रहा है, पॉइंट नाइन जीरो। और कुछ दिन के बाद फिर कहते हैं, कुछ दिन के बाद ये रेट हो जाता है हमारा पॉइंट नाइन टू। अब क्या होगा बताइए, डॉलर अप्रिसिएट कर रहा है कितने से, point zero two two dollar से, पैसा नहीं होगा यहाँ पे।
point
यूरो के साथ क्या होता है, यूरो का सेंट होता है टू सेंट, ऐसे होगा ना। तो लोगों ने फॉरेन करेंसी के मार्केट में ना इसकी डिफ़िकल्टीज फेस किया बार बार ये बोलने, क्योंकि अभी तो छोटा है ये, और भी बहुत ज़्यादा छोटा हो गया, चार डिजिट में तो और छोटा हो जाएगा, अभी तो दो डिजिट में तो चलो पैसा बोल भी पा रहे हो आप, दो डिजिट के एक्सचेंज रेट में पैसा या सेंट बोल भी पा रहे हो, जब यही एक्सचेंज रेट फोर डिजिट में जाएगा तो वो भी नहीं बोल पाओगे आप। कैसे देखो, एटी पॉइंट मान लीजिए टू जीरो टू फाइव है, अब हो जाता है eighty point two zero three zero. अब बोलोगे कि ये अप्रिसिएट कर रहा है डॉलर, हाँ कर रहा है, कितने से कर रहा है? अब बार बार जीरो की मैनेजमेंट करने होंगे। जैसे लोग क्या होता है पैसे बोलने में बहुत कंफर्टेबल हो जाते हैं, पॉइंट जीरो टू बोलने से अच्छा है दो पैसे बोल दो। तो इसी तरीके से लोगों ने एक टर्म ढूंढा, उसने क्या बोला कि देखो जी ये इसमें सबसे छोटा वैल्यू कितना हो सकता है चार डिजिट में, मान लीजिए थ्री जीरो पे गया है तो कितने से बढ़ा है, पॉइंट जीरो जीरो फाइव से। अगर फोर डिजिट में एक डिजिट भी बढ़ता, एक से वैल्यू भी बढ़ता तो कितना जाता बताइए, टू सिक्स, तो point zero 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 one, इससे छोटा तो वैल्यू नहीं हो सकता ना फोर डिजिट के एक्सचेंज रेट में।
तो लोगों ने क्या करा, एक्सचेंज रेट के सबसे स्मॉलेस्ट डिजिट वैल्यू को एक पिप बोलना शुरू कर दिया। ये कितने पिप से गया? एक पिप। एक पिप से ये करेंसी आपका अप्रिसिएट हो रहा है। यहाँ पे बोल दिया कि दो पिप से अप्रिसिएट हो रहा है, यहाँ पे बोल दिया कि पाँच पिप से अप्रिसिएट कर रहा है। तो लोगों को बोलचाल में ना थोड़ा आसान हो गया। जैसे मैं यहाँ पे बोलूँ कि हमारे मार्केट में एक्सचेंज में, एक्सचेंज में 25 पिप का टिक साइज चलते हैं। टिक साइज का मतलब होता है कि उसी के बीच में आप ऑर्डर प्लेस कर सकते हो, अदरवाइज ऑर्डर प्लेस नहीं कर सकते हो। देखो यहाँ पे 25 पिप का आपको इसमें टिक साइज चल रहा होगा, दिख रहा है कुछ? 25 पिप बोलने में लोगों को आसान हो गया, फटाफट समझ में आ गया। अगर यही दो डिजिट भी होता ना तो भी उसको पिप ही बोलता। फिर कहते देखो दो डिजिट का स्मॉलेस्ट वैल्यू कितना होगा, पॉइंट जीरो वन, तो point zero is one pip. Four digit में सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू कितना होगा, point zero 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 one, वो हो जाएगा वन पिप। अब मान लीजिए अनपढ़ किसी ने तीन डिजिट का एक्सचेंज रेट बना दिया, जो कि रूल मार्केट में चलता नहीं है। मार्केट में या तो रिटेलर के साथ टू डिजिट का एक्सचेंज रेट चलेगा या आपको फोर डिजिट का एक्सचेंज रेट चलेगा। बट चलिए मान लेते हैं किसी अनपढ़ ने अपना क्वेश्चन बनाया और थ्री डिजिट में एक्सचेंज रेट डाल दिया, तो क्या होगा बताइए? भाई तू अनपढ़ है तो हम भी अनपढ़ बन जाते हैं। पॉइंट जीरो जीरो वन को वन पिप बोल देंगे, क्योंकि तीन डिजिट में सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू यही होगा। बात समझ में आ गई? तो पिप जो है ना वो गिरगिट के जैसे रंग बदलता है। क्यों बताओ? क्योंकि एक्सचेंज रेट के डिजिट बदलने से पिप का मतलब बदल रहा है। इसका मतलब एक्सचेंज रेट के डेसिमल के बाद कितने डिजिट है उस पर ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो पिप का मतलब यहाँ बदल जाएगा। समझ में आ गई बात? तो हम लोग पिप का मतलब वैसे नहीं डिसाइड करेंगे, जब तक हमारे सामने एक्सचेंज रेट ना आ जाए तब तक हम लोग पिप का वैल्यू नहीं बोल सकते। हम किसी से पूछते भाई एक पिप कितना, तो पहले ये बता कि एक्सचेंज रेट कितने डिजिट में है। अगर एक्सचेंज रेट टू डिजिट में है तो पॉइंट जीरो वन का मतलब वन पिप। अगर एक्सचेंज रेट फोर डिजिट में है तो point zero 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 one का मतलब है वन पिप। बाकी का तू अनपढ़ है, अनपढ़ के हिसाब से आंसर दे देंगे। कोई कहता है पांच डिजिट में एक्सचेंज रेट है, भाई तू अनपढ़ है, पांच डिजिट में एक्सचेंज रेट नहीं चलता है कहीं, अनपढ़ ने क्वेश्चन बनाया होगा, रूल में तो कहीं नहीं है, तो हम बोल देंगे point zero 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 one को बोलेंगे वन पिप, खत्म हो गई बात। वैसे मिलेगा नहीं कहीं आपको, जितने भी क्वेश्चन मिलेंगे टू डिजिट के एक्सचेंज रेट मिलेंगे या आपको फोर मिलेंगे। एक मुझे याद आ रहा है शायद एक में किसी अनपढ़ ने तीन डिजिट में डाल दिया है, तो ठीक है डाल देंगे, हमारे घर से क्या जाता है। यही मैंने बोला है, <clears throat> smallest value of an exchange rate is known as pip. If exchange rate is quoted up to two digit after decimal, then value of one pip is point zero one. If exchange rate is quoted up to four digit after decimal, then value of one pip is point zero zero one. हमने ऐसे एग्जाम्पल बोल दिया कि चलो ठीक है, इतना रेट लिखा गया है और ये भी रेट लिख दिया है। अब कुछ लोग जो होते हैं ना महान होते हैं, वो क्या करेगा पता है, इधर चार डिजिट लिखेगा, अगले बार पाँच कर लेगा और तब बोलेगा बताओ सर आप कितने पिप।
अब मैंने पहले ही बोला है, वो अनपढ़ के जैसे बातें नहीं करना है। बात समझ में आ गई? एक्सचेंज रेट के यहाँ राउंडिंग ऑफ का बहुत बड़ा रूल है, यहाँ इवन इस पे फेडई का रूल बना हुआ है एक्सचेंज रेट के लिए। अब फिर भी उसके बाद हम लोग क्या बोलेंगे कि जो मर्जी कर दे, अब यहाँ पे चार कर देंगे और यहाँ पाँच कर देंगे, बोलेंगे आप बताओ। तो सबसे पहले तो आप क्वेश्चन ही क्या कर रहे हो, झूठ मूठ का आप गलत बना रहे हो। फिर भी अगर बनाना है तो बना लो, पाँच डिजिट में, पाँच डिजिट में एक दे रहे हो, एक दे रहे हो, फोर डिजिट में, तो हम मान लेंगे पाँच डिजिट का एक्सचेंज रेट, यहाँ जीरो डाल देंगे, और क्या कर सकते हैं, है नहीं? ठीक है। तो पाँच पिप से यहाँ बढ़ रहा है, देखो टेन से कहाँ गया फिफ्टीन, मतलब पाँच पिप से यहाँ पे क्या है, डॉलर अप्रिसिएट कर रहा है। अगर ये फोर डिजिट में है तो क्या बोलेंगे हम यहाँ पे, टू पिप। देखो ध्यान से, पाउंड में है तो भी पिप, एन में है तो भी पिप, यही खासियत है। जैसे वहां क्या हो रहा था, पैसा, सेंट, पेनी, इस तरीके से अमाउंट क्या हो रहा था, हर एक करेंसी के लिए बदल रहा था। लेकिन यहाँ क्या हो गया, कोई भी करेंसी हो भाई, करेंसी से मतलब ही नहीं मुझे, ये एन का भी smallest value is pip, pound का भी स्मॉलेस्ट वैल्यू तो भी पिप ही है, और दूसरे करेंसी टू डिजिट में होगा तो रुपी के लिए भी क्या है, वो पिप ही है। तो कभी कभी चार पिप हो जाए, सॉरी चार पैसे हो जाएगा चार पिप, कभी आपका इतने अमाउंट हो जाएगा दो पिप, इस तरीके से चलता है। तो ये गिरगिट के जैसे रंग बदलता है। एक और कुछ लिखा है मैंने, one bank deals with other bank using exchange rate up to four digit after decimal. Clear यहाँ तक? एक बैंक या फॉरेक्स डीलर दूसरे बैंक के साथ जब डील करने जाते हैं तो रूल के मुताबिक कितना एक्सचेंज रेट चलता है, फोर डिजिट का। बैंक या डीलर जब वो डील करता है रिटेलर के साथ तो कितने डिजिट में चलता है, टू डिजिट में। लेकिन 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 इंस्टीट्यूट इस बात को ध्यान नहीं देता है अपने क्वेश्चन के अंदर। हम लोग पढ़ लिए, सही है, लेकिन जब क्वेश्चन में जाएंगे तो ये रूल ढूंढने नहीं लग जाएंगे कि अच्छा रिटेलर का है हम ये निकाल के दे देंगे। अब क्या करेंगे, ध्यान से सुनिएगा। अगर क्वेश्चन में चार डिजिट में एक्सचेंज रेट दिया गया है तो हम भी कोशिश करेंगे जो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, क्योंकि एक्सचेंज रेट निकालना पड़ता है हमें, तो हम चार डिजिट में ही राउंड ऑफ करेंगे। अगर एक्सचेंज रेट टू डिजिट में दिया गया है तो कोशिश रहेगी हमारा कि हम टू डिजिट में ही राउंडिंग ऑफ करके चले, कोई दिक्कत नहीं, इंस्टीट्यूट भी ऐसे ही करता है, क्योंकि आजकल तो राउंडिंग ऑफ से भी बच्चे डरे हुए हैं, ठीक है, राउंडिंग ऑफ से भी बच्चे डरे हुए हैं कि गलती से हमने यहाँ पे ले लिया point zero zero eight three और दूसरे ने ले लिया पॉइंट जीरो जीरो एट, तो इसका मार्क्स मिल जाएगा, इसका नहीं मिलेगा, इतना डरे हुए। मैं कहता हूँ इतना डरने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। दस मार्क्स कुर्बान कर दो, आप एटी के लिए पढ़ो, कहीं नहीं जाएगा आपका मार्क्स। बात समझ में आ गई? कॉन्फिडेंस बना के रखोगे हमेशा आप अच्छा करके आओगे, क्योंकि उस टाइम पे आप जो पढ़े होगे ना उसमें आपकी परफेक्शन होगी एग्जाम में। डर के पढ़े रहोगे परफेक्शन ही नहीं होगा, जिसकी वजह से मिस्टेक होगी और मार्क्स आपका चला जाएगा, ठीक है। हमेशा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखा जाता है। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो क्या है कि हम कॉन्फिडेंस के साथ पढ़ते हैं और हम कहते हैं कि चलो ठीक है, इंस्टीट्यूट के आंसर डिफर भी करेगा, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, कॉन्फिडेंस से पढ़ के गए तो आपकी परफेक्शन एग्जाम में बढ़िया रहेगा। डरे हुए का हमेशा, जो जितना डरे होते हैं ना देखना उसको नुकसान हमेशा ज़्यादा होता है। स्टॉक मार्केट में इसको बहुत सबको लोगों को पता है, जो जितना डरे होते हैं ना उसको उतना ज़्यादा लॉस होता है, और जो डटे रहते हैं उसको लॉस नहीं उतना होता। तो वही कहता हूँ, कॉन्फिडेंस बनाना बहुत ज़रूरी है। ये कुछ राउंडिंग ऑफ का रूल है, ये क्वेश्चन में आपको बार बार आएगा। क्या आएगा देखिए, कितना टाइम है अभी, है ना दो तीन मिनट, ठीक है पाँच मिनट है, पढ़ लेते हैं इसको। Rounding off an exchange rate in multiple of point zero zero two five, इसमें भी बच्चे मिस्टेक करते हैं। ध्यान से देखिए, राउंडिंग अप पे आ जाते हैं हम लोग, क्योंकि जो बेसिक्स है उसको बेसिक में ख़त्म करते हैं, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि हम जब क्वेश्चन सॉल्व करने जाएंगे तो राउंडिंग अप करेंगे, भाई ये एक्सचेंज रेट का बेसिक चीज़ है, बेसिक पहले ख़त्म कर लेते हैं ना हम लोग, एक सीक्वेंस से पढ़ते हैं, एक, एक, एक सिलसिलेवार तरीके से पढ़ेंगे ना, सब चीज़ हमारे को आसान लगता रहेगा। राउंडिंग अप में क्या होता है ध्यान से सुनिएगा, जैसे हमने यहाँ पे दिया, देखो ध्यान से, इसमें राउंडिंग अप कितने पिप में चलता है, 25 पिप में। आपको देखना फेडे में बहुत सारे चीज़ जो है ना 25 पिप में रूल बना रखा है कि 25 पिप में ही आपको राउंडिंग अप करना है, इसीलिए क्वेश्चन के अंदर क्या होता है, राउंडिंग अप आ जाता है। और कभी-कभी क्वेश्चन में नहीं भी लिखा होता है तो भी राउंडिंग अप कर देते हैं इंस्टीट्यूट। अब सोचना थोड़ा ध्यान से, पास्ट में हो रखा है ऐसे कुछ क्वेश्चंस जो आया है ना उसमें कहीं नहीं लिखा है राउंडिंग अप करना है कि हम 25 पिप में, 25 पिप में, लेकिन इंस्टीट्यूट ने राउंड अप कर रखा है। और मैं देखता हूँ कभी यूट्यूब वगैरह पे इतने, और बच्चे को भी वही सब पसंद आता है, बस आपको बच्चे के फेवर में बोलना है और इंस्टीट्यूट को गालियाँ देना है और कुछ नहीं। अब उसमें याद करवा देंगे कि देखो ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो ऐसे ही राउंडिंग अप कर देना। अरे भाई नहीं कर सकते, लिमिटेशन को समझो आप, नहीं लिख के देगा ना राउंडिंग अप करने के लिए तो हम राउंडिंग अप नहीं करेंगे। अब बोलोगे हमारा सजेस्टेड डिफर कर देगा, करेगा तो करेगा, क्या कर सकते हैं हम बताओ। एक लिमिटेशन को समझो ना, अपना लिमिटेशन समझते हो ना। क्या ये दिन आ गया कि हम क्वेश्चन रट्टा लगा के जाएंगे कि नहीं भी लिखा है और इंस्टीट्यूट ने राउंडिंग अप कर दिया तो हम भी करके आएंगे, कैसे कर लोगे बताना? नहीं कर सकते। अब बोलोगे मार्क्स नहीं देगा, नहीं देगा, नहीं देने का क्या फर्क पड़ता है बताओ, नहीं देगा तो नहीं देगा। इसीलिए जो चीज़ लिखा है वही करके आएंगे, और नहीं देगा कैसे नहीं देगा मार्क्स बताइए, वापस आइए कैसे राउंडिंग अप करोगे। अब देखो जब फोर डिजिट में राउंडिंग अप होगी समथिंग समथिंग पॉइंट जीरो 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 जीरो, अब ट्वेंटी फाइव पिप में अगर राउंडिंग अप चल रही है तो फिर अगला डिजिट क्या आएगा बताइए, समथिंग पॉइंट जीरो जीरो। अब बीच में जीरो वन लिख नहीं सकते, जीरो टू लिख नहीं सकते क्योंकि ट्वेंटी फाइव पिप में राउंडिंग अप चल रही है, तो अगला क्या लिखना पड़ेगा ट्वेंटी फाइव। अब मान लीजिए मैंने कोई एक्सचेंज रेट निकाला, ये एक्सचेंज रेट आ गए समथिंग पॉइंट जीरो जीरो और आ गया ये हमारा वन जीरो। मैं क्या बोलूँ इसको बताइए। देखो ध्यान से, राउंडिंग अप में बहुत सिंपल सी तरीका होता है, एक मिड वैल्यू ले लो, ये किसके नज़दीक बनता है राउंडिंग अप में। मान लीजिए हमारा वैल्यू मिड में आया है, ठीक है, एग्जैक्ट मिड में कभी आ नहीं सकता है, याद रखना, कभी एग्जैक्ट मिड में आएगा ही नहीं, मैं आपको दिखा देता हूँ आपको। तो एग्जैक्ट मिड से थोड़ा छोटा बनेगा या थोड़ा सा ज़्यादा बनेगा, तो जिधर की तरफ नज़दीक बनता है उधर आपको राउंडिंग अप करना है, वेरी सिंपल। अब जैसे देखो ये पच्चीस में राउंडिंग अप कर रहे हो, <coughs> ठीक है, अच्छा, मैं बोल रहा था मिड का वैल्यू क्यों नहीं आता है, क्योंकि जितने भी राउंडिंग ऑफ होते हैं ना, सब जो ये होता है ना ऑड डिजिट पे होते हैं, इवन नंबर पे नहीं होता है। इवन नंबर पे राउंडिंग ऑफ होगी ना तब जाके आपका मिड वैल्यू बनेगा। नहीं समझे बात? अगर ये 24 कर दिया जाए तो मिड बनेगा आपका point zero zero one two. अब ये देखो इधर भी डिस्टेंस है 12 का और इधर भी डिस्टेंस है आपका 12 का, लेकिन आज तक जितने भी राउंडिंग ऑफ होती है वो आपका इवन नंबर पे नहीं होती, सारे ऑड नंबर पे होती है। तो इसकी वजह से कभी भी मिड वैल्यू आता ही नहीं है, या तो छोटा बनेगा या तो बड़ा बनेगा। बात समझ में आ गई? तो 25 के डिफरेंस में जाओगे तो कितना बनता है बताइए इसका मिड वैल्यू? 12.5। लेकिन 12.5 लिखोगे तो 5 डिजिट में एक्सचेंज रेट जाएगा, 5 डिजिट में एक्सचेंज रेट नहीं जाएगा आपका। ध्यान से देखो 12.5 बनती है ना, अगर मुझे 12.5 लिखना है तो ये जाएगा 25, ये लिख ही नहीं सकते आप क्योंकि कितने डिजिट में एक्सचेंज रेट चल रही है, 4 डिजिट में। तो आपका पहले ही ये होगा 12 या 13। ध्यान से सुनिएगा, अगर ये 12 है तो किसके नज़दीक है, 0 0, तो ये राउंडिंग हो के आपके जाएगा उधर, ये, ये जाएगा राउंडिंग, अरे भाई ये राउंडिंग अप होके जाएगा इधर, तो इसको नहीं लिखना है, इसको बना देना है ये। और मान लीजिए ये अगर आपका 13 पे है तो ये आपका छोटा इधर की तरफ जाएगा। तो यही हमने राउंडिंग ऑफ का रूल बना रखा है, बहुत सिंपल है, कुछ भी इसमें ज़्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत ही नहीं है। भाई ये बताओ कि किधर की तरफ नज़दीक पड़ता है, वही राउंडिंग अप है। अगर ये मिड वैल्यू से इधर की वैल्यू जितने भी होगा वो सारे यहाँ से यहाँ तक के सारे वैल्यू राउंडिंग ऑफ होगा 0 0 में, और 13 से लेके 24 तक का जितने भी वैल्यू है सारे राउंडिंग ऑफ होगा किसमें, 25 में। एग्जैक्टली ऐसे ही इधर की तरफ भी चलेगा आपका। अब देखो कैसे 25 से 50 पे जा रहे हो है ना, तो मिड वैल्यू कितना बनता है आपका 37.5, 37.5 बनता है। तो 5 डिजिट तो लिखोगे नहीं, तो या तो 37 हो गया, 38 होगी, तो 37 तक का वैल्यू जो है ना वो किसमें राउंडिंग ऑफ करोगे, 25 में। और 38 से लेके 49 तक का वैल्यू कहाँ राउंडिंग ऑफ करोगे, 50 में। कितना आसान है। ऐसे ही 5 डिजिट पे भी राउंडिंग ऑफ होती है, 005 पे भी राउंडिंग ऑफ होती है, 005 का। तो आप मुझे बताइए 0005 का राउंडिंग ऑफ होगा तो वही है, 2.5 तो लिखोगे नहीं कभी, या तो 2 लिखोगे या 3 लिखोगे, क्योंकि 4 डिजिट में लिखना है। तो 2 तक का आपका जाएगा 0 पे और 3 से लेके 4 जाएगा ऊपर वाले। कितना आसान है, कुछ है ही नहीं इसमें। Similarly we can round off exchange rate multiple of इसके लिए भी कर सकते हो 0.005 के लिए, और any value using same logic. ठीक है, तो हम लोग एग्जैक्ट टाइम पे पहुंच भी गए, तो पहले ही छोड़ देते, बाकी ये सब जो होगा अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग कंप्लीट करेंगे।
ट्वेंटी फाइव पिप का ही कॉन्सेप्ट लेके चलता है या फिर?
इंस्टीट्यूट जो है, जो पीछे कर रखा था ना, जो गलतियां इंस्टीट्यूट क्वेश्चन के अंदर नहीं लिखा, खास करके मैं कैंसिलेशन की बात करता हूँ। ये नए कॉन्सेप्ट 2016 में जब लेके आया था फेडई के रूल के मुताबिक लेट कैंसिलेशन वगैरह का जो कॉन्सेप्ट लाया था, जो बड़ा बड़ा क्वेश्चन नहीं दिखा रहा था मैं, ये क्वेश्चन वगैरह के साथ जो इंस्टीट्यूट के साथ दिक्कत किया हुआ, ये सारे फेडई के रूल के मुताबिक चलने लग गया। ध्यान से सुनना, आप मैं क्या कुछ बोल रहा हूँ। ये जितने भी क्वेश्चन है ना, ये फेडई के रूल के मुताबिक दे रखा है, और फेडई के रूल में राउंडिंग ऑफ का रूल लिखा हुआ है कि 25 पिप में क्या करना है आपको, राउंडिंग ऑफ करना है। क्वेश्चन के अंदर कहीं पे भी नहीं लिखा। देखो इसमें तो लिखा है कि रेट राउंड करना है कितने मल्टीपल में, पॉइंट जीरो जीरो फाइव में। अब जिसमें लिख दिया उसमें तो ठीक है, लेकिन हुआ क्या 2018 के स्टार्टिंग में जो क्वेश्चन, ये अभी बाद में लिखा गया होगा ये सब, स्टार्टिंग में जब यही क्वेश्चन पूछा गया ना तो यहाँ राउंडिंग ऑफ का रूल नहीं लिख के दिया, लेकिन जब सजेस्टेड आया ना तो उसके अंदर क्या करा इंस्टीट्यूट ने, राउंडिंग ऑफ कर दिया। बच्चे कंफ्यूज, भाई तुमने लिखा नहीं तुम कैसे कर देंगे। तो मैं भी यही कहता हूँ कि अगर नहीं लिखा है तो आपको राउंडिंग ऑफ नहीं करना है, <coughs> लेकिन आज के रेट पे लिख के आता है, वो स्टार्टिंग में मिस्टेक किया था इंस्टीट्यूट ने, ठीक है। तो ये सब चीज़ जो है <coughs> आप उसको मान के चलें। देख रहे हो, देख रहे हो, देखो अब सब में लिखा होगा, आज के रेट पे सब में लिख के आ रहा है। ये स्टार्टिंग में मिस्टेक किया था, बिना लिखे हुए कर रहे, तब रूल बनाने लग गए कि अरे भाई नहीं भी है तब भी कर दो, तो इसका मतलब किस किस क्वेश्चन को करूं मैं। अब इसका मतलब मैं क्वेश्चन रटा लगा के जाऊं कि इसमें राउंडिंग ऑफ करना है, इसमें राउंडिंग ऑफ नहीं करना है। सिंपल सी बात है, इन्फॉर्मेशन लिख के दिया है तो करेंगे, नहीं दिया है नहीं करेंगे, मार्क्स देना है दे, ना देना है ना दे। इतना कॉन्फिडेंस जिस दिन आ गया ना उस दिन आपका 70 से नीचे तो नहीं जा रहा है, 90 तो मैं नहीं बोल सकता, ठीक है, क्योंकि 90 तो लक के बेसिस पे आता है। 70 टू 80, 85 तक आपको आराम से आ जाएगा जिस दिन ये कॉन्फिडेंस आ गया। मार्क्स देना है तो दे, ना देना है तो ना दे। इतना भी अनफेयर नहीं इंस्टीट्यूट कि हम सही करके आएगा और मार्क्स नहीं देगा, मैं आपको दिखा दूंगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल, टेक केयर, बाय बाय।